जिनके धर्म ने तोड़ दिया अधर्म का अहंकार, गाथा उस रघुनंदन की। युग युगांतर से जीवित और जागृत ये कहानी है Ramayana की।
भिक्षाम देहि।
मनुष्यता का यह दुर्भाग्य रहा है कि कई बार शक्तियाँ अशुभ के हाथों में गई हैं। कल्याण इसी में है कि शक्तियाँ शुभ के हाथ में जाए।
आप अयोध्या के युवराज हैं। एक संकेत करेंगे तो सारी सेना आपके साथ लड़ेगी।
ये मर्यादा के विरुद्ध है।
तो क्या मर्यादा आपको भाभी माँ के प्राणों से भी अधिक प्रिय है?
जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी अधिक प्रिय है।
अपनी शक्ति पहचानो बजरंग, जो तुम कर सकते हो और कोई नहीं कर सकता।
जय श्री राम।
राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था। अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा।
अथांग महासागर के गर्भ में तीनों लोक में सबसे बलशाली महावीर हनुमान का रक्त रतन सहस्त्र वर्षों से प्रतीक्षा में है।
आज मेरे लिए मत लड़ना, उस दिन के लिए लड़ना जब इतिहास में तुम्हारा नाम पढ़कर सम्मान से सर झुक जाएँगे। लड़ोगे तो आगे बढ़ो और गाड़ दो अहंकार की छाती में विजय का भगवा ध्वज।
जंगली बुढ़िया के पैरों के पास बैठना तुम्हें शोभा नहीं देता।
हम जन्म से नहीं, कर्म से छोटे या बड़े होते हैं।
ब्रह्मांड में जो भी पाने लायक है तू पा चुका है। फिर भी तू राक्षसी है। लक्ष्मी को पाले, नारायण हो जाएगा।
राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था, अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा। राम भक्त हनुमान के सामने जानकी द्वारा कहा गया संवाद ही Adipurush की कहानी का सेंट्रल थीम है। बचपन से हम Ramayana और रामलीलाओं में राघव द्वारा अन्याय पर न्याय की जीत वाली इस महान गाथा को देखते, सुनते और पढ़ते आए हैं। तानाजी के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार पा चुके Om Raut ने निसंदेह आज की जनरेशन के लिए इस महाकाव्य को भव्य स्केल पर बड़े पर्दे पर साकार किया है। मगर वो यह समझने में चूक गए कि दशकों से हम जिस Ramayana को देखने सुनने के आदी हैं, उसकी एक बहुत ही मजबूत छवि हमारे दिलों में बसती है। ऐसे में उस छवि के साथ एक्सपेरिमेंट में सावधानी बरतना जरूरी है। कहानी की शुरुआत महर्षि वाल्मीकि की Ramayana की तर्ज पर ही होती है, जहां राम सिया राम गीत के माध्यम से बैकड्रॉप में राम और सीता का विवाह कैकेयी द्वारा राजा दशरथ से तीन वचन की मांग, राम सीता लक्ष्मण का वनवास, छोटे भाई भरत द्वारा बड़े भाई की पादुकाएं ले जाना जैसे प्रसंग दर्शाए गए हैं। राघव यानी Prabhas अपनी पत्नी जानकी यानी Kriti Sanon और शेष यानी Sunny Singh के साथ पिता के दिए गए वचनों का पालन करने के लिए वनवास काट रहे हैं। उधर लंका में रावण की बहन अपनी कटी हुई नाक लेकर भाई लंकापति रावण यानी Saif Ali Khan के पास जाकर विलाप करती है। वह भाई को प्रतिशोध के लिए ब्रह्मांड की सर्वाधिक सुंदरी जानकी को अपहृत कर लाने को उकसाती है। जंगल में जानकी को एक स्वर्ण मृग दिखाई देता है, जिसे पाने के लिए वह लालायित है। जानकी की इच्छा को पूरा करने के लिए राघव स्वर्ण मृग के पीछे दौड़ते हैं। इस बात से अनजान है कि वह महज रावण का एक छलावा है। शेष को अपने भाई राघव की मदद की गुहार सुनाई देती है। वह जानकी को लक्ष्मण रेखा पार न करने की हिदायत देकर राघव की सहायता के लिए निकल पड़ता है। और इधर रावण भिक्षा लेने के बहाने साधु का वेश धारण करके सीता को हर ले जाता है। बस उसके बाद राघव द्वारा सुग्रीव और हनुमान की मदद से लंकेश का संहार ही कहानी का क्लाइमैक्स है। इसके बीच में जटायु रावण का युद्ध, सबरी के बेर, बाली सुग्रीव का मल्ल युद्ध, राम सेतु का बनना, हनुमान द्वारा संजीवनी बूटी का लाना, इंद्रजीत और मेघानंद वध जैसे प्रसंगों को भी समेटा गया है। Adipurush के फर्स्ट लुक को काफ़ी आलोचनाओं का सामना करना पड़ा था और उसके बाद उसमें काफ़ी बदलाव किए गए, मगर मूल चीज़ें जस की तस रह गई। इसमें कोई दो राय नहीं है कि वीएफएक्स के मामले में फिल्म एक विजुअल ट्रीट साबित होती है, मगर सीजीआई की खामियां रह गई। टू डी में वीएफएक्स और सीजीआई का काम प्रभावशाली नहीं है, जबकि थ्री डी में दमदार है। सबसे बड़ी दिक्कत आती है स्क्रीन प्ले और डायलॉग्स में। मनोज मुंतशिर के लिखे डायलॉग में जहां राघव और रावण के चरित्र समृद्ध हिंदी जैसे जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी प्यारी है बोलते नजर आते हैं। वहीं दूसरी ओर बजरंग यानी देवदत्त और इंद्रजीत यानी वत्सल सेठ तेरी बाप की जलेबी बुआ का बगीचा समझा है क्या जैसे संवाद बोलकर उपहास का पात्र बन जाते हैं। निर्देशक Om Raut ने इसे मॉडर्न लुक देने के लिए रावण की लंका को ग्रेइश कौशल लुक दिया है, जो रावण की सोने की चमचमाती लंका के विपरीत हैरी पॉटर या गेम ऑफ थ्रोन्स के किले की तरह दिखते हैं। फिल्म का तीन घंटे का रन टाइम तब और खलने लगता है जब सेकंड हाफ में कहानी सिर्फ वीएफएक्स से सजे राम रावण के युद्ध में सिमट कर रह जाती है। हालांकि इंटरवल से पहले कहानी विजुअल इफेक्ट के साथ अच्छी लगती है। डायरेक्टर ने अहिल्या मेघनाद वध जैसे Ramayana के कई प्रसंगों को छोड़ दिया है, बाली और सुग्रीव के वानरों का विशुद्ध रूप दिया है, तो रावण के लुक, कॉस्ट्यूम्स और उसके शस्त्रों को कुछ ज़्यादा ही मॉडर्नाइज कर दिया गया है। रावण को एक पिशाच जैसे जीव की सवारी करते दिखाया गया है। उसके अस्त्र शस्त्र गेम ऑफ थ्रोन्स की याद दिलाते हैं। संचित अंकित बलहारा का बैकग्राउंड स्कोर दमदार है, मगर Ajay–Atul के संगीत में गाने उतने कमाल के नहीं बन पाए हैं। हाँ, जय सिया राम, राजा राम और तू है शीतल धारा सुनने में अच्छे लगते हैं। एक्टिंग के मामले में Prabhas ने राघव को संयमित और मर्यादा पुरुषोत्तम राम के रूप में निभाया है। रावण के रूप में Saif Ali Khan खूब जचते हैं, मगर डिजिटल टेक्निक से उनकी कदकाठ को कुछ ज़्यादा ही विशालकाय दिखाया गया है। जानकी के रूप में Kriti Sanon परफेक्ट रही हैं। खूबसूरत लगने के साथ साथ उन्होंने दमदार अभिनय किया है, मगर उन्हें उतना स्क्रीन स्पेस नहीं मिल पाया है। लक्ष्मण के रूप में Sunny Singh में वो तेजी नज़र नहीं आती, जिसके लिए लक्ष्मण पहचाने जाते हैं। बजरंग के रूप में देवदत्त ने अपनी चरित्र के साथ न्याय किया है। इंद्रजीत की भूमिका में वत्सल सेठ को अच्छा खासा स्क्रीन स्पेस मिला है, जिसे उन्होंने खूबसूरती से निभाया है। मंदोदरी के किरदार में सोनल चौहान महज दो सीन में नजर आती हैं। कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग भी तेरे बाप की, तो जलेगी भी तेरे बाप की। ये वो डायलॉग हैं जो हनुमान रावण पुत्र मेघनाथ से कहते हैं। वही एक जगह हनुमान लंका लगाने की बात कहते हैं। जब हनुमान अशोक वाटिका पहुंचते हैं तो धाकड़ासुर उनसे कहता है कि क्या यह तेरी बुआ का बगीचा है, तू अपनी जान से हाथ धोएगा। जवाब में हनुमान जी कहते हैं और मैं धकड़ा के धोऊंगा। अब हनुमान जी ऐसे डायलॉग बोलेंगे तो हाल में सीटियाँ उस वक्त ज़रूर बज जाएं, मगर धीरे धीरे आपको एहसास होगा कि आप जो उम्मीद लेकर आए थे वो उम्मीद पूरी नहीं होगी। फिल्म के डायलॉग मनोज मुंतशिर ने लिखे हैं और वो इस मेस के लिए जिम्मेदार हैं। फिल्म में दिखाया गया है कि राघव अपनी पत्नी जानकी और भाई शेष के साथ जंगल में वनवास काट रहे हैं। शूर्पणखा की नाक में शेष ने बाण चला दिया है। राम शूर्पणखा के आगे हाथ जोड़ते हैं और शूर्पणखा लंकेश को जानकी की खूबसूरती के बारे में बताती है। जानकी का अपहरण, सबरी के बेर, राघव बजरंग का मिलन, समुद्र सेतु से होते हुए फिल्म अपने आखिरी चरण युद्ध तक पहुंचती है।
अब इन सीक्वेंस में बहुत सारी दिक्कतें हैं, लेकिन पहले कुछ अच्छाइयों की बात करते हैं। फर्स्ट हाफ में कई ऐसे सीन हैं जो गूंज बम्प्स देते हैं, जैसे राम और हनुमान का मिलन, राम सिया राम गाना और रावण का शिव जी के लिए गाया गया गाना। ये कुछ सीन आपके रोंगटे खड़े करने में कामयाब होते हैं, मगर फिल्म में इतनी दिक्कतें हैं कि आप चाह कर भी फिल्म से खुद को अटैच नहीं कर पाएंगे। पहली बात तो फिल्म में प्रचलित नाम ना इस्तेमाल करते उसके दूसरे नामों का इस्तेमाल किया गया है। लक्ष्मण को शेष कहने का क्या औचित्य था। वही राम सीता में जो बात है वो राघव और जानकी के साथ नहीं आती। मेघनाथ को इंद्रजीत, रावण को लंकेश कहकर ही हर जगह संबोधित किया गया है। जटायु एक गिद्ध था, मगर इस फिल्म में बाज दिखाया गया है। Prabhas को देखकर श्री राम की फीलिंग कम आती है, उन्हें देखकर बाहुबली की याद ज़्यादा आती है। फिल्म के राक्षस किसी गेम के विलन लगते हैं। रावण, मेघनाथ, विभीषण का लुक देखकर भी हैरानी होती है। शूर्पणखा जब मंदिरा पीते हुए मंदोदरी से बात करती हैं तब ऐसा लगता है कि काकलेट पार्टी की दो महिलाएं बात कर रही हैं। इतना ही नहीं, रावण की हाई फाई लंका में लिफ्ट भी है। फिल्म में ऐसे भी सीन हैं जो ना वाल्मीकि के Ramayana में हैं और ना तुलसीदास के रामचरितमानस में। लक्ष्मण जब मूर्छित होते हैं तो हम सभी को पता है कि वैद्य सुषेण को बुलाया जाता है, मगर इस फिल्म में संजीवनी के बारे में न सिर्फ विभीषण की पत्नी बताती है बल्कि इलाज भी वही करती है। Ramayana के एक एक सीन से लोगों की भावनाएं जुड़ी हैं जिन्हें आहत करने की ज़रूरत नहीं थी। युद्ध का सीक्वेंस बहुत बोरिंग है। लंबे लंबे सिर्फ वीएफएक्स के सीक्वेंस चल रहे हैं जहां कोई डायलॉग नहीं है। ऐसा लगता है कि किसी वीडियो गेम में हीरो और विलन की लड़ाई चल रही है। पूरी फिल्म किसी एनिमेशन फिल्म जैसी लगती है जिसमें वीएफएक्स की क्वालिटी भी खराब है। हनुमान जी का राम को पीठ पर बिठाकर उड़ान, रावण का वध, मेघनाथ और कुंभकर्ण का वध, ये सारे सीक्वेंस आपको सिर्फ और सिर्फ निराश करेंगे। अगर आप बच्चों को हिंदू महाकाव्य के बारे में जानकारी देना चाहते हैं तो उन्हें Adipurush दिखाने की ज़रूरत नहीं है। इसे आप एक फिल्म के तौर पर भले देख लें, मगर Ramayana वाली श्रद्धा के साथ ना देखें। इतने बड़े बजट में बनी ये फिल्म निराशाजनक है। बहुत कठिन होता है कठिन समय में भी सहज रहना, सरल बने रहना उससे भी दुष्कर है। विशेषकर तब जब पिता राजा रहा हो, भाई हर बात मानने को तैयार रहता हो और पत्नी का सुख इसी में हो कि वह वहीं रहे जहां पति की छाया रहे। रामकथा मनुष्य को सहज होना सिखाती है। ये यह भी सिखाती है कि तमाम धन संपत्ति, सुख, ऐश्वर्य आदि पाकर भी सरल बने रहना हो तो इसकी कुंजी कहाँ है। कुंजी है समदृशी इच्छा कछु नाही, हरष शोक भय नहीं मन माही। लेकिन सिनेमा को अब सरलता की मुंडेर भी हासिल नहीं है। वह इसी मुंडेर पर बैठा कौवा बन चुका है जिसे दादी बचपन में इस आस से दिन भर उड़ाया करती थी कि शायद उसका कांव कांव करना किसी आने वाले की सूचना ही हो। निर्देशक Om Raut की नई फिल्म Adipurush भी मुंडेर से आने वाली एक ऐसी ही आवाज़ है जो राम, सीता, लक्ष्मण, हनुमान और रावण की कहानी नहीं है, ये कहानी उन्होंने राघव, जानकी, शेष, बजरंग और लंकेश की बुनी है। इंटरवल तक ही फिल्म सुंदरकांड पार कर जाती है और उसके बाद का लंका कांड अपने आप में किसी कांड से कम नहीं है। सिनेमाई छूट के सहारे पौराणिक कथाएं कहने का इतिहास भारत में भले ही सिनेमा जितना ही पुराना है। पहली रामकथा जब पर्दे पर उतारी तो राम और सीता दोनों के किरदार एक ही कलाकार ने निभाए। राम की सौम्यता की झलक वहीं से निकली। Telugu में बनी रामकथा में राम मूंछों के साथ नजर आए और अब Telugu के तथाकथित सुपर हीरो सितारे Prabhas जब अपनी नई फिल्म के साथ सिनेमाघरों तक पहुंचे हैं तो वह मूंछों वाले राम ही बने हैं। राम को जिस दिन राजा बनना था उसका मुहूर्त नक्षत्रों की गणनाएं करके ही निकाला गया। गुरु वशिष्ठ जैसे ज्ञानी ने मुहूर्त निकाला, लेकिन वही मुहूर्त राजा दशरथ के मरण और राम के वनवास का कारण बना। राम कथा ऐसी ही छोटी छोटी अनुभूतियों की कहानी है। ये अनुभूतियाँ कभी केवट प्रसंग में दिखती हैं, कभी सबरी के झूठे बैर में, तो कभी राम और हनुमान के मिलन में। दुश्मन सेना में आकर मरणासन्न की चिकित्सा करने वाले सुषेण वैद्य का प्रसंग विस्तार में देखें तो बड़े सामाजिक प्रभाव वाला है, लेकिन जिस सामाजिक समरसता का पाठ राम ने पढ़ाया वह यहाँ उसके पराक्रमी प्रचार के प्रपंच में खो गए हैं। फिल्म Adipurush में राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बसते हैं, लेकिन मर्यादा मुझे प्राणों से भी प्यारी है। ये तो बस एक लाइन का प्रसंग है राम को मर्यादा पुरुषोत्तम सिद्ध करने का, जहां वह रावण से युद्ध करने के लिए अयोध्या की सेना नहीं चाहते हैं। लेकिन राम कथा के ऐसे ढेरों प्रसंग हैं जो त्रेता युग में पुरुषोत्तम को Adipurush बताए जाने का फिल्म बनाने वालों का दावा मजबूत करने में उनकी मदद कर सकते थे। छोटा भाई जब हमेशा भाभी माँ की सेवा और रक्षा में ही तत्पर रहता है तो ऐसे में बड़ा भाई अपनी पत्नी के साथ रोमानी होने का समय भी निकाल पाएगा, सोचना मुश्किल है। लेकिन फिल्म T-Series की है तो अरिजीत सिंह का गाना होना ही है, और गाना होना है तो फिर कबीर सिंह हो या राघव, फिल्म बनाने वालों का क्या फर्क पड़ता है। संगीत और इसके गीतों के साथ ही इसके संवाद भी फिल्म Adipurush की बड़ी विफलता है। इस तरह की कथाओं के लेखन में जो सहजता और सरलता विचारों को चाहिए वह इसके संवादों में है नहीं। हालांकि संवाद लिखने वाले मनोज मुंतशिर अब शुक्ला भी हो चुके हैं, लेकिन रामकथा की मानवता का ध्यान रखने में वह चूक गए हैं। फिल्म देखने के बाद ये भी समझ आता है कि फिल्म के टीजर को लेकर मचे हो हल्ले के बाद Om Raut ने इसमें कोई खास फेरबदल नहीं किया है। टीजर में दिखे सारे ग्राफिक्स, सारे स्पेशल इफेक्ट और सारे किरदार हूबहू यहाँ उपस्थित हैं। इस चक्कर में फिल्म भी ज़रूरत से ज़्यादा कहीं लंबी हो गई है। Prabhas, Kriti Sanon और Sunny Singh starrer film Adipurush की तुलना इसके पहले Hindi में रिलीज हो चुकी राम कथाओं, खासकर रामानंद सागर के धारावाहिक Ramayana से जरूर होगी। और जब ये तुलना होगी तो सबसे पहली खामी जो इस फिल्म की लोगों को दिखेगी वह है फिल्म में जानकी बनी Kriti Sanon। उनके चेहरे पर जो भी कृत्रिम प्रयोग हो चुके हैं, उन्होंने उनके चेहरे की सौम्यता हर ली है। होंठ और नाक उनके तीखे बनाए गए हैं और मिथिला की राजकुमारी के जिस सौंदर्य को देख राम पुष्प वाटिका में मोहित हुए, उसकी छटा तक Kriti Sanon की सुंदरता में नजर नहीं आती। यही हाल Prabhas का है। Hindi में शरद केलकर की आवाज़ पर रिजर्व लगाकर वह राम जैसा आभास तो गए, पर उनके शरीर सौंठों में ना राम जैसा ओज है और ना राम जैसा तेज और ना ही राम जैसा प्रताप। वह पूरी फ़िल्म में बाहुबली की तीसरी संस्करण ही ज़्यादा नज़र आए हैं।
मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु दशरथ अजर बिहारी। राम सिया राम सिया राम जय जय राम। Ramayana की इस चौपाई के साथ अपने मंगल की कामना करते हुए फ़िल्म Adipurush के मेकर्स ने इसका बेहतरीन ट्रेलर रिलीज़ कर दिया है। फ़िल्म के टीजर और फ़र्स्ट लुक पोस्टर में जो गलतियाँ की गई थी, उन सभी को सुधारते हुए भव्य सिनेमा की एक शानदार झलक दिखाई गई है। इसके साथ ही पहले कभी नहीं देखे गए वीएफएक्स और स्पेशल विजुअल इफ़ेक्ट के ज़रिए भारतीय सभ्यता के इतिहास की सबसे महान गाथा Ramayana को सिनेमाई सादर श्रद्धांजलि दी गई है। हर किरदार को नए सिरे से बहुत बारीकी से गढ़ा गया है, जो कि धार्मिक भावनाओं के अनुकूल लगता है। फ़िल्म Adipurush के तीन मिनट उन्नीस सेकंड का ट्रेलर भगवान हनुमान की आवाज़ के साथ शुरू होता है। इस किरदार को मराठी अभिनेता Devdatta Nage ने किया है। हनुमान जी एक गुफा में बैठकर ध्यान करते हुए हमें भगवान राम से परिचित कराते हैं। एक इंसान से भगवान बनने की कहानी कहते हैं। वो बाहुबली प्रेम Prabhas के किरदार से परिचित कराते हुए कहते हैं, एक कहानी है मेरे प्रभु श्री राम की, उनकी जो मानव से भगवान बन गए, जिनका जीवन था मर्यादा का उत्सव, राम था राघव, जिनके धर्म ने तोड़ दिया अधर्म का अहंकार, गाथा उस रघुनंदन की। युग युगांतर से जीवित और जागृत यह कहानी है Ramayana की। इस दौरान श्री राम, सीता जी, लक्ष्मण के किरदारों की झलक दिखाई जाती है। फ़िल्म में अभिनेत्री Kriti Sanon ने सीता जी और अभिनेता Sunny Singh निज्जर ने लक्ष्मण का किरदार किया है। इसके बाद रावण का किरदार कर रहे अभिनेता Saif Ali Khan की आवाज़ गूंजती है। वो कहते हैं, भिक्षा भिक्षा देही भिक्षा। यह Ramayana का सबसे अहम सीन है, जब रावण सीता हरण यानी किडनैप करता है, इसके लिए मायावी हिरण का सहारा लेता है। यही घटना Ramayana में राम और रावण के बीच युद्ध का आधार है। यहाँ रावण बने Saif Ali Khan की झलक दिखाई जाती है। उनके किरदार में बहुत सुधार किया गया है, वरना टीजर में हॉलीवुड के किसी विलन की तरह उनको दिखाया गया था। लंबे बाल और दाढ़ी के साथ माथे पर लाल टीका लगाए साधु के वेश में वो सम्मोहित करते हैं। इसके बाद सीता हरण और रावण जटायु युद्ध की एक छोटी सी झलक दिखाई जाती है। अशोक वाटिका में निराश बैठी सीता जी की झलक भावुक करने वाली है। ट्रेलर के अगले फ्रेम में श्री राम और सीता जी के बीच के अद्भुत प्रेम को दिखाया गया है। अभी तक Ramayana पर जितने भी सीरियल या फ़िल्में बनी हैं, उनमें प्रेम पक्ष पर कभी इतने विस्तार से प्रकाश नहीं डाला गया है। Om Raut ने इस पक्ष को शामिल करके साहस का काम किया है, क्योंकि श्री राम को तो लोग मर्यादा पुरुषोत्तम मानते हैं। सीता हरण के बाद प्रभु श्री राम परेशान हैं। उनको पता चल चुका है कि रावण ने ही ये दुस्साहस किया है। उनके साथ अपनी सेना भेजने और युद्ध करने के लिए कई राज्यों के राजा ऑफर करते हैं, लेकिन वे इसे मर्यादा के विरुद्ध मानते हैं। लक्ष्मण कहते हैं कि क्या उनको मर्यादा उनकी भाभी माँ के प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है। इस पर श्री राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है। इसके बाद भगवान श्री राम के नाम का जय घोष होता है। तेरे ही भरोसे हैं हम, तेरे ही सहारे, दुविधा की घड़ी में मन तुझको ही पुकारे। तेरे ही बल से है बल हमारा, तू ही करेगा मंगल हमारा, मंत्रों से बढ़कर तेरा नाम, जय श्री राम, जय श्री राम, राजा राम, जय श्री राम, राजा राम। सबरी और राम के मिलन के अद्भुत क्षण को भी ट्रेलर में शामिल किया गया है। Ramayana में इस मिलन के जरिए सामाजिक समानता का संदेश दिया गया था। फिल्म में भी श्री राम सबरी से कहते हैं, हम जन्म से नहीं कर्म से छोटे या बड़े होते हैं। फिल्म के ट्रेलर के अगले फ्रेम में युद्ध की तैयारियों के सीन दिखाए जाते हैं। पहले सीन में हनुमान जी की शक्ति से परिचय कराया जाता है। उनको संजीवनी के लिए पर्वत उठाए उड़ते हुए दिखाया जाता है। इसके बाद जंगल के जानवरों से बनी सेना दिखाई जाती है। इसमें बंदर और भालू शामिल हैं। अंगद को श्री राम के दूत के रूप में श्रीलंका जाते दिखाया जाता है। वो माता सीता से मिलते हैं, जहां वो कहती हैं, राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था, अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा। अंगद को लंका दहन करते हुए भी दिखाया गया है। गाड़ दो अहंकार की छाती में विजय भगवा ध्वज, श्री राम के इस उद्देश्य के साथ युद्ध का बिगुल बज जाता है। राम की सेना लंका पर चढ़ाई कर देती है। बुराई पर अच्छाई की जीत के लिए हुई इस लड़ाई को श्री राम और उनकी सेना ने लड़ा था। उसका जो भी संदेश था उसे फिल्म में पूरी तरह दिखाने की कोशिश की गई है। इसके लिए वीएफएक्स और स्पेशल विजुअल इफेक्ट्स का बेहतरीन इस्तेमाल किया गया है। Om Raut और उनकी टीम ने इस मामले में एक नई लकीर खींची है। ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा, भगवान राम की विभिन्न भावनाओं को चित्रित करने के लिए प्रयुक्त भाषा और शब्दों का चयन सावधानी से किया गया है। जब वह क्रोधित होते हैं, विनम्र होते हैं, प्यार करते हैं, तो हर संवाद उनके व्यक्तित्व का एक अलग पक्ष दिखाता है। इसमें क्षमा से लेकर प्रतिशोध तक की असंख्य भावनाएं छिपी होती हैं। इसमें कई विस्मयकारी दृश्य और क्षण हैं। फिल्म में Prabhas, शरद केलकर और मनोज मुंतशिर की तिकड़ी का कमाल साफ नजर आ रहा है। मनोज के लिखे शब्द, शरद की आवाज़ और Prabhas का ओरा इसे भव्य बना रहा है। बाहुबली के बाद दूसरी बार Sharad pan India superstar Prabhas के लिए अपनी आवाज़ दे रहे हैं। निश्चित तौर पर इसका फायदा मिलने वाला है। सबसे बड़ी बात, इस फिल्म के मेकर्स उन सभी गलतियों को सुधारा है जिसकी वजह से लोग नाराज थे। जितना संभव हो पाया है उन्होंने इसे वास्तविक दिखाने की कोशिश की है। यही वजह है कि कहा जा रहा है कि ट्रेलर अपनी गलतियां सुधार के मेकर्स ने अपने सारे पाप धो लिए हैं। इसकी भव्यता बड़े पर्दे अधिक दिखती है, खासकर थ्री डी में इसका इफेक्ट अलग ही नजर आने वाला है। Prabhas की मच अवांटेड फिल्म Adipurush का ट्रेलर रिलीज हो गया है। इसमें भगवान श्री राम के रोल में दिखेंगे। Kriti Sanon सीता के रोल में नजर आएंगी। मूवी के लुक, पोस्टर और टीजर की पहले से काफ़ी चर्चा है। ट्रेलर को सोशल मीडिया पर अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। ये फिल्म 16 जून को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। राम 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 की गूंज के साथ वो पल आ ही गया जिसका मूवी लवर्स को बेसब्री से इंतजार था। बाहुबली एक्टर Prabhas की मच अवांटेड फिल्म Adipurush का ट्रेलर रिलीज हो गया है। रामकथा पर आधारित डायरेक्टर Om Raut की ये बिग बजट मूवी 16 जून को रिलीज होगी। इसमें Prabhas राम, Kriti Sanon सीता, और Sunny Singh लक्ष्मण और Saif Ali Khan रावण के रोल में दिखेंगे। ट्रेलर को सोशल मीडिया पर शानदार रिस्पांस मिल रहा है। ट्रेलर को देखने के बाद फैंस जय श्री राम, जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं। Prabhas फैंस ने अभी से फिल्म को सुपर डुपर हिट बता दिया है। उनके मुताबिक ये फिल्म इंडिया की सबसे बड़ी हिट बनेगी। Prabhas को फैंस ने मेगा स्टार बताया है। यूजर्स का कहना है फिल्म में Prabhas राम के कैरेक्टर को निभा नहीं रहे बल्कि जी रहे हैं। रामचरितमानस की चौपाई से शुरू होता है ट्रेलर, जहां हनुमान अपने राघव का गुणगान कर रहे हैं। वह अपने प्रभु श्री राम की कहानी बताते हैं। फिल्म में उस रघुनंदन की गाथा दिखाई जाएगी जो मानव से भगवान बन गए, जिनका जीवन मर्यादा का उत्साह था, जिसके धर्म ने अधर्म का अहंकार तोड़ा। ट्रेलर में सीता हरण की झलक दिखी है। राम सीता के प्रेम, उनके वनवास के अलावा राम का लंका जाकर सीता को वापस लाने की कहानी दिखाई जाएगी। राम रावण युद्ध के कुछ सीन दिखे हैं, क्योंकि टीजर रिलीज के बाद रावण बने सैफ के लुक पर हंगामा हुआ था, इसलिए मेकर्स ने ट्रेलर में उनके लुक को सीक्रेट रखने की कोशिश की है। Adipurush पैन इंडिया फिल्म है। ये हिंदी के अलावा कई भाषाओं में रिलीज हो रही है। मूवी में वत्सल सेठ भी अहम रोल में दिखेंगे। हनुमान जी का रोल Devdatta Nage कर रहे हैं। ये पहली बार है जब Prabhas और कृति की जोड़ी बनी है। पर्दे पर उनकी फ्रेश पेयरिंग देखने को मिलेगी। दोनों साथ में अच्छे दिख रहे हैं, तभी मीडिया में उनके लिंक अप्स की भी खबरें हैं। और हालांकि Prabhas कृति दोनों ने अफेयर की खबरों को गलत बताया है। Adipurush का जब से motion poster सामने आया था तभी से फिल्म विवादों में थी। सबसे पहले फिल्म के पोस्टर पर हंगामा मचा, इसे कॉपी बताया गया। एनिमेशन स्टूडियो वानर सेना स्टूडियोज ने Adipurush की टीम पर उनके काम को चुराने का आरोप लगाया था। टीजर रिलीज होने के बाद मूवी में वीएफएक्स की घटिया क्वालिटी को लोगों ने आड़े हाथों में लिया। इंटरनेट पर ढेरों मेम्स वायरल हुए हैं। लोगों की खराब प्रतिक्रिया के Adipurush ट्रेलर में दिखाया गया है कि फिल्म की कहानी Ramayana पर बेस्ड है। भगवान राम का वनवास जाना, सीता से बिछड़ना, हनुमान जी का सीता की खोज करना और सबसे आखिर में लंकेश की झलक खौफनाक देखने को मिली है। अगर वीएफएक्स की बात करें तो काफ़ी बदलाव हुआ है। कई सीन्स ऐसे हैं कि आपको रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कुछ और चेंजेस किए गए हैं, जैसे सीता यानी Kriti Sanon की मांग में सिंदूर नजर आ रहा है। सबके कपड़े भी पहले से काफ़ी अलग हैं। ये बदलाव इसलिए हुए हैं क्योंकि इससे पहले जब टीजर फिल्म का टीजर आया था तब लोगों ने इसका वीएफएक्स घटिया क्वालिटी का लगा था। कई लोगों ने राम से लेकर सीता तक के कपड़ों पर भी आपत्ति जताई थी। अब सारे बदलाव करने के बाद फाइनली ट्रेलर जारी कर दिया गया है। Om Raut के डायरेक्शन में बनी Adipurush में Prabhas, Kriti Sanon, Saif Ali Khan, Sunny Singh और वत्सल सेठ ने अहम भूमिकाएं निभाई हैं। ये मूवी 16 जून 2023 को थिएटर्स में थ्री डी में वर्ल्ड वाइड रिलीज हो रही है। आप इसे हिंदी के अलावा Telugu, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषा में भी देख सकते हैं। Prabhas की इस फिल्म की अनाउंसमेंट साल 2020।
के एक ऑफिशियल motion poster के जरिए हुई थी। इसका म्यूजिक Ajay–Atul ने तैयार किया है। फिल्म का बजट 700 करोड़ रुपए से ज़्यादा बताया जा रहा है, जो अब तक की सबसे महंगी Indian Movie है। जब से मूवी बन रही थी तब से ही फैंस की बहुत सारी उम्मीदें जुड़ी हुई थी, लेकिन जब 2 अक्टूबर 2022 को Adipurush का टीजर आया तो सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया। इसके स्पेशल इफेक्ट को लेकर खूब आलोचना हुई। फिल्म पहले 11 अगस्त 2022 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा की वजह से इसे पोस्टपोन कर दिया गया था। इसके बाद विजुअल इफेक्ट पर फिर से काम करने के लिए इसकी रिलीज में इतनी देरी हो गई। Adipurush हाल ही में Prabhas की फिल्म Adipurush के टीजर के आने के बाद से शब्द बहुत चर्चा में है। कहीं Saif Ali Khan को रावण बनाए गए, कहीं हिंदू देवी देवताओं के पहनावे सहित कई बातों को लेकर फिल्म विवादों में फंसती नजर आ रही है। दर्शक Saif Ali Khan को रावण का रोल करते देख निराश हैं। दर्शक कहीं रावण की दाढ़ी, कहीं रावण के हेयर स्टाइल तो कहीं रावण के विमान पुष्पक पुष्पक को लेकर जमकर इसकी निंदा कर रहे हैं। लगभग 500 करोड़ लागत की इस फिल्म में भारी वीएफएक्स का इस्तेमाल किया गया है, जो कि लोगों को आकर्षित नहीं कर पा रहा है। इतने भारी वीएफएक्स के इस्तेमाल को देख दर्शक इसे कोई कार्टून फिल्म बता रहे हैं। अब जब Adipurush शब्द इतना चर्चा में है तो आइए जानते हैं कि Adipurush के बारे में कि ये क्या होता है। Adipurush Adipurush दो शब्दों आदि और पुरुष से मिलकर बना है। Adipurush मूल पुरुष को कहा जाता है। सबसे पहला पुरुष किसी वंश या साम्राज्य की पहली कड़ी को Adipurush कहा जाता है, जिससे किसी वंश की शुरुआत होती है। इसका दूसरा अर्थ परमेश्वर से भी होता है, क्योंकि संपूर्ण सृष्टि को बनाने वाला ईश्वर ही है, जो सभी जीव उसी की संतानें हैं। चूँकि श्री राम भगवान विष्णु जी के अवतार थे, अतः फिल्म का टाइटल Adipurush रखने का कारण यह भी हो सकता है। अभी तक Ramayana में हम जिस श्री राम को सुनते या देखते आए हैं, उनको मर्यादा पुरुषोत्तम दिखाया गया है, जिसका मतलब होता है अपनी मर्यादा में रहने वाला और पुरुषों में सबसे उत्तम पुरुष। श्री राम को एक आदर्श पुरुष के रूप में देखा जाता है। पुरुषों में सबसे उत्तम पुरुष श्री राम जी को ही कहा गया है, लेकिन फिल्म में राम जी के योद्धा पक्ष को दर्शाया गया है। फिल्म के निर्देशक Om Raut का कहना है कि पूरी Ramayana को फिल्म में तीन घंटे में दर्शाना असंभव था, इसलिए सीता हरण से लेकर रावण वध तक का कांड ही इससे इसमें चित्रित किया गया है। फिल्म अगले साल 12 जनवरी को रिलीज होने वाली थी।
राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था, अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा। राम भक्त हनुमान के सामने जानकी द्वारा कहा गया संवाद ही Adipurush की कहानी का सेंट्रल थीम है। बचपन से हम Ramayana और रामलीलाओं में राघव द्वारा अन्याय पर न्याय की जीत वाली इस महान गाथा को देखते, सुनते और पढ़ते आए हैं। तानाजी के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार पा चुके Om Raut ने निसंदेह आज की जनरेशन के लिए इस महाकाव्य को भव्य स्केल पर बड़े पर्दे पर साकार किया है। मगर वो यह समझने में चूक गए कि दशकों से हम जिस Ramayana को देखने सुनने के आदी हैं, उसकी एक बहुत ही मजबूत छवि हमारे दिलों में बसती है। ऐसे में उस छवि के साथ एक्सपेरिमेंट में सावधानी बरतना जरूरी है। कहानी की शुरुआत महर्षि वाल्मीकि की Ramayana की तर्ज पर ही होती है, जहां राम सिया राम गीत के माध्यम से बैकड्रॉप में राम और सीता का विवाह कैकेयी द्वारा राजा दशरथ से तीन वचन की मांग, राम सीता लक्ष्मण का वनवास, छोटे भाई भरत द्वारा बड़े भाई की पादुकाएं ले जाना जैसे प्रसंग दर्शाए गए हैं। राघव यानी Prabhas अपनी पत्नी जानकी यानी Kriti Sanon और शेष यानी Sunny Singh के साथ पिता के दिए गए वचनों का पालन करने के लिए वनवास काट रहे हैं। उधर लंका में रावण की बहन अपनी कटी हुई नाक लेकर भाई लंकापति रावण यानी Saif Ali Khan के पास जाकर विलाप करती है। वह भाई को प्रतिशोध के लिए ब्रह्मांड की सर्वाधिक सुंदरी जानकी को अपहृत कर लाने को उकसाती है। जंगल में जानकी को एक स्वर्ण मृग दिखाई देता है, जिसे पाने के लिए वह लालायित है। जानकी की इच्छा को पूरा करने के लिए राघव स्वर्ण मृग के पीछे दौड़ते हैं, इस बात से अनजान है कि वह महज रावण का एक छलावा है। शेष को अपने भाई राघव की मदद की गुहार सुनाई देती है। वह जानकी को लक्ष्मण रेखा पार न करने की हिदायत देकर राघव की सहायता के लिए निकल पड़ता है। और इधर रावण भिक्षा लेने के बहाने साधु का वेश धारण करके सीता को हर ले जाता है। बस उसके बाद राघव द्वारा सुग्रीव और हनुमान की मदद से लंकेश का संहार ही कहानी का क्लाइमैक्स है। इसके बीच में जटायु रावण का युद्ध, सबरी के बेर, बाली सुग्रीव का मल्ल युद्ध, राम सेतु का बनना, हनुमान द्वारा संजीवनी बूटी का लाना, इंद्रजीत और मेघनाद वध जैसे प्रसंगों को भी समेटा गया है। Adipurush के फर्स्ट लुक को काफ़ी आलोचनाओं का सामना करना पड़ा था और उसके बाद उसमें काफ़ी बदलाव किए गए, मगर मूल चीज़ें जस की तस रह गई। इसमें कोई दो राय नहीं है कि वीएफएक्स के मामले में फिल्म एक विजुअल ट्रीट साबित होती है, मगर सीजीआई की खामियां रह गई। टू डी में वीएफएक्स और सीजीआई का काम प्रभावशाली नहीं है, जबकि थ्री डी में दमदार है। सबसे बड़ी दिक्कत आती है स्क्रीन प्ले और डायलॉग्स में। मनोज मुंतशिर के लिखे डायलॉग में जहां राघव और रावण के चरित्र समृद्ध हिंदी जैसे जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी प्यारी है बोलते नजर आते हैं, वहीं दूसरी ओर बजरंग यानी देवदत्त और इंद्रजीत यानी वत्सल सेठ तेरी बाप की जलेबी बुआ का बगीचा समझा है क्या जैसे संवाद बोलकर उपहास का पात्र बन जाते हैं। निर्देशक Om Raut ने इसे मॉडर्न लुक देने के लिए रावण की लंका को ग्रेइश कौशल लुक दिया है, जो रावण की सोने की चमचमाती लंका के विपरीत हैरी पॉटर या गेम ऑफ थ्रोन्स के किले की तरह दिखते हैं। फिल्म का तीन घंटे का रन टाइम तब और खलने लगता है जब सेकंड हाफ में कहानी सिर्फ वीएफएक्स से सजे राम रावण के युद्ध में सिमट कर रह जाती है। हालांकि इंटरवल से पहले कहानी विजुअल इफेक्ट के साथ अच्छी लगती है। डायरेक्टर ने अहिल्या मेघनाद वध जैसे Ramayana के कई प्रसंगों को छोड़ दिया है, बाली और सुग्रीव के वानरों का विशुद्ध रूप दिया है, तो रावण के लुक, कॉस्ट्यूम्स और उसके शस्त्रों को कुछ ज़्यादा ही मॉडर्नाइज कर दिया गया है। रावण को एक पिशाच जैसे जीव की सवारी करते दिखाया गया है। उसके अस्त्र शस्त्र गेम ऑफ थ्रोन्स की याद दिलाते हैं। संचित अंकित बलहारा का बैकग्राउंड स्कोर दमदार है, मगर Ajay–Atul के संगीत में गाने उतने कमाल के नहीं बन पाए हैं। हाँ, जय सिया राम, राजा राम और तू है शीतल धारा सुनने में अच्छे लगते हैं।
एक्टिंग के मामले में Prabhas ने राघव को संयमित और मर्यादा पुरुषोत्तम राम के रूप में निभाया है। रावण के रूप में Saif Ali Khan खूब जचते हैं, मगर डिजिटल टेक्निक से उनकी कदकाठ को कुछ ज़्यादा ही विशालकाय दिखाया गया है। जानकी के रूप में Kriti Sanon परफेक्ट रही हैं। खूबसूरत लगने के साथ साथ उन्होंने दमदार अभिनय किया है, मगर उन्हें उतना स्क्रीन स्पेस नहीं मिल पाया है। लक्ष्मण के रूप में Sunny Singh में वो तेजी नजर नहीं आती, जिसके लिए लक्ष्मण पहचाने जाते हैं। बजरंग के रूप में Devdatta ने अपनी चरित्र के साथ न्याय किया है। इंद्रजीत की भूमिका में वत्सल सेठ को अच्छा खासा स्क्रीन स्पेस मिला है, जिसे उन्होंने खूबसूरती से निभाया है। मंदोदरी के किरदार में सोनल चौहान महज दो सीन में नजर आती हैं। कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग भी तेरे बाप की, तो जलेगी भी तेरे बाप की। ये वो डायलॉग हैं जो हनुमान रावण पुत्र मेघनाथ से कहते हैं। वही एक जगह हनुमान लंका लगाने की बात कहते हैं। जब हनुमान अशोक वाटिका पहुंचते हैं तो धाकड़ासुर उनसे कहता है कि क्या यह तेरी बुआ का बगीचा है, तो अपनी जान से हाथ धोएगा। जवाब में हनुमान जी कहते हैं और मैं धकड़ा के धोऊंगा। अब हनुमान जी ऐसे डायलॉग बोलेंगे तो हाल में सीटियाँ उस वक्त ज़रूर बज जाएं, मगर धीरे धीरे आपको एहसास होगा कि आप जो उम्मीद लेकर आए थे वो उम्मीद पूरी नहीं होगी। फिल्म के डायलॉग मनोज मुंतशिर ने लिखे हैं और वो इस मेस के लिए जिम्मेदार हैं। फिल्म में दिखाया गया है कि राघव अपनी पत्नी जानकी और भाई शेष के साथ जंगल में वनवास काट रहे हैं। शूर्पणखा की नाक में शेष ने बाण चला दिया है। राम शूर्पणखा के आगे हाथ जोड़ते हैं और शूर्पणखा लंकेश को जानकी की खूबसूरती के बारे में बताती है। जानकी का अपहरण, सबरी के बेर, राघव बजरंग का मिलन, समुद्र सेतु से होते हुए फिल्म अपने आखिरी चरण युद्ध तक पहुंचती है। अब इन सीक्वेंस में बहुत सारी दिक्कतें हैं, लेकिन पहले कुछ अच्छाइयों की बात करते हैं। फर्स्ट हाफ में कई ऐसे सीन हैं जो गूंज बम्स देते हैं, जैसे राम और हनुमान का मिलन, राम सिया राम गाना और रावण का शिव जी के लिए गाया गया गाना। यह कुछ सीन आपके रोंगटे खड़े करने में कामयाब होते हैं, मगर फिल्म में इतनी दिक्कतें हैं कि आप चाह कर भी फिल्म से खुद को अटैच नहीं कर पाएंगे। पहली बात तो फिल्म में प्रचलित नाम ना इस्तेमाल करते उसके दूसरे नामों का इस्तेमाल किया गया है। लक्ष्मण को शेष कहने का क्या औचित्य था। वही राम सीता में जो बात है वो राघव और जानकी के साथ नहीं आती। मेघनाथ को इंद्रजीत, रावण को लंकेश कहकर ही हर जगह संबोधित किया गया है। जटायु एक गिद्ध था, मगर इस फिल्म में बाज दिखाया गया है। Prabhas को देखकर श्री राम की फीलिंग कम आती है, उन्हें देखकर बाहुबली की याद ज़्यादा आती है। फिल्म के राक्षस किसी गेम के विलन लगते हैं। रावण, मेघनाथ, विभीषण का लुक देखकर भी हैरानी होती है। शूर्पणखा जब मंदिरा पीते हुए मंदोदरी से बात करती हैं तब ऐसा लगता है कि काकलेट पार्टी की दो महिलाएं बात कर रही हैं। इतना ही नहीं, रावण की हाई फाई लंका में लिफ्ट भी है। फिल्म में ऐसे भी सीन हैं जो ना वाल्मीकि के Ramayana में हैं और ना तुलसीदास के रामचरितमानस में। लक्ष्मण जब मूर्छित होते हैं तो हम सभी को पता है कि वैद्य सुषेण को बुलाया जाता है। मगर इस फिल्म में संजीवनी के बारे में न सिर्फ विभीषण की पत्नी बताती है, बल्कि इलाज भी वही करती है। Ramayana के एक एक सीन से लोगों की भावनाएं जुड़ी हैं, जिन्हें आहत करने की ज़रूरत नहीं थी। युद्ध का सीक्वेंस बहुत बोरिंग है। लंबे लंबे सिर्फ वीएफएक्स के सीक्वेंस चल रहे हैं, जहां कोई डायलॉग नहीं है। ऐसा लगता है कि किसी वीडियो गेम में हीरो और विलन की लड़ाई चल रही है। पूरी फिल्म किसी एनिमेशन फिल्म जैसी लगती है, जिसमें वीएफएक्स की क्वालिटी भी खराब है। हनुमान जी का राम को पीठ पर बिठाकर उड़ान, रावण का वध, मेघनाथ और कुंभकर्ण का वध, ये सारे सीक्वेंस आपको सिर्फ और सिर्फ निराश करेंगे। अगर आप बच्चों को हिंदू महाकाव्य के बारे में जानकारी देना चाहते हैं तो उन्हें Adipurush दिखाने की ज़रूरत नहीं है। इसे आप एक फिल्म के तौर पर भले देख लें, मगर Ramayana वाली श्रद्धा के साथ ना देखें। इतने बड़े बजट में बनी ये फिल्म निराशाजनक है। बहुत कठिन होता है कठिन समय में भी सहज रहना, सरल बने रहना उससे भी दुष्कर है। विशेषकर तब जब पिता राजा रहा हो, भाई हर बात मानने को तैयार रहता हो और पत्नी का सुख इसी में हो कि वह वहीं रहे जहां पति की छाया रहे। रामकथा मनुष्य को सहज होना सिखाती है। ये यह भी सिखाती है कि तमाम धन संपत्ति, सुख, ऐश्वर्य आदि पाकर भी सरल बने रहना हो तो इसकी कुंजी कहाँ है। कुंजी है समदृशी इच्छा कछु नाही, हरष शोक भय नहीं मन माही। लेकिन सिनेमा को अब सरलता की मुंडेर भी हासिल नहीं है। वह इसी मुंडेर पर बैठा कौवा बन चुका है, जिसे दादी बचपन में इस आस से दिन भर उड़ाया करती थी कि शायद उसका कांव कांव करना किसी आने वाले की सूचना ही हो। निर्देशक Om Raut की नई फिल्म Adipurush भी मुंडेर से आने वाली एक ऐसी ही आवाज़ है, जो राम, सीता, लक्ष्मण, हनुमान और रावण की कहानी नहीं है। ये कहानी उन्होंने राघव, जानकी, शेष, बजरंग और लंकेश की बुनी है। इंटरवल तक ही फिल्म सुंदरकांड पार कर जाती है और उसके बाद का लंका कांड अपने आप में किसी कांड से कम नहीं है। सिनेमाई छूट के सहारे पौराणिक कथाएं कहने का इतिहास भारत में भले ही सिनेमा जितना ही पुराना है। पहली रामकथा जब पर्दे पर उतारी तो राम और सीता दोनों के किरदार एक ही कलाकार ने निभाए। राम की सौम्यता की झलक वहीं से निकली। Telugu में बनी रामकथा में राम मूंछों के साथ नजर आए और अब Telugu के तथाकथित सुपर हीरो सितारे Prabhas जब अपनी नई फिल्म के साथ सिनेमाघरों तक पहुंचे हैं तो वह मूंछों वाले राम ही बने हैं। राम को जिस दिन राजा बनना था उसका मुहूर्त नक्षत्रों की गणनाएं करके ही निकाला गया। गुरु वशिष्ठ जैसे ज्ञानी ने मुहूर्त निकाला, लेकिन वही मुहूर्त राजा दशरथ के मरण और राम के वनवास का कारण बना। राम कथा ऐसी ही छोटी छोटी अनुभूतियों की कहानी है। ये अनुभूतियाँ कभी केवट प्रसंग में दिखती हैं, कभी सबरी के झूठे बेर में, तो कभी राम और हनुमान के मिलन में। दुश्मन सेना में आकर मरणासन्न की चिकित्सा करने वाले सुषेण वैद्य का प्रसंग विस्तार में देखें तो बड़े सामाजिक प्रभाव वाला है, लेकिन जिस सामाजिक समरसता का पाठ राम ने पढ़ाया, वह यहाँ उसके पराक्रमी प्रचार के प्रपंच में खो गए हैं। फिल्म Adipurush में राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बसते हैं, लेकिन मर्यादा मुझे प्राणों से भी प्यारी है। ये तो बस एक लाइन का प्रसंग है राम को मर्यादा पुरुषोत्तम सिद्ध करने का, जहाँ वह रावण से युद्ध करने के लिए अयोध्या की सेना नहीं चाहते हैं। लेकिन राम कथा के ऐसे ढेरों प्रसंग हैं जो त्रेता युग में पुरुषोत्तम को Adipurush बताए जाने का फिल्म बनाने वालों का दावा मजबूत करने में उनकी मदद कर सकते थे। छोटा भाई जब हमेशा भाभी माँ की सेवा और रक्षा में ही तत्पर रहता है तो ऐसे में बड़ा भाई अपनी पत्नी के साथ रोमानी होने का समय भी निकाल पाएगा, सोचना मुश्किल है। लेकिन फिल्म T-Series की है तो अरिजीत सिंह का गाना होना ही है, और गाना होना है तो फिर कबीर सिंह हो या राघव, फिल्म बनाने वालों का क्या फर्क पड़ता है। संगीत और इसके गीतों के साथ ही इसके संवाद भी फिल्म Adipurush की बड़ी विफलता है। इस तरह की कथाओं के लेखन में जो सहजता और सरलता विचारों को चाहिए वह इसके संवादों में है नहीं। हालांकि संवाद लिखने वाले मनोज मुंतशिर अब शुक्ला भी हो चुके हैं, लेकिन रामकथा की मानवता का ध्यान रखने में वह चूक गए हैं। फिल्म देखने के बाद ये भी समझ आता है कि फिल्म के टीजर को लेकर मचे हो हल्ले के बाद Om Raut ने इसमें कोई खास फेरबदल नहीं किया है। टीजर में दिखे सारे ग्राफिक्स, सारे स्पेशल इफेक्ट और सारे किरदार हूबहू यहाँ उपस्थित हैं। इस चक्कर में फिल्म भी ज़रूरत से ज़्यादा कहीं लंबी हो गई है। Prabhas, Kriti Sanon और Sunny Singh starrer film Adipurush की तुलना इसके पहले हिंदी में रिलीज हो चुकी राम कथाओं, खासकर रामानंद सागर के धारावाहिक Ramayana से जरूर होगी। और जब ये तुलना होगी तो सबसे पहली खामी जो इस फिल्म की लोगों को दिखेगी वह है फिल्म में जानकी बनी कृति सेनन। उनके चेहरे पर जो भी कृत्रिम प्रयोग हो चुके हैं, उन्होंने उनके चेहरे की सौम्यता हर ली है। होंठ और नाक उनके तीखे बनाए गए हैं और मिथिला की राजकुमारी के जिस सौंदर्य को देख राम पुष्प वाटिका में मोहित हुए, उसकी छटा तक कृति सेनन की सुंदरता में नजर नहीं आती। यही हाल Prabhas का है। हिंदी में शरद केलकर की आवाज़ पर रिजर्व लगाकर वह राम जैसा आभास तो गए, पर उनके शरीर सौंठों में ना राम जैसा ओज है और ना राम जैसा तेज और ना ही राम जैसा प्रताप। वह पूरी फिल्म में बाहुबली की तीसरी संस्करण ही ज़्यादा नजर आए हैं।
मंगल भवन अमंगलहारी, द्रबहु दशरथ अजर बिहारी, राम सिया राम सिया राम जय जय राम। Ramayana की इस चौपाई के साथ अपने मंगल की कामना करते हुए फिल्म Adipurush के मेकर्स ने इसका बेहतरीन ट्रेलर रिलीज कर दिया है। फिल्म के टीजर और फर्स्ट लुक पोस्टर में जो गलतियां की गई थी उन सभी को सुधारते हुए भव्य सिनेमा की एक शानदार झलक दिखाई गई है। इसके साथ ही पहले कभी नहीं देखे गए वीएफएक्स और स्पेशल विजुअल इफेक्ट के जरिए भारतीय सभ्यता के इतिहास की सबसे महान गाथा Ramayana को सिनेमाई सादर श्रद्धांजलि दी गई है। हर किरदार को नए सिरे से बहुत बारीकी से गढ़ा गया है, जो कि धार्मिक भावनाओं के अनुकूल लगता है। फिल्म Adipurush के तीन मिनट उन्नीस सेकंड का ट्रेलर भगवान हनुमान की आवाज़ के साथ शुरू होता है। इस किरदार को मराठी अभिनेता Devdatta Nage ने किया है। हनुमान जी एक गुफा में बैठकर ध्यान करते हुए हमें भगवान राम से परिचित कराते हैं। एक इंसान से भगवान बनने की कहानी कहते हैं। वो बाहुबली प्रेम Prabhas के किरदार से परिचित कराते हुए कहते हैं, ये कहानी है मेरे प्रभु श्री राम की, उनकी जो मानव से भगवान बन गए, जिनका जीवन था मर्यादा का उत्सव, राम था राघव, जिनके धर्म ने तोड़ दिया अधर्म का अहंकार, गाथा उस रघुनंदन की। युग युगांतर से जीवित और जागृत यह कहानी है Ramayana की। इस दौरान श्री राम, सीता जी, लक्ष्मण के किरदारों की झलक दिखाई जाती है। फिल्म में अभिनेत्री Kriti Sanon ने सीता जी और अभिनेता Sunny Singh निज्जर ने लक्ष्मण का किरदार किया है। इसके बाद रावण का किरदार कर रहे अभिनेता Saif Ali Khan की आवाज़ गूंजती है। वो कहते हैं, भिक्षा भिक्षा देही भिक्षा। यह Ramayana का सबसे अहम सीन है, जब रावण सीता हरण यानी किडनैप करता है, इसके लिए मायावी हिरण का सहारा लेता है। यही घटना Ramayana में राम और रावण के बीच युद्ध का आधार है। यहाँ रावण बने Saif Ali Khan की झलक दिखाई जाती है। उनके किरदार में बहुत सुधार किया गया है, वरना टीजर में हॉलीवुड के किसी विलन की तरह उनको दिखाया गया था। लंबे बाल और दाढ़ी के साथ माथे पर लाल टीका लगाए साधु के वेश में वो सम्मोहित करते हैं। इसके बाद सीता हरण और रावण जटायु युद्ध की एक छोटी सी झलक दिखाई जाती है। अशोक वाटिका में निराश बैठी सीता जी की झलक भावुक करने वाली है। ट्रेलर के अगले फ्रेम में श्री राम और सीता जी के बीच के अद्भुत प्रेम को दिखाया गया है। अभी तक Ramayana पर जितने भी सीरियल या फिल्में बनी हैं, उनमें प्रेम पक्ष पर कभी इतने विस्तार से प्रकाश नहीं डाला गया है। Om Raut ने इस पक्ष को शामिल करके साहस का काम किया है, क्योंकि श्री राम को तो लोग मर्यादा पुरुषोत्तम मानते हैं। सीता हरण के बाद प्रभु श्री राम परेशान हैं। उनको पता चल चुका है कि रावण ने ही ये दुस्साहस किया है। उनके साथ अपनी सेना भेजने और युद्ध करने के लिए कई राज्यों के राजा ऑफर करते हैं, लेकिन वे इसे मर्यादा के विरुद्ध मानते हैं। लक्ष्मण कहते हैं कि क्या उनको मर्यादा उनकी भाभी माँ के प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है। इस पर श्री राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है। इसके बाद भगवान श्री राम के नाम का जय घोष होता है। तेरे ही भरोसे हैं हम, तेरे ही सहारे, दुविधा की घड़ी में मन तुझको ही पुकारे। तेरे ही बल से है बल हमारा, तू ही करेगा मंगल हमारा। मंत्रों से बढ़कर तेरा नाम, जय श्री राम जय श्री राम राजा राम, जय श्री राम राजा राम। सबरी और राम के मिलन के अद्भुत क्षण को भी ट्रेलर में शामिल किया गया है। Ramayana में इस मिलन के जरिए सामाजिक समानता का संदेश दिया गया था। फिल्म में भी श्री राम सबरी से कहते हैं, हम जन्म से नहीं कर्म से छोटे या बड़े होते हैं। फिल्म के ट्रेलर के अगले फ्रेम में युद्ध की तैयारियों के सीन दिखाए जाते हैं। पहले सीन में हनुमान जी की शक्ति से परिचय कराया जाता है। उनको संजीवनी के लिए पर्वत उठाए उड़ते हुए दिखाया जाता है। इसके बाद जंगल के जानवरों से बनी सेना दिखाई जाती है। इसमें बंदर और भालू शामिल हैं। अंगद को श्री राम के दूत के रूप में श्रीलंका जाते दिखाया जाता है। वो माता सीता से मिलते हैं, जहां वो कहती हैं, राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था, अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा। अंगद को लंका दहन करते हुए भी दिखाया गया है। गाड़ दो अहंकार की छाती में विजय भगवा ध्वज, श्री राम के इस उद्देश्य के साथ युद्ध का बिगुल बज जाता है। राम की सेना लंका पर चढ़ाई कर देती है। बुराई पर अच्छाई की जीत के लिए हुई इस लड़ाई को श्री राम और उनकी सेना ने लड़ा था। उसका जो भी संदेश था उसे फिल्म में पूरी तरह दिखाने की कोशिश की गई है। इसके लिए वीएफएक्स और स्पेशल विजुअल इफेक्ट्स का बेहतरीन इस्तेमाल किया गया है। Om Raut और उनकी टीम ने इस मामले में एक नई लकीर खींची है। ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा, भगवान राम की विभिन्न भावनाओं को चित्रित करने के लिए प्रयुक्त भाषा और शब्दों का चयन सावधानी से किया गया है। जब वह क्रोधित होते हैं, विनम्र होते हैं, प्यार करते हैं, तो हर संवाद उनके व्यक्तित्व का एक अलग पक्ष दिखाता है। इसमें क्षमा से लेकर प्रतिशोध तक की असंख्य भावनाएं छिपी होती हैं। इसमें कई विस्मयकारी दृश्य और क्षण हैं। फिल्म में Prabhas, शरद केलकर और मनोज मुंतशिर की तिकड़ी का कमाल साफ नजर आ रहा है। मनोज के लिखे शब्द, शरद की आवाज़ और Prabhas का ओरा इसे भव्य बना रहा है। बाहुबली के बाद दूसरी बार Sharad pan India superstar Prabhas के लिए अपनी आवाज़ दे रहे हैं। निश्चित तौर पर इसका फायदा मिलने वाला है। सबसे बड़ी बात, इस फिल्म के मेकर्स उन सभी गलतियों को सुधारा है जिसकी वजह से लोग नाराज थे। जितना संभव हो पाया है उन्होंने इसे वास्तविक दिखाने की कोशिश की है। यही वजह है कि कहा जा रहा है कि ट्रेलर अपनी गलतियां सुधार के मेकर्स ने अपने सारे पाप धो लिए हैं। इसकी भव्यता बड़े पर्दे अधिक दिखती है, खासकर थ्री में इसका इफेक्ट अलग ही नजर आने वाला है। Prabhas की मच अवांटेड फिल्म Adipurush का ट्रेलर रिलीज हो गया है। इसमें भगवान श्री राम के रोल में दिखेंगे। Kriti Sanon सीता के रोल में नजर आएंगी। मूवी के लुक, पोस्टर और टीजर की पहले से काफ़ी चर्चा है। ट्रेलर को सोशल मीडिया पर अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। ये फिल्म 16 जून को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। राम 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 की गूंज के साथ वो पल आ ही गया जिसका मूवी लवर्स को बेसब्री से इंतजार था। बाहुबली एक्टर Prabhas की मच अवांटेड फिल्म Adipurush का ट्रेलर रिलीज हो गया है। रामकथा पर आधारित डायरेक्टर Om Raut की ये बिग बजट मूवी 16 जून को रिलीज होगी। इसमें Prabhas राम, Kriti Sanon सीता और Sunny Singh लक्ष्मण और Saif Ali Khan रावण के रोल में दिखेंगे। ट्रेलर को सोशल मीडिया पर शानदार रिस्पांस मिल रहा है। ट्रेलर को देखने के बाद फैंस जय श्री राम जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं। Prabhas फैंस ने अभी से फिल्म को सुपर डुपर हिट बता दिया है। उनके मुताबिक ये फिल्म इंडिया की सबसे बड़ी हिट बनेगी। Prabhas को फैंस ने मेगा स्टार बताया है। यूजर्स का कहना है, फिल्म में Prabhas राम के कैरेक्टर को निभा नहीं रहे बल्कि जी रहे हैं। रामचरितमानस की चौपाई से शुरू होता है ट्रेलर, जहां हनुमान अपने राघव का गुणगान कर रहे हैं। वह अपने प्रभु श्री राम की कहानी बताते हैं। फिल्म में उस रघुनंदन की गाथा दिखाई जाएगी जो मानव से भगवान बन गए, जिनका जीवन मर्यादा का उत्साह था, जिसके धर्म ने अधर्म का अहंकार तोड़ा। ट्रेलर में सीता हरण की झलक दिखी है।
राम सीता के प्रेम, उनके वनवास के अलावा राम का लंका जाकर सीता को वापस लाने की कहानी दिखाई जाएगी। राम रावण युद्ध के कुछ सीन दिखे हैं, क्योंकि टीजर रिलीज के बाद रावण बने सैफ के लुक पर हंगामा हुआ था, इसलिए मेकर्स ने ट्रेलर में उनके लुक को सीक्रेट रखने की कोशिश की है। Adipurush पैन इंडिया फिल्म है, ये हिंदी के अलावा कई भाषाओं में रिलीज हो रही है। मूवी में वत्सल सेठ भी अहम रोल में दिखेंगे। हनुमान जी का रोल Devdatta Nage कर रहे हैं। ये पहली बार है जब Prabhas और कृति की जोड़ी बनी है। पर्दे पर उनकी फ्रेश पेयरिंग देखने को मिलेगी। दोनों साथ में अच्छे दिख रहे हैं, तभी मीडिया में उनके लिंक अप्स की भी खबरें हैं। और हालांकि Prabhas कृति दोनों ने अफेयर की खबरों को गलत बताया है। Adipurush का जब से motion poster सामने आया था तभी से फिल्म विवादों में थी। सबसे पहले फिल्म के पोस्टर पर हंगामा मचा, इसे कॉपी बताया गया। एनिमेशन स्टूडियो वानर सेना स्टूडियोज ने Adipurush की टीम पर उनके काम को चुराने का आरोप लगाया था। टीजर रिलीज होने के बाद मूवी में वीएफएक्स की घटिया क्वालिटी को लोगों ने आड़े हाथों में लिया। इंटरनेट पर ढेरों मेम्स वायरल हुए हैं लोगों की खराब प्रतिक्रिया के। Adipurush ट्रेलर में दिखाया गया है कि फिल्म की कहानी Ramayana पर बेस्ड है। भगवान राम का वनवास जाना, सीता से बिछड़ना, हनुमान जी का सीता की खोज करना और सबसे आखिर में लंकेश की झलक खौफनाक देखने को मिली है। अगर वीएफएक्स की बात करें तो काफ़ी बदलाव हुआ है। कई सीन्स ऐसे हैं कि आपको रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कुछ और चेंजेस किए गए हैं, जैसे सीता यानी Kriti Sanon की मांग में सिंदूर नजर आ रहा है। सबके कपड़े भी पहले से काफ़ी अलग हैं। ये बदलाव इसलिए हुए हैं क्योंकि इससे पहले जब टीजर फिल्म का टीजर आया था तब लोगों ने इसका वीएफएक्स घटिया क्वालिटी का लगा था। कई लोगों ने राम से लेकर सीता तक के कपड़ों पर भी आपत्ति जताई थी। अब सारे बदलाव करने के बाद फाइनली ट्रेलर जारी कर दिया गया है। Om Raut के डायरेक्शन में बनी Adipurush में Prabhas, Kriti Sanon, Saif Ali Khan, Sunny Singh और वत्सल सेठ ने अहम भूमिकाएं निभाई हैं। ये मूवी 16 जून 2023 को थिएटर्स में थ्री डी में वर्ल्ड वाइड रिलीज हो रही है। आप इसे हिंदी के अलावा Telugu, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषा में भी देख सकते हैं। Prabhas की इस फिल्म की अनाउंसमेंट साल 2020 के एक ऑफिशियल motion poster के जरिए हुई थी। इसका म्यूजिक Ajay–Atul ने तैयार किया है। फिल्म का बजट 700 करोड़ रुपए से ज़्यादा बताया जा रहा है, जो अब तक की सबसे महंगी Indian movie है। जब से मूवी बन रही थी तब से ही फैंस की बहुत सारी उम्मीदें जुड़ी हुई थी, लेकिन जब 2 अक्टूबर 2022 को Adipurush का टीजर आया तो सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया। इसके स्पेशल इफेक्ट को लेकर खूब आलोचना हुई। फिल्म पहले 11 अगस्त 2022 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा की वजह से इसे पोस्टपोन कर दिया गया था। इसके बाद विजुअल इफेक्ट पर फिर से काम करने के लिए इसकी रिलीज में इतनी देरी हो गई। Adipurush हाल ही में Prabhas की फिल्म Adipurush के टीजर के आने के बाद से शब्द बहुत चर्चा में है। कहीं Saif Ali Khan को रावण बनाए गए, कहीं हिंदू देवी देवताओं के पहनावे सहित कई बातों को लेकर फिल्म विवादों में फंसती नजर आ रही है।
दर्शक Saif Ali Khan को रावण का रोल करते देख निराश हैं। दर्शक कहीं रावण की दाढ़ी, कहीं रावण के हेयर स्टाइल तो कहीं रावण के विमान पुष्पक पुष्पक को लेकर जमकर इसकी निंदा कर रहे हैं। लगभग 500 करोड़ लागत की इस फिल्म में भारी वीएफएक्स का इस्तेमाल किया गया है, जो कि लोगों को आकर्षित नहीं कर पा रहा है। इतने भारी वीएफएक्स के इस्तेमाल को देख दर्शक इसे कोई कार्टून फिल्म बता रहे हैं। अब जब Adipurush शब्द इतना चर्चा में है तो आइए जानते हैं कि Adipurush के बारे में कि ये क्या होता है Adipurush. Adipurush दो शब्दों आदि और पुरुष से मिलकर बना है। आदि पुरुष मूल पुरुष को कहा जाता है। सबसे पहला पुरुष किसी वंश या साम्राज्य की पहली कड़ी को आदि पुरुष कहा जाता है, जिससे किसी वंश की शुरुआत होती है। इसका दूसरा अर्थ परमेश्वर से भी होता है, क्योंकि संपूर्ण सृष्टि को बनाने वाला ईश्वर ही है, जो सभी जीव उसी की संतानें हैं। चूँकि श्री राम भगवान विष्णु जी के अवतार थे, अतः फिल्म का टाइटल Adipurush रखने का कारण यह भी हो सकता है। अभी तक Ramayana में हम जिस श्री राम को सुनते या देखते आए हैं, उनको मर्यादा पुरुषोत्तम दिखाया गया है, जिसका मतलब होता है अपनी मर्यादा में रहने वाला और पुरुषों में सबसे उत्तम पुरुष। श्री राम को एक आदर्श पुरुष के रूप में देखा जाता है। पुरुषों में सबसे उत्तम पुरुष श्री राम जी को ही कहा गया है, लेकिन फिल्म में राम जी के योद्धा पक्ष को दर्शाया गया है। फिल्म के निर्देशक Om Raut का कहना है कि पूरी Ramayana को फिल्म में तीन घंटे में दर्शाना असंभव था, इसलिए सीता हरण से लेकर रावण वध तक का कांड ही इससे इसमें चित्रित किया गया है। फिल्म अगले साल 12 जनवरी को रिलीज होने वाली थी।
राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था, अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा। राम भक्त हनुमान के सामने जानकी द्वारा कहा गया संवाद ही Adipurush की कहानी का सेंट्रल थीम है। बचपन से हम Ramayana और रामलीलाओं में राघव द्वारा अन्याय पर न्याय की जीत वाली इस महान गाथा को देखते, सुनते और पढ़ते आए हैं। तानाजी के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार पा चुके Om Raut ने निसंदेह आज की जनरेशन के लिए इस महाकाव्य को भव्य स्केल पर बड़े पर्दे पर साकार किया है। मगर वो यह समझने में चूक गए कि दशकों से हम जिस Ramayana को देखने सुनने के आदी हैं, उसकी एक बहुत ही मजबूत छवि हमारे दिलों में बसती है। ऐसे में उस छवि के साथ एक्सपेरिमेंट में सावधानी बरतना जरूरी है। कहानी की शुरुआत महर्षि वाल्मीकि की Ramayana की तर्ज पर ही होती है, जहां राम सिया राम गीत के माध्यम से बैकड्रॉप में राम और सीता का विवाह कैकेयी द्वारा राजा दशरथ से तीन वचन की मांग, राम सीता लक्ष्मण का वनवास, छोटे भाई भरत द्वारा बड़े भाई की पादुकाएं ले जाना जैसे प्रसंग दर्शाए गए हैं। राघव यानी Prabhas अपनी पत्नी जानकी यानी Kriti Sanon और शेष यानी Sunny Singh के साथ पिता के दिए गए वचनों का पालन करने के लिए वनवास काट रहे हैं। उधर लंका में रावण की बहन अपनी कटी हुई नाक लेकर भाई लंकापति रावण यानी Saif Ali Khan के पास जाकर विलाप करती है। वह भाई को प्रतिशोध के लिए ब्रह्मांड की सर्वाधिक सुंदरी जानकी को अपहृत कर लाने को उकसाती है।
जंगल में जानकी को एक स्वर्ण मृग दिखाई देता है, जिसे पाने के लिए वह लालायित है। जानकी की इच्छा को पूरा करने के लिए राघव स्वर्ण मृग के पीछे दौड़ते हैं। इस बात से अनजान है कि वह महज रावण का एक छलावा है। शेष को अपने भाई राघव की मदद की गुहार सुनाई देती है। वह जानकी को लक्ष्मण रेखा पार न करने की हिदायत देकर राघव की सहायता के लिए निकल पड़ता है और इधर रावण भिक्षा लेने के बहाने साधु का वेश धारण करके सीता को हर ले जाता है। बस उसके बाद राघव द्वारा सुग्रीव और हनुमान की मदद से लंकेश का संहार ही कहानी का क्लाइमैक्स है। इसके बीच में जटायु रावण का युद्ध, सबरी के बेर, बाली सुग्रीव का मल्ल युद्ध, रामसेतु का बनना, हनुमान द्वारा संजीवनी बूटी का लाना, इंद्रजीत और मेघनाद वध जैसे प्रसंगों को भी समेटा गया है। Adipurush के फर्स्ट लुक को काफ़ी आलोचनाओं का सामना करना पड़ा था और उसके बाद उसमें काफ़ी बदलाव किए गए, मगर मूल चीज़ें जस की तस रह गई। इसमें कोई दो राय नहीं है कि वीएफएक्स के मामले में फिल्म एक विजुअल ट्रीट साबित होती है, मगर सीजीआई की खामियां रह गई। टू डी में वीएफएक्स और सीजीआई का काम प्रभावशाली नहीं है, जबकि थ्री डी में दमदार है। सबसे बड़ी दिक्कत आती है स्क्रीन प्ले और डायलॉग्स में। मनोज मुंतशिर के लिखे डायलॉग में जहां राघव और रावण के चरित्र समृद्ध हिंदी जैसे जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी प्यारी है बोलते नजर आते हैं, वहीं दूसरी ओर बजरंग यानी देवदत्त और इंद्रजीत यानी वत्सल सेठ तेरी बाप की जलेबी बुआ का बगीचा समझा है क्या जैसे संवाद बोलकर उपहास का पात्र बन जाते हैं। निर्देशक Om Raut ने इसे मॉडर्न लुक देने के लिए रावण की लंका को ग्रेइश कौशल लुक दिया है, जो रावण की सोने की चमचमाती लंका के विपरीत हैरी पॉटर या गेम ऑफ थ्रोन्स के किले की तरह दिखते हैं। फिल्म का तीन घंटे का रन टाइम तब और खलने लगता है जब सेकंड हाफ में कहानी सिर्फ वीएफएक्स से सजे राम रावण के युद्ध में सिमट कर रह जाती है। हालांकि इंटरवल से पहले कहानी विजुअल इफेक्ट के साथ अच्छी लगती है। डायरेक्टर ने अहिल्या मेघनाद वध जैसे Ramayana के कई प्रसंगों को छोड़ दिया है, बाली और सुग्रीव के वानरों का विशुद्ध रूप दिया है, तो रावण के लुक, कॉस्ट्यूम्स और उसके शस्त्रों को कुछ ज़्यादा ही मॉडर्नाइज कर दिया गया है। रावण को एक पिशाच जैसे जीव की सवारी करते दिखाया गया है। उसके अस्त्र शस्त्र गेम ऑफ थ्रोन्स की याद दिलाते हैं। संचित अंकित बलहारा का बैकग्राउंड स्कोर दमदार है, मगर Ajay–Atul के संगीत में गाने उतने कमाल के नहीं बन पाए हैं। हाँ, जय सिया राम, राजा राम और तू है शीतल धारा सुनने में अच्छे लगते हैं। एक्टिंग के मामले में Prabhas ने राघव को संयमित और मर्यादा पुरुषोत्तम राम के रूप में निभाया है। रावण के रूप में Saif Ali Khan खूब जचते हैं, मगर डिजिटल टेक्निक से उनकी कदकाठ को कुछ ज़्यादा ही विशालकाय दिखाया गया है। जानकी के रूप में Kriti Sanon परफेक्ट रही हैं। खूबसूरत लगने के साथ साथ उन्होंने दमदार अभिनय किया है, मगर उन्हें उतना स्क्रीन स्पेस नहीं मिल पाया है। लक्ष्मण के रूप में Sunny Singh में वो तेजी नजर नहीं आती, जिसके लिए लक्ष्मण पहचाने जाते हैं। बजरंग के रूप में देवदत्त ने अपनी चरित्र के साथ न्याय किया है। इंद्रजीत की भूमिका में वत्सल सेठ को अच्छा खासा स्क्रीन स्पेस मिला है, जिसे उन्होंने खूबसूरती से निभाया है। मंदोदरी के किरदार में सोनल चौहान महज दो सीन में नजर आती हैं।
कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग भी तेरे बाप की तो जलेगी भी तेरे बाप की। ये वो डायलॉग हैं जो हनुमान रावण पुत्र मेघनाथ से कहते हैं। वही एक जगह हनुमान लंका लगाने की बात कहते हैं। जब हनुमान अशोक वाटिका पहुँचते हैं तो धाकड़ासुर उनसे कहता है कि क्या यह तेरी बुआ का बगीचा है, तो अपनी जान से हाथ धोएगा। जवाब में हनुमान जी कहते हैं और मैं धकड़ा के धोऊंगा। अब हनुमान जी ऐसे डायलॉग बोलेंगे तो हाल में सीटियाँ उस वक्त ज़रूर बज जाएं, मगर धीरे धीरे आपको एहसास होगा कि आप जो उम्मीद लेकर आए थे वो उम्मीद पूरी नहीं होगी। फिल्म के डायलॉग मनोज मुंतशिर ने लिखे हैं और वो इस मेस के लिए जिम्मेदार हैं। फिल्म में दिखाया गया है कि राघव अपनी पत्नी जानकी और भाई शेष के साथ जंगल में वनवास काट रहे हैं। शूर्पणखा की नाक में शेष ने बाण चला दिया है। राम शूर्पणखा के आगे हाथ जोड़ते हैं और शूर्पणखा लंकेश को जानकी की खूबसूरती के बारे में बताती है। जानकी का अपहरण, सबरी के बेर, राघव बजरंग का मिलन, समुद्र सेतु से होते हुए फिल्म अपने आखिरी चरण युद्ध तक पहुंचती है। अब इन सीक्वेंस में बहुत सारी दिक्कतें हैं, लेकिन पहले कुछ अच्छाइयों की बात करते हैं। फर्स्ट हाफ में कई ऐसे सीन हैं जो गूंज बम्स देते हैं, जैसे राम और हनुमान का मिलन, राम सिया राम गाना और रावण का शिव जी के लिए गाया गया गाना। यह कुछ सीन आपके रोंगटे खड़े करने में कामयाब होते हैं, मगर फिल्म में इतनी दिक्कतें हैं कि आप चाह कर भी फिल्म से खुद को अटैच नहीं कर पाएंगे। पहली बात तो फिल्म में प्रचलित नाम ना इस्तेमाल करते उसके दूसरे नामों का इस्तेमाल किया गया है। लक्ष्मण को शेष कहने का क्या औचित्य था। वही राम सीता में जो बात है वो राघव और जानकी के साथ नहीं आती। मेघनाथ को इंद्रजीत, रावण को लंकेश कहकर ही हर जगह संबोधित किया गया है। जटायु एक गिद्ध था, मगर इस फिल्म में बाज दिखाया गया है। Prabhas को देखकर श्री राम की फीलिंग कम आती है, उन्हें देखकर बाहुबली की याद ज़्यादा आती है। फिल्म के राक्षस किसी गेम के विलन लगते हैं। रावण, मेघनाथ, विभीषण का लुक देखकर भी हैरानी होती है। शूर्पणखा जब मंदिरा पीते हुए मंदोदरी से बात करती हैं तब ऐसा लगता है कि काकलेट पार्टी की दो महिलाएं बात कर रही हैं। इतना ही नहीं, रावण की हाई फाई लंका में लिफ्ट भी है। फिल्म में ऐसे भी सीन हैं जो ना वाल्मीकि के Ramayana में हैं और ना तुलसीदास के रामचरितमानस में। लक्ष्मण जब मूर्छित होते हैं तो हम सभी को पता है कि वैद्य सुषेण को बुलाया जाता है, मगर इस फिल्म में संजीवनी के बारे में न सिर्फ विभीषण की पत्नी बताती है बल्कि इलाज भी वही करती है। Ramayana के एक एक सीन से लोगों की भावनाएं जुड़ी हैं जिन्हें आहत करने की ज़रूरत नहीं थी। युद्ध का सीक्वेंस बहुत बोरिंग है। लंबे लंबे सिर्फ वीएफएक्स के सीक्वेंस चल रहे हैं जहां कोई डायलॉग नहीं है। ऐसा लगता है कि किसी वीडियो गेम में हीरो और विलन की लड़ाई चल रही है। पूरी फिल्म किसी एनिमेशन फिल्म जैसी लगती है जिसमें वीएफएक्स की क्वालिटी भी खराब है। हनुमान जी का राम को पीठ पर बिठाकर उड़ान, रावण का वध, मेघनाथ और कुंभकर्ण का वध, ये सारे सीक्वेंस आपको सिर्फ और सिर्फ निराश करेंगे। अगर आप बच्चों को हिंदू महाकाव्य के बारे में जानकारी देना चाहते हैं तो उन्हें Adipurush दिखाने की ज़रूरत नहीं है। इसे आप एक फिल्म के तौर पर भले देख लें, मगर Ramayana वाली श्रद्धा के साथ ना देखें। इतने बड़े बजट में बनी ये फिल्म निराशाजनक है। बहुत कठिन होता है कठिन समय में भी सहज रहना।
सरल बने रहना उससे भी दुष्कर है, विशेषकर तब जब पिता राजा रहा हो, भाई हर बात मानने को तैयार रहता हो और पत्नी का सुख इसी में हो कि वह वहीं रहे जहाँ पति की छाया रहे। रामकथा मनुष्य को सहज होना सिखाती है। ये यह भी सिखाती है कि तमाम धन संपत्ति, सुख, ऐश्वर्य आदि पाकर भी सरल बने रहना हो तो इसकी कुंजी कहाँ है? कुंजी है समदृशी इच्छा कछु नाही, हरष शोक भय नहीं मन माही। लेकिन सिनेमा को अब सरलता की मुंडेर भी हासिल नहीं है। वह इसी मुंडेर पर बैठा कौवा बन चुका है, जिसे दादी बचपन में इस आस से दिन भर उड़ाया करती थी कि शायद उसका कांव कांव करना किसी आने वाले की सूचना ही हो। निर्देशक Om Raut की नई फिल्म Adipurush भी मुंडेर से आने वाली एक ऐसी ही आवाज़ है, जो राम, सीता, लक्ष्मण, हनुमान और रावण की कहानी नहीं है। ये कहानी उन्होंने राघव, जानकी, शेष, बजरंग और लंकेश की बुनी है। इंटरवल तक ही फिल्म सुंदरकांड पार कर जाती है और उसके बाद का लंका कांड अपने आप में किसी कांड से कम नहीं है। सिनेमाई छूट के सहारे पौराणिक कथाएँ कहने का इतिहास भारत में भले ही सिनेमा जितना ही पुराना है। पहली रामकथा जब पर्दे पर उतारी तो राम और सीता दोनों के किरदार एक ही कलाकार ने निभाए। राम की सौम्यता की झलक वहीं से निकली। Telugu में बनी रामकथा में राम मूंछों के साथ नजर आए और अब Telugu के तथाकथित सुपर हीरो सितारे Prabhas जब अपनी नई फिल्म के साथ सिनेमाघरों तक पहुँचे हैं तो वह मूंछों वाले राम ही बने हैं। राम को जिस दिन राजा बनना था उसका मुहूर्त नक्षत्रों की गणनाएँ करके ही निकाला गया। गुरु वशिष्ठ जैसे ज्ञानी ने मुहूर्त निकाला, लेकिन वही मुहूर्त राजा दशरथ के मरण और राम के वनवास का कारण बना। राम कथा ऐसी ही छोटी छोटी अनुभूतियों की कहानी है। ये अनुभूतियाँ कभी केवट प्रसंग में दिखती हैं, कभी सबरी के झूठे बेर में, तो कभी राम और हनुमान के मिलन में। दुश्मन सेना में आकर मरणासन्न की चिकित्सा करने वाले सुषेण वैद्य का प्रसंग विस्तार में देखें तो बड़े सामाजिक प्रभाव वाला है, लेकिन जिस सामाजिक समरसता का पाठ राम ने पढ़ाया वह यहाँ उसके पराक्रमी प्रचार के प्रपंच में खो गए हैं। फिल्म Adipurush में राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बसते हैं, लेकिन मर्यादा मुझे प्राणों से भी प्यारी है। ये तो बस एक लाइन का प्रसंग है राम को मर्यादा पुरुषोत्तम सिद्ध करने का, जहाँ वह रावण से युद्ध करने के लिए अयोध्या की सेना नहीं चाहते हैं। लेकिन राम कथा के ऐसे ढेरों प्रसंग हैं जो त्रेता युग में पुरुषोत्तम को Adipurush बताए जाने का फिल्म बनाने वालों का दावा मजबूत करने में उनकी मदद कर सकते थे। छोटा भाई जब हमेशा भाभी माँ की सेवा और रक्षा में ही तत्पर रहता है तो ऐसे में बड़ा भाई अपनी पत्नी के साथ रोमानी होने का समय भी निकाल पाएगा, सोचना मुश्किल है। लेकिन फिल्म T-Series की है तो अरिजीत सिंह का गाना होना ही है, और गाना होना है तो फिर कबीर सिंह हो या राघव, फिल्म बनाने वालों का क्या फर्क पड़ता है। संगीत और इसके गीतों के साथ ही इसके संवाद भी फिल्म Adipurush की बड़ी विफलता है। इस तरह की कथाओं के लेखन में जो सहजता और सरलता विचारों को चाहिए वह इसके संवादों में है नहीं। हालाँकि संवाद लिखने वाले मनोज मुंतशिर अब शुक्ला भी हो चुके हैं, लेकिन रामकथा की मानवता का ध्यान रखने में वह चूक गए हैं। फिल्म देखने के बाद ये भी समझ आता है कि फिल्म के टीजर को लेकर मचे हो हल्ले के बाद Om Raut ने इसमें कोई खास फेरबदल नहीं किया है। टीजर में दिखे सारे ग्राफिक्स, सारे स्पेशल इफेक्ट और सारे किरदार हूबहू यहाँ उपस्थित हैं। इस चक्कर में फिल्म भी ज़रूरत से ज़्यादा कहीं लंबी हो गई है। Prabhas, Kriti Sanon और Sunny Singh starrer film Adipurush की तुलना इसके पहले हिंदी में रिलीज हो चुकी राम कथाओं, खासकर रामानंद सागर के धारावाहिक Ramayana से जरूर होगी। और जब ये तुलना होगी तो सबसे पहली खामी जो इस फिल्म की लोगों को दिखेगी वह है फिल्म में जानकी बनी कृति सेनन। उनके चेहरे पर जो भी कृत्रिम प्रयोग हो चुके हैं, उन्होंने उनके चेहरे की सौम्यता हर ली है। होंठ और नाक उनके तीखे बनाए गए हैं और मिथिला की राजकुमारी के जिस सौंदर्य को देख राम पुष्प वाटिका में मोहित हुए, उसकी छटा तक कृति सेनन की सुंदरता में नजर नहीं आती। यही हाल Prabhas का है। हिंदी में शरद केलकर की आवाज़ पर रिजर्व लगाकर वह राम जैसा आभास तो गए, पर उनके शरीर सौंठों में ना राम जैसा ओज है और ना राम जैसा तेज और ना ही राम जैसा प्रताप। वह पूरी फिल्म में बाहुबली की तीसरी संस्करण ही ज़्यादा नजर आए हैं।
मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु दशरथ अजर बिहारी, राम सिया राम सिया राम जय जय राम। Ramayana की इस चौपाई के साथ अपने मंगल की कामना करते हुए फिल्म Adipurush के मेकर्स ने इसका बेहतरीन ट्रेलर रिलीज कर दिया है। फिल्म के टीजर और फर्स्ट लुक पोस्टर में जो गलतियां की गई थी उन सभी को सुधारते हुए भव्य सिनेमा की एक शानदार झलक दिखाई गई है। इसके साथ ही पहले कभी नहीं देखे गए वीएफएक्स और स्पेशल विजुअल इफेक्ट के जरिए भारतीय सभ्यता के इतिहास की सबसे महान गाथा Ramayana को सिनेमाई सादर श्रद्धांजलि दी गई है। हर किरदार को नए सिरे से बहुत बारीकी से गढ़ा गया है, जो कि धार्मिक भावनाओं के अनुकूल लगता है। फिल्म Adipurush के तीन मिनट उन्नीस सेकंड का ट्रेलर भगवान हनुमान की आवाज़ के साथ शुरू होता है। इस किरदार को मराठी अभिनेता Devdatta Nage ने किया है। हनुमान जी एक गुफा में बैठकर ध्यान करते हुए हमें भगवान राम से परिचित कराते हैं। एक इंसान से भगवान बनने की कहानी कहते हैं। वो बाहुबली प्रेम Prabhas के किरदार से परिचित कराते हुए कहते हैं, एक कहानी है मेरे प्रभु श्री राम की, उनकी जो मानव से भगवान बन गए, जिनका जीवन था मर्यादा का उत्सव, राम था राघव, जिनके धर्म ने तोड़ दिया अधर्म का अहंकार, गाथा उस रघुनंदन की। युग युगांतर से जीवित और जागृत यह कहानी है Ramayana की। इस दौरान श्री राम, सीता जी, लक्ष्मण के किरदारों की झलक दिखाई जाती है। फिल्म में अभिनेत्री कृति सेनन ने सीता जी और अभिनेता Sunny Singh निज्जर ने लक्ष्मण का किरदार किया है। इसके बाद रावण का किरदार कर रहे अभिनेता Saif Ali Khan की आवाज़ गूंजती है। वो कहते हैं, भिक्षा भिक्षा देही भिक्षा। यह Ramayana का सबसे अहम सीन है, जब रावण सीता हरण यानी किडनैप करता है, इसके लिए मायावी हिरण का सहारा लेता है। यही घटना Ramayana में राम और रावण के बीच युद्ध का आधार है। यहाँ रावण बने Saif Ali Khan की झलक दिखाई जाती है। उनके किरदार में बहुत सुधार किया गया है, वरना टीजर में हॉलीवुड के किसी विलन की तरह उनको दिखाया गया था। लंबे बाल और दाढ़ी के साथ माथे पर लाल टीका लगाए साधु के वेश में वो सम्मोहित करते हैं।
इसके बाद सीता हरण और रावण जटायु युद्ध की एक छोटी सी झलक दिखाई जाती है। अशोक वाटिका में निराश बैठी सीता जी की झलक भावुक करने वाली है। ट्रेलर के अगले फ्रेम में श्री राम और सीता जी के बीच के अद्भुत प्रेम को दिखाया गया है। अभी तक Ramayana पर जितने भी सीरियल या फिल्में बनी हैं, उनमें प्रेम पक्ष पर कभी इतने विस्तार से प्रकाश नहीं डाला गया है। Om Raut ने इस पक्ष को शामिल करके साहस का काम किया है, क्योंकि श्री राम को तो लोग मर्यादा पुरुषोत्तम मानते हैं। सीता हरण के बाद प्रभु श्री राम परेशान हैं। उनको पता चल चुका है कि रावण ने ही ये दुस्साहस किया है। उनके साथ अपनी सेना भेजने और युद्ध करने के लिए कई राज्यों के राजा ऑफर करते हैं, लेकिन वे इसे मर्यादा के विरुद्ध मानते हैं। लक्ष्मण कहते हैं कि क्या उनको मर्यादा उनकी भाभी माँ के प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है। इस पर श्री राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है। इसके बाद भगवान श्री राम के नाम का जय घोष होता है। तेरे ही भरोसे हैं हम, तेरे ही सहारे, दुविधा की घड़ी में मन तुझको ही पुकारे। तेरे ही बल से है बल हमारा, तू ही करेगा मंगल हमारा। मंत्रों से बढ़कर तेरा नाम, जय श्री राम जय श्री राम राजा राम, जय श्री राम राजा राम। सबरी और राम के मिलन के अद्भुत क्षण को भी ट्रेलर में शामिल किया गया है। Ramayana में इस मिलन के जरिए सामाजिक समानता का संदेश दिया गया था। फिल्म में भी श्री राम सबरी से कहते हैं, हम जन्म से नहीं कर्म से छोटे या बड़े होते हैं। फिल्म के ट्रेलर के अगले फ्रेम में युद्ध की तैयारियों के सीन दिखाए जाते हैं। पहले सीन में हनुमान जी की शक्ति से परिचय कराया जाता है। उनको संजीवनी के लिए पर्वत उठाए उड़ते हुए दिखाया जाता है। इसके बाद जंगल के जानवरों से बनी सेना दिखाई जाती है। इसमें बंदर और भालू शामिल हैं। अंगद को श्री राम के दूत के रूप में श्रीलंका जाते दिखाया जाता है। वो माता सीता से मिलते हैं, जहां वो कहती हैं, राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था, अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा। अंगद को लंका दहन करते हुए भी दिखाया गया है। गाड़ दो अहंकार की छाती में विजय भगवा ध्वज। श्री राम के इस उद्देश्य के साथ युद्ध का बिगुल बज जाता है। राम की सेना लंका पर चढ़ाई कर देती है। बुराई पर अच्छाई की जीत के लिए हुई इस लड़ाई को श्री राम और उनकी सेना ने लड़ा था। उसका जो भी संदेश था उसे फिल्म में पूरी तरह दिखाने की कोशिश की गई है। इसके लिए वीएफएक्स और स्पेशल विजुअल इफेक्ट्स का बेहतरीन इस्तेमाल किया गया है। Om Raut और उनकी टीम ने इस मामले में एक नई लकीर खींची है। ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा, भगवान राम की विभिन्न भावनाओं को चित्रित करने के लिए प्रयुक्त भाषा और शब्दों का चयन सावधानी से किया गया है। जब वह क्रोधित होते हैं, विनम्र होते हैं, प्यार करते हैं, तो हर संवाद उनके व्यक्तित्व का एक अलग पक्ष दिखाता है। इसमें क्षमा से लेकर प्रतिशोध तक की असंख्य भावनाएं छिपी होती हैं। इसमें कई विस्मयकारी दृश्य और क्षण हैं। फिल्म में Prabhas, शरद केलकर और मनोज मुंतशिर की तिकड़ी का कमाल साफ नजर आ रहा है। मनोज के लिखे शब्द, शरद की आवाज़ और Prabhas का ओरा इसे भव्य बना रहा है।
बाहुबली के बाद दूसरी बार शरद पैन इंडिया सुपरस्टार Prabhas के लिए अपनी आवाज़ दे रहे हैं। निश्चित तौर पर इसका फायदा मिलने वाला है। सबसे बड़ी बात, इस फिल्म के मेकर्स उन सभी गलतियों को सुधारा है जिसकी वजह से लोग नाराज थे। जितना संभव हो पाया है उन्होंने इसे वास्तविक दिखाने की कोशिश की है। यही वजह है कि कहा जा रहा है कि ट्रेलर अपनी गलतियां सुधार के मेकर्स ने अपने सारे पाप धो लिए हैं। इसकी भव्यता बड़े पर्दे अधिक दिखती है, खासकर थ्री में इसका इफेक्ट अलग ही नजर आने वाला है। Prabhas की मच अवांटेड फिल्म Adipurush का ट्रेलर रिलीज हो गया है। इसमें भगवान श्री राम के रोल में दिखेंगे। Kriti Sanon सीता के रोल में नजर आएंगी। मूवी के लुक, पोस्टर और टीजर की पहले से काफ़ी चर्चा है। ट्रेलर को सोशल मीडिया पर अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। ये फिल्म 16 जून को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। राम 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 की गूंज के साथ वो पल आ ही गया जिसका मूवी लवर्स को बेसब्री से इंतजार था। बाहुबली एक्टर Prabhas की मच अवांटेड फिल्म Adipurush का ट्रेलर रिलीज हो गया है। रामकथा पर आधारित डायरेक्टर Om Raut की ये बिग बजट मूवी 16 जून को रिलीज होगी। इसमें Prabhas राम, Kriti Sanon सीता और Sunny Singh लक्ष्मण और Saif Ali Khan रावण के रोल में दिखेंगे। ट्रेलर को सोशल मीडिया पर शानदार रिस्पांस मिल रहा है। ट्रेलर को देखने के बाद फैंस जय श्री राम जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं। Prabhas फैंस ने अभी से फिल्म को सुपर डुपर हिट बता दिया है। उनके मुताबिक ये फिल्म इंडिया की सबसे बड़ी हिट बनेगी। Prabhas को फैंस ने मेगा स्टार बताया है। यूजर्स का कहना है फिल्म में Prabhas राम के कैरेक्टर को निभा नहीं रहे बल्कि जी रहे हैं। रामचरितमानस की चौपाई से शुरू होता है ट्रेलर, जहां हनुमान अपने राघव का गुणगान कर रहे हैं। वह अपने प्रभु श्री राम की कहानी बताते हैं। फिल्म में उस रघुनंदन की गाथा दिखाई जाएगी जो मानव से भगवान बन गए, जिनका जीवन मर्यादा का उत्साह था, जिसके धर्म ने अधर्म का अहंकार तोड़ा। ट्रेलर में सीता हरण की झलक दिखी है। राम सीता के प्रेम, उनके वनवास के अलावा राम का लंका जाकर सीता को वापस लाने की कहानी दिखाई जाएगी। राम रावण युद्ध के कुछ सीन दिखे हैं, क्योंकि टीजर रिलीज के बाद रावण बने सैफ के लुक पर हंगामा हुआ था, इसलिए मेकर्स ने ट्रेलर में उनके लुक को सीक्रेट रखने की कोशिश की है। Adipurush पैन इंडिया फिल्म है। ये हिंदी के अलावा कई भाषाओं में रिलीज हो रही है। मूवी में वत्सल सेठ भी अहम रोल में दिखेंगे। हनुमान जी का रोल Devdatta Nage कर रहे हैं। ये पहली बार है जब Prabhas और कृति की जोड़ी बनी है। पर्दे पर उनकी फ्रेश पेयरिंग देखने को मिलेगी। दोनों साथ में अच्छे दिख रहे हैं, तभी मीडिया में उनके लिंक अप्स की भी खबरें हैं। और हालांकि Prabhas कृति दोनों ने अफेयर की खबरों को गलत बताया है। Adipurush का जब से motion poster सामने आया था तभी से फिल्म विवादों में थी। सबसे पहले फिल्म के पोस्टर पर हंगामा मचा, इसे कॉपी बताया गया। एनिमेशन स्टूडियो वानर सेना स्टूडियोज ने Adipurush की टीम पर उनके काम को चुराने का आरोप लगाया था। टीजर रिलीज होने के बाद मूवी में वीएफएक्स की घटिया क्वालिटी को लोगों ने आड़े हाथों में लिया। इंटरनेट पर ढेरों मेम्स वायरल हुए हैं लोगों की खराब प्रतिक्रिया के। Adipurush ट्रेलर में दिखाया गया है कि फिल्म की कहानी Ramayana पर बेस्ड है। भगवान राम का वनवास जाना, सीता से बिछड़ना, हनुमान जी का सीता की खोज करना और सबसे आखिर में लंकेश की झलक खौफनाक देखने को मिली है। अगर वीएफएक्स की बात करें तो काफ़ी बदलाव हुआ है। कई सीन्स ऐसे हैं कि आपको रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कुछ और चेंजेस किए गए हैं, जैसे सीता यानी Kriti Sanon की मांग में सिंदूर नजर आ रहा है। सबके कपड़े भी पहले से काफ़ी अलग हैं। ये बदलाव इसलिए हुए हैं क्योंकि इससे पहले जब टीजर फिल्म का टीजर आया था तब लोगों ने इसका वीएफएक्स घटिया क्वालिटी का लगा था। कई लोगों ने राम से लेकर सीता तक के कपड़ों पर भी आपत्ति जताई थी। अब सारे बदलाव करने के बाद फाइनली ट्रेलर जारी कर दिया गया है। Om Raut के डायरेक्शन में बनी Adipurush में Prabhas, Kriti Sanon, Saif Ali Khan, Sunny Singh और वत्सल सेठ ने अहम भूमिकाएं निभाई हैं। ये Movie 16 जून 2023 को थिएटर्स में थ्री डी में वर्ल्ड वाइड रिलीज हो रही है। आप इसे हिंदी के अलावा Telugu, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषा में भी देख सकते हैं। Prabhas की इस फिल्म की अनाउंसमेंट साल 2020 के एक ऑफिशियल motion poster के जरिए हुई थी। इसका म्यूजिक Ajay–Atul ने तैयार किया है। फिल्म का बजट 700 करोड़ रुपए से ज़्यादा बताया जा रहा है, जो अब तक की सबसे महंगी Indian Movie है। जब से Movie बन रही थी तब से ही फैंस की बहुत सारी उम्मीदें जुड़ी हुई थी, लेकिन जब 2 अक्टूबर 2022 को Adipurush का टीजर आया तो सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया। इसके स्पेशल इफेक्ट को लेकर खूब आलोचना हुई। फिल्म पहले 11 अगस्त 2022 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा की वजह से इसे पोस्टपोन कर दिया गया था। इसके बाद विजुअल इफेक्ट पर फिर से काम करने के लिए इसकी रिलीज में इतनी देरी हो गई। Adipurush हाल ही में Prabhas की फिल्म Adipurush के टीजर के आने के बाद से शब्द बहुत चर्चा में है। कहीं Saif Ali Khan को रावण बनाए गए, कहीं हिंदू देवी देवताओं के पहनावे सहित कई बातों को लेकर फिल्म विवादों में फंसती नजर आ रही है। दर्शक Saif Ali Khan को रावण का रोल करते देख निराश हैं। दर्शक कहीं रावण की दाढ़ी, कहीं रावण के हेयर स्टाइल तो कहीं रावण के विमान पुष्पक पुष्पक को लेकर जमकर इसकी निंदा कर रहे हैं। लगभग 500 करोड़ लागत की इस फिल्म में भारी वीएफएक्स का इस्तेमाल किया गया है, जो कि लोगों को आकर्षित नहीं कर पा रहा है। इतने भारी वीएफएक्स के इस्तेमाल को देख दर्शक इसे कोई कार्टून फिल्म बता रहे हैं। अब जब Adipurush शब्द इतना चर्चा में है तो आइए जानते हैं कि Adipurush के बारे में कि ये क्या होता है। Adipurush Adipurush दो शब्दों आदि और पुरुष से मिलकर बना है। आदि पुरुष मूल पुरुष को कहा जाता है। सबसे पहला पुरुष किसी वंश या साम्राज्य की पहली कड़ी को आदि पुरुष कहा जाता है, जिससे किसी वंश की शुरुआत होती है। इसका दूसरा अर्थ परमेश्वर से भी होता है, क्योंकि संपूर्ण सृष्टि को बनाने वाला ईश्वर ही है, जो सभी जीव उसी की संतानें हैं। चूँकि श्री राम भगवान विष्णु जी के अवतार थे, अतः फिल्म का टाइटल Adipurush रखने का कारण यह भी हो सकता है।
अभी तक Ramayana में हम जिस श्री राम को सुनते या देखते आए हैं, उनको मर्यादा पुरुषोत्तम दिखाया गया है, जिसका मतलब होता है अपनी मर्यादा में रहने वाला और पुरुषों में सबसे उत्तम पुरुष। श्री राम को एक आदर्श पुरुष के रूप में देखा जाता है। पुरुषों में सबसे उत्तम पुरुष श्री राम जी को ही कहा गया है, लेकिन फिल्म में राम जी के योद्धा पक्ष को दर्शाया गया है। फिल्म के निर्देशक Om Raut का कहना है कि पूरी Ramayana को फिल्म में तीन घंटे में दर्शाना असंभव था, इसलिए सीता हरण से लेकर रावण वध तक का कांड ही इससे इसमें चित्रित किया गया है। फिल्म अगले साल 12 जनवरी को रिलीज होने वाली थी।
राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था, अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा। राम भक्त हनुमान के सामने जानकी द्वारा कहा गया संवाद ही Adipurush की कहानी का सेंट्रल थीम है। बचपन से हम Ramayana और रामलीलाओं में राघव द्वारा अन्याय पर न्याय की जीत वाली इस महान गाथा को देखते, सुनते और पढ़ते आए हैं। तानाजी के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार पा चुके Om Raut ने निसंदेह आज की जनरेशन के लिए इस महाकाव्य को भव्य स्केल पर बड़े पर्दे पर साकार किया है। मगर वो यह समझने में चूक गए कि दशकों से हम जिस Ramayana को देखने सुनने के आदी हैं, उसकी एक बहुत ही मजबूत छवि हमारे दिलों में बसती है। ऐसे में उस छवि के साथ एक्सपेरिमेंट में सावधानी बरतना जरूरी है। कहानी की शुरुआत महर्षि वाल्मीकि की Ramayana की तर्ज पर ही होती है, जहां राम सिया राम गीत के माध्यम से बैकड्रॉप में राम और सीता का विवाह कैकेयी द्वारा राजा दशरथ से तीन वचन की मांग, राम सीता लक्ष्मण का वनवास, छोटे भाई भरत द्वारा बड़े भाई की पादुकाएं ले जाना जैसे प्रसंग दर्शाए गए हैं। राघव यानी Prabhas अपनी पत्नी जानकी यानी Kriti Sanon और शेष यानी Sunny Singh के साथ पिता के दिए गए वचनों का पालन करने के लिए वनवास काट रहे हैं। उधर लंका में रावण की बहन अपनी कटी हुई नाक लेकर भाई लंकापति रावण यानी Saif Ali Khan के पास जाकर विलाप करती है। वह भाई को प्रतिशोध के लिए ब्रह्मांड की सर्वाधिक सुंदरी जानकी को अपहृत कर लाने को उकसाती है। जंगल में जानकी को एक स्वर्ण मृग दिखाई देता है, जिसे पाने के लिए वह लालायित है। जानकी की इच्छा को पूरा करने के लिए राघव स्वर्ण मृग के पीछे दौड़ते हैं, इस बात से अनजान है कि वह महज रावण का एक छलावा है। शेष को अपने भाई राघव की मदद की गुहार सुनाई देती है। वह जानकी को लक्ष्मण रेखा पार न करने की हिदायत देकर राघव की सहायता के लिए निकल पड़ता है। और इधर रावण भिक्षा लेने के बहाने साधु का वेश धारण करके सीता को हर ले जाता है। बस उसके बाद राघव द्वारा सुग्रीव और हनुमान की मदद से लंकेश का संहार ही कहानी का क्लाइमैक्स है। इसके बीच में जटायु रावण का युद्ध, सबरी के बेर, बाली सुग्रीव का मल्ल युद्ध, रामसेतु का बनना, हनुमान द्वारा संजीवनी बूटी का लाना, इंद्रजीत और मेघनाद वध जैसे प्रसंगों को भी समेटा गया है। Adipurush के फर्स्ट लुक को काफ़ी आलोचनाओं का सामना करना पड़ा था।
और उसके बाद उसमें काफ़ी बदलाव किए गए, मगर मूल चीज़ें जस की तस रह गई। इसमें कोई दो राय नहीं है कि वीएफएक्स के मामले में फिल्म एक विजुअल ट्रीट साबित होती है, मगर सीजीआई की खामियां रह गई। टू डी में वीएफएक्स और सीजीआई का काम प्रभावशाली नहीं है, जबकि थ्री डी में दमदार है। सबसे बड़ी दिक्कत आती है स्क्रीन प्ले और डायलॉग्स में। मनोज मुंतशिर के लिखे डायलॉग में जहां राघव और रावण के चरित्र समृद्ध हिंदी जैसे जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी प्यारी है बोलते नजर आते हैं, वहीं दूसरी ओर बजरंग यानी देवदत्त और इंद्रजीत यानी वत्सल सेठ तेरी बाप की जलेबी बुआ का बगीचा समझा है क्या जैसे संवाद बोलकर उपहास का पात्र बन जाते हैं। निर्देशक Om Raut ने इसे मॉडर्न लुक देने के लिए रावण की लंका को ग्रेइश कौशल लुक दिया है, जो रावण की सोने की चमचमाती लंका के विपरीत हैरी पॉटर या गेम ऑफ थ्रोन्स के किले की तरह दिखते हैं। फिल्म का तीन घंटे का रन टाइम तब और खलने लगता है जब सेकंड हाफ में कहानी सिर्फ वीएफएक्स से सजे राम रावण के युद्ध में सिमट कर रह जाती है। हालांकि इंटरवल से पहले कहानी विजुअल इफेक्ट के साथ अच्छी लगती है। डायरेक्टर ने अहिल्या मेघनाद वध जैसे Ramayana के कई प्रसंगों को छोड़ दिया है, बाली और सुग्रीव के वानरों का विशुद्ध रूप दिया है, तो रावण के लुक, कॉस्ट्यूम्स और उसके शस्त्रों को कुछ ज़्यादा ही मॉडर्नाइज कर दिया गया है। रावण को एक पिशाच जैसे जीव की सवारी करते दिखाया गया है, उसके अस्त्र शस्त्र गेम ऑफ थ्रोन्स की याद दिलाते हैं। संचित अंकित बलहारा का बैकग्राउंड स्कोर दमदार है, मगर Ajay–Atul के संगीत में गाने उतने कमाल के नहीं बन पाए हैं। हाँ, जय सिया राम, राजा राम और तू है शीतल धारा सुनने में अच्छे लगते हैं। एक्टिंग के मामले में Prabhas ने राघव को संयमित और मर्यादा पुरुषोत्तम राम के रूप में निभाया है। रावण के रूप में Saif Ali Khan खूब जचते हैं, मगर डिजिटल टेक्निक से उनकी कदकाठ को कुछ ज़्यादा ही विशालकाय दिखाया गया है। जानकी के रूप में Kriti Sanon परफेक्ट रही हैं। खूबसूरत लगने के साथ साथ उन्होंने दमदार अभिनय किया है, मगर उन्हें उतना स्क्रीन स्पेस नहीं मिल पाया है। लक्ष्मण के रूप में Sunny Singh में वो तेजी नज़र नहीं आती, जिसके लिए लक्ष्मण पहचाने जाते हैं। बजरंग के रूप में Devdatta ने अपनी चरित्र के साथ न्याय किया है। इंद्रजीत की भूमिका में वत्सल सेठ को अच्छा खासा स्क्रीन स्पेस मिला है, जिसे उन्होंने खूबसूरती से निभाया है। मंदोदरी के किरदार में सोनल चौहान महज दो सीन में नजर आती हैं। कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग भी तेरे बाप की, तो जलेगी भी तेरे बाप की। ये वो डायलॉग हैं जो हनुमान रावण पुत्र मेघनाथ से कहते हैं। वही एक जगह हनुमान लंका लगाने की बात कहते हैं। जब हनुमान अशोक वाटिका पहुंचते हैं तो धाकड़ासुर उनसे कहता है कि क्या यह तेरी बुआ का बगीचा है, तू अपनी जान से हाथ धोएगा। जवाब में हनुमान जी कहते हैं और मैं धकड़ा के धोऊंगा। अब हनुमान जी ऐसे डायलॉग बोलेंगे तो हाल में सीटियाँ उस वक्त ज़रूर बज जाएं, मगर धीरे धीरे आपको एहसास होगा कि आप जो उम्मीद लेकर आए थे वो उम्मीद पूरी नहीं होगी। फिल्म के डायलॉग मनोज मुंतशिर ने लिखे हैं और वो इस मेस के लिए जिम्मेदार हैं। फिल्म में दिखाया गया है कि राघव अपनी पत्नी जानकी और भाई शेष के साथ जंगल में वनवास काट रहे हैं। शूर्पणखा की नाक में शेष ने बाण चला दिया है। राम शूर्पणखा के आगे हाथ जोड़ते हैं और शूर्पणखा लंकेश को जानकी की खूबसूरती के बारे में बताती है। जानकी का अपहरण, सबरी के बेर, राघव बजरंग का मिलन, समुद्र सेतु से होते हुए फिल्म अपने आखिरी चरण युद्ध तक पहुंचती है।
अब इन सीक्वेंस में बहुत सारी दिक्कतें हैं, लेकिन पहले कुछ अच्छाइयों की बात करते हैं। फर्स्ट हाफ में कई ऐसे सीन हैं जो गूंज बम्प्स देते हैं, जैसे राम और हनुमान का मिलन, राम सिया राम गाना और रावण का शिव जी के लिए गाया गया गाना। ये कुछ सीन आपके रोंगटे खड़े करने में कामयाब होते हैं, मगर फिल्म में इतनी दिक्कतें हैं कि आप चाह कर भी फिल्म से खुद को अटैच नहीं कर पाएंगे। पहली बात तो फिल्म में प्रचलित नाम ना इस्तेमाल करते उसके दूसरे नामों का इस्तेमाल किया गया है। लक्ष्मण को शेष कहने का क्या औचित्य था। वही राम सीता में जो बात है वो राघव और जानकी के साथ नहीं आती। मेघनाथ को इंद्रजीत, रावण को लंकेश कहकर ही हर जगह संबोधित किया गया है। जटायु एक गिद्ध था, मगर इस फिल्म में बाज दिखाया गया है। Prabhas को देखकर श्री राम की फीलिंग कम आती है, उन्हें देखकर बाहुबली की याद ज़्यादा आती है। फिल्म के राक्षस किसी गेम के विलन लगते हैं। रावण, मेघनाथ, विभीषण का लुक देखकर भी हैरानी होती है। शूर्पणखा जब मंदिरा पीते हुए मंदोदरी से बात करती हैं तब ऐसा लगता है कि काकलेट पार्टी की दो महिलाएं बात कर रही हैं। इतना ही नहीं, रावण की हाई फाई लंका में लिफ्ट भी है। फिल्म में ऐसे भी सीन हैं जो ना वाल्मीकि के Ramayana में हैं और ना तुलसीदास के रामचरितमानस में। लक्ष्मण जब मूर्छित होते हैं तो हम सभी को पता है कि वैद्य सुषेण को बुलाया जाता है, मगर इस फिल्म में संजीवनी के बारे में न सिर्फ विभीषण की पत्नी बताती है बल्कि इलाज भी वही करती है। Ramayana के एक एक सीन से लोगों की भावनाएं जुड़ी हैं जिन्हें आहत करने की ज़रूरत नहीं थी। युद्ध का सीक्वेंस बहुत बोरिंग है। लंबे लंबे सिर्फ वीएफएक्स के सीक्वेंस चल रहे हैं जहां कोई डायलॉग नहीं है। ऐसा लगता है कि किसी वीडियो गेम में हीरो और विलन की लड़ाई चल रही है। पूरी फिल्म किसी एनिमेशन फिल्म जैसी लगती है जिसमें वीएफएक्स की क्वालिटी भी खराब है। हनुमान जी का राम को पीठ पर बिठाकर उड़ान, रावण का वध, मेघनाथ और कुंभकर्ण का वध, ये सारे सीक्वेंस आपको सिर्फ और सिर्फ निराश करेंगे। अगर आप बच्चों को हिंदू महाकाव्य के बारे में जानकारी देना चाहते हैं तो उन्हें Adipurush दिखाने की ज़रूरत नहीं है। इसे आप एक फिल्म के तौर पर भले देख लें, मगर Ramayana वाली श्रद्धा के साथ ना देखें। इतने बड़े बजट में बनी ये फिल्म निराशाजनक है। बहुत कठिन होता है कठिन समय में भी सहज रहना, सरल बने रहना उससे भी दुष्कर है। विशेषकर तब जब पिता राजा रहा हो, भाई हर बात मानने को तैयार रहता हो और पत्नी का सुख इसी में हो कि वह वहीं रहे जहां पति की छाया रहे। रामकथा मनुष्य को सहज होना सिखाती है। ये यह भी सिखाती है कि तमाम धन संपत्ति, सुख, ऐश्वर्य आदि पाकर भी सरल बने रहना हो तो इसकी कुंजी कहाँ है। कुंजी है समदृशी इच्छा कछु नाही, हरष शोक भय नहीं मन माही। लेकिन सिनेमा को अब सरलता की मुंडेर भी हासिल नहीं है। वह इसी मुंडेर पर बैठा कौवा बन चुका है जिसे दादी बचपन में इस आस से दिन भर उड़ाया करती थी कि शायद उसका कांव कांव करना किसी आने वाले की सूचना ही हो। निर्देशक Om Raut की नई फिल्म Adipurush भी मुंडेर से आने वाली एक ऐसी ही आवाज़ है जो राम, सीता, लक्ष्मण, हनुमान और रावण की कहानी नहीं है। ये कहानी उन्होंने राघव, जानकी, शेष, बजरंग और लंकेश की बुनी है। इंटरवल तक ही फिल्म सुंदरकांड पार कर जाती है और उसके बाद का लंका कांड अपने आप में किसी कांड से कम नहीं है। सिनेमाई छूट के सहारे पौराणिक कथाएं कहने का इतिहास भारत में भले ही सिनेमा जितना ही पुराना है, पहली रामकथा जब पर्दे पर उतारी तो राम और सीता दोनों के किरदार एक ही कलाकार ने निभाए। राम की सौम्यता की झलक वहीं से निकली। Telugu में बनी रामकथा में राम मूंछों के साथ नजर आए और अब Telugu के तथाकथित सुपर हीरो सितारे Prabhas जब अपनी नई फिल्म के साथ सिनेमाघरों तक पहुंचे हैं तो वह मूंछों वाले राम ही बने हैं। राम को जिस दिन राजा बनना था उसका मुहूर्त नक्षत्रों की गणनाएं करके ही निकाला गया। गुरु वशिष्ठ जैसे ज्ञानी ने मुहूर्त निकाला, लेकिन वही मुहूर्त राजा दशरथ के मरण और राम के वनवास का कारण बना। राम कथा ऐसी ही छोटी छोटी अनुभूतियों की कहानी है। ये अनुभूतियाँ कभी केवट प्रसंग में दिखती हैं, कभी सबरी के झूठे बैर में, तो कभी राम और हनुमान के मिलन में। दुश्मन सेना में आकर मरणासन्न की चिकित्सा करने वाले सुषेण वैद्य का प्रसंग विस्तार में देखें तो बड़े सामाजिक प्रभाव वाला है, लेकिन जिस सामाजिक समरसता का पाठ राम ने पढ़ाया वह यहाँ उसके पराक्रमी प्रचार के प्रपंच में खो गए हैं। फिल्म Adipurush में राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बसते हैं, लेकिन मर्यादा मुझे प्राणों से भी प्यारी है। ये तो बस एक लाइन का प्रसंग है राम को मर्यादा पुरुषोत्तम सिद्ध करने का, जहां वह रावण से युद्ध करने के लिए अयोध्या की सेना नहीं चाहते हैं। लेकिन राम कथा के ऐसे ढेरों प्रसंग हैं जो त्रेता युग में पुरुषोत्तम को Adipurush बताए जाने का फिल्म बनाने वालों का दावा मजबूत करने में उनकी मदद कर सकते थे। छोटा भाई जब हमेशा भाभी माँ की सेवा और रक्षा में ही तत्पर रहता है तो ऐसे में बड़ा भाई अपनी पत्नी के साथ रोमानी होने का समय भी निकाल पाएगा, सोचना मुश्किल है। लेकिन फिल्म T-Series की है तो अरिजीत सिंह का गाना होना ही है, और गाना होना है तो फिर कबीर सिंह हो या राघव, फिल्म बनाने वालों का क्या फर्क पड़ता है। संगीत और इसके गीतों के साथ ही इसके संवाद भी फिल्म Adipurush की बड़ी विफलता है। इस तरह की कथाओं के लेखन में जो सहजता और सरलता विचारों को चाहिए वह इसके संवादों में है नहीं। हालांकि संवाद लिखने वाले मनोज मुंतशिर अब शुक्ला भी हो चुके हैं, लेकिन रामकथा की मानवता का ध्यान रखने में वह चूक गए हैं। फिल्म देखने के बाद ये भी समझ आता है कि फिल्म के टीजर को लेकर मचे हो हल्ले के बाद Om Raut ने इसमें कोई खास फेरबदल नहीं किया है। टीजर में दिखे सारे ग्राफिक्स, सारे स्पेशल इफेक्ट और सारे किरदार हूबहू यहाँ उपस्थित हैं। इस चक्कर में फिल्म भी ज़रूरत से ज़्यादा कहीं लंबी हो गई है। Prabhas, Kriti Sanon और Sunny Singh starrer film Adipurush की तुलना इसके पहले Hindi में रिलीज हो चुकी राम कथाओं, खासकर रामानंद सागर के धारावाहिक Ramayana से जरूर होगी। और जब ये तुलना होगी तो सबसे पहली खामी जो इस फिल्म की लोगों को दिखेगी वह है फिल्म में जानकी बनी Kriti Sanon। उनके चेहरे पर जो भी कृत्रिम प्रयोग हो चुके हैं, उन्होंने उनके चेहरे की सौम्यता हर ली है। होंठ और नाक उनके तीखे बनाए गए हैं और मिथिला की राजकुमारी के जिस सौंदर्य को देख राम पुष्प वाटिका में मोहित हुए, उसकी छटा तक Kriti Sanon की सुंदरता में नजर नहीं आती। यही हाल Prabhas का है। Hindi में शरद केलकर की आवाज़ पर रिजर्व लगाकर वह राम जैसा आभास तो गए, पर उनके शरीर सौंठों में ना राम जैसा ओज है और ना राम जैसा तेज और ना ही राम जैसा प्रताप। वह पूरी फ़िल्म में बाहुबली की तीसरी संस्करण ही ज़्यादा नज़र आए हैं।
मंगल भवन अमंगल हारी द्रबहु दशरथ अजर बिहारी, राम सिया राम सिया राम जय जय राम। Ramayana की इस चौपाई के साथ अपने मंगल की कामना करते हुए फ़िल्म Adipurush के मेकर्स ने इसका बेहतरीन ट्रेलर रिलीज़ कर दिया है। फ़िल्म के टीजर और फ़र्स्ट लुक पोस्टर में जो गलतियाँ की गई थी, उन सभी को सुधारते हुए भव्य सिनेमा की एक शानदार झलक दिखाई गई है। इसके साथ ही पहले कभी नहीं देखे गए वीएफएक्स और स्पेशल विजुअल इफ़ेक्ट के ज़रिए भारतीय सभ्यता के इतिहास की सबसे महान गाथा Ramayana को सिनेमाई सादर श्रद्धांजलि दी गई है। हर किरदार को नए सिरे से बहुत बारीकी से गढ़ा गया है, जो कि धार्मिक भावनाओं के अनुकूल लगता है। फ़िल्म Adipurush के तीन मिनट उन्नीस सेकंड का ट्रेलर भगवान हनुमान की आवाज़ के साथ शुरू होता है। इस किरदार को मराठी अभिनेता Devdatta Nage ने किया है। हनुमान जी एक गुफा में बैठकर ध्यान करते हुए हमें भगवान राम से परिचित कराते हैं। एक इंसान से भगवान बनने की कहानी कहते हैं। वो बाहुबली प्रेम Prabhas के किरदार से परिचित कराते हुए कहते हैं, एक कहानी है मेरे प्रभु श्री राम की, उनकी जो मानव से भगवान बन गए, जिनका जीवन था मर्यादा का उत्सव, राम था राघव, जिनके धर्म ने तोड़ दिया अधर्म का अहंकार, गाथा उस रघुनंदन की। युग युगांतर से जीवित और जागृत यह कहानी है Ramayana की। इस दौरान श्री राम, सीता जी, लक्ष्मण के किरदारों की झलक दिखाई जाती है। फ़िल्म में अभिनेत्री Kriti Sanon ने सीता जी और अभिनेता Sunny Singh निज्जर ने लक्ष्मण का किरदार किया है। इसके बाद रावण का किरदार कर रहे अभिनेता Saif Ali Khan की आवाज़ गूंजती है। वो कहते हैं, भिक्षा भिक्षा देही भिक्षा। यह Ramayana का सबसे अहम सीन है, जब रावण सीता हरण यानी किडनैप करता है, इसके लिए मायावी हिरण का सहारा लेता है। यही घटना Ramayana में राम और रावण के बीच युद्ध का आधार है। यहाँ रावण बने Saif Ali Khan की झलक दिखाई जाती है। उनके किरदार में बहुत सुधार किया गया है, वरना टीजर में हॉलीवुड के किसी विलन की तरह उनको दिखाया गया था। लंबे बाल और दाढ़ी के साथ माथे पर लाल टीका लगाए साधु के वेश में वो सम्मोहित करते हैं। इसके बाद सीता हरण और रावण जटायु युद्ध की एक छोटी सी झलक दिखाई जाती है। अशोक वाटिका में निराश बैठी सीता जी की झलक भावुक करने वाली है। ट्रेलर के अगले फ्रेम में श्री राम और सीता जी के बीच के अद्भुत प्रेम को दिखाया गया है। अभी तक Ramayana पर जितने भी सीरियल या फ़िल्में बनी हैं, उनमें प्रेम पक्ष पर कभी इतने विस्तार से प्रकाश नहीं डाला गया है। Om Raut ने इस पक्ष को शामिल करके साहस का काम किया है, क्योंकि श्री राम को तो लोग मर्यादा पुरुषोत्तम मानते हैं। सीता हरण के बाद प्रभु श्री राम परेशान हैं। उनको पता चल चुका है कि रावण ने ही ये दुस्साहस किया है। उनके साथ अपनी सेना भेजने और युद्ध करने के लिए कई राज्यों के राजा ऑफर करते हैं, लेकिन वे इसे मर्यादा के विरुद्ध मानते हैं। लक्ष्मण कहते हैं कि क्या उनको मर्यादा उनकी भाभी माँ के प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है। इस पर श्री राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है। इसके बाद भगवान श्री राम के नाम का जय घोष होता है। तेरे ही भरोसे हैं हम, तेरे ही सहारे, दुविधा की घड़ी में मन तुझको ही पुकारे। तेरे ही बल से है बल हमारा, तू ही करेगा मंगल हमारा, मंत्रों से बढ़कर तेरा नाम, जय श्री राम, जय श्री राम, राजा राम, जय श्री राम, राजा राम। सबरी और राम के मिलन के अद्भुत क्षण को भी ट्रेलर में शामिल किया गया है। Ramayana में इस मिलन के जरिए सामाजिक समानता का संदेश दिया गया था। फिल्म में भी श्री राम सबरी से कहते हैं, हम जन्म से नहीं कर्म से छोटे या बड़े होते हैं। फिल्म के ट्रेलर के अगले फ्रेम में युद्ध की तैयारियों के सीन दिखाए जाते हैं। पहले सीन में हनुमान जी की शक्ति से परिचय कराया जाता है। उनको संजीवनी के लिए पर्वत उठाए उड़ते हुए दिखाया जाता है। इसके बाद जंगल के जानवरों से बनी सेना दिखाई जाती है। इसमें बंदर और भालू शामिल हैं। अंगद को श्री राम के दूत के रूप में श्रीलंका जाते दिखाया जाता है। वो माता सीता से मिलते हैं, जहां वो कहती हैं, राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था, अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा। अंगद को लंका दहन करते हुए भी दिखाया गया है। गाड़ दो अहंकार की छाती में विजय भगवा ध्वज, श्री राम के इस उद्देश्य के साथ युद्ध का बिगुल बज जाता है। राम की सेना लंका पर चढ़ाई कर देती है। बुराई पर अच्छाई की जीत के लिए हुई इस लड़ाई को श्री राम और उनकी सेना ने लड़ा था। उसका जो भी संदेश था उसे फिल्म में पूरी तरह दिखाने की कोशिश की गई है। इसके लिए वीएफएक्स और स्पेशल विजुअल इफेक्ट्स का बेहतरीन इस्तेमाल किया गया है। Om Raut और उनकी टीम ने इस मामले में एक नई लकीर खींची है। ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा, भगवान राम की विभिन्न भावनाओं को चित्रित करने के लिए प्रयुक्त भाषा और शब्दों का चयन सावधानी से किया गया है। जब वह क्रोधित होते हैं, विनम्र होते हैं, प्यार करते हैं, तो हर संवाद उनके व्यक्तित्व का एक अलग पक्ष दिखाता है। इसमें क्षमा से लेकर प्रतिशोध तक की असंख्य भावनाएं छिपी होती हैं। इसमें कई विस्मयकारी दृश्य और क्षण हैं। फिल्म में Prabhas, शरद केलकर और मनोज मुंतशिर की तिकड़ी का कमाल साफ नजर आ रहा है। मनोज के लिखे शब्द, शरद की आवाज़ और Prabhas का ओरा इसे भव्य बना रहा है। बाहुबली के बाद दूसरी बार Sharad pan India superstar Prabhas के लिए अपनी आवाज़ दे रहे हैं। निश्चित तौर पर इसका फायदा मिलने वाला है। सबसे बड़ी बात, इस फिल्म के मेकर्स उन सभी गलतियों को सुधारा है जिसकी वजह से लोग नाराज थे। जितना संभव हो पाया है उन्होंने इसे वास्तविक दिखाने की कोशिश की है। यही वजह है कि कहा जा रहा है कि ट्रेलर अपनी गलतियां सुधार के मेकर्स ने अपने सारे पाप धो लिए हैं। इसकी भव्यता बड़े पर्दे अधिक दिखती है, खासकर थ्री डी में इसका इफेक्ट अलग ही नजर आने वाला है। Prabhas की मच अवांटेड फिल्म Adipurush का ट्रेलर रिलीज हो गया है। इसमें भगवान श्री राम के रोल में दिखेंगे। Kriti Sanon सीता के रोल में नजर आएंगी। मूवी के लुक, पोस्टर और टीजर की पहले से काफ़ी चर्चा है। ट्रेलर को सोशल मीडिया पर अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। ये फिल्म 16 जून को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। राम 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 की गूंज के साथ वो पल आ ही गया जिसका मूवी लवर्स को बेसब्री से इंतजार था। बाहुबली एक्टर Prabhas की मच अवांटेड फिल्म Adipurush का ट्रेलर रिलीज हो गया है। रामकथा पर आधारित डायरेक्टर Om Raut की ये बिग बजट मूवी 16 जून को रिलीज होगी। इसमें Prabhas राम, Kriti Sanon सीता, और Sunny Singh लक्ष्मण और Saif Ali Khan रावण के रोल में दिखेंगे। ट्रेलर को सोशल मीडिया पर शानदार रिस्पांस मिल रहा है। ट्रेलर को देखने के बाद फैंस जय श्री राम, जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं। Prabhas फैंस ने अभी से फिल्म को सुपर डुपर हिट बता दिया है। उनके मुताबिक ये फिल्म इंडिया की सबसे बड़ी हिट बनेगी। Prabhas को फैंस ने मेगा स्टार बताया है। यूजर्स का कहना है फिल्म में Prabhas राम के कैरेक्टर को निभा नहीं रहे बल्कि जी रहे हैं। रामचरितमानस की चौपाई से शुरू होता है ट्रेलर, जहां हनुमान अपने राघव का गुणगान कर रहे हैं। वह अपने प्रभु श्री राम की कहानी बताते हैं। फिल्म में उस रघुनंदन की गाथा दिखाई जाएगी जो मानव से भगवान बन गए, जिनका जीवन मर्यादा का उत्साह था, जिसके धर्म ने अधर्म का अहंकार तोड़ा। ट्रेलर में सीता हरण की झलक दिखी है। राम सीता के प्रेम, उनके वनवास के अलावा राम का लंका जाकर सीता को वापस लाने की कहानी दिखाई जाएगी। राम रावण युद्ध के कुछ सीन दिखे हैं, क्योंकि टीजर रिलीज के बाद रावण बने सैफ के लुक पर हंगामा हुआ था, इसलिए मेकर्स ने ट्रेलर में उनके लुक को सीक्रेट रखने की कोशिश की है। Adipurush पैन इंडिया फिल्म है। ये हिंदी के अलावा कई भाषाओं में रिलीज हो रही है। मूवी में वत्सल सेठ भी अहम रोल में दिखेंगे। हनुमान जी का रोल Devdatta Nage कर रहे हैं। ये पहली बार है जब Prabhas और कृति की जोड़ी बनी है। पर्दे पर उनकी फ्रेश पेयरिंग देखने को मिलेगी। दोनों साथ में अच्छे दिख रहे हैं, तभी मीडिया में उनके लिंक अप्स की भी खबरें हैं। और हालांकि Prabhas कृति दोनों ने अफेयर की खबरों को गलत बताया है। Adipurush का जब से motion poster सामने आया था तभी से फिल्म विवादों में थी। सबसे पहले फिल्म के पोस्टर पर हंगामा मचा, इसे कॉपी बताया गया। एनिमेशन स्टूडियो वानर सेना स्टूडियोज ने Adipurush की टीम पर उनके काम को चुराने का आरोप लगाया था। टीजर रिलीज होने के बाद मूवी में वीएफएक्स की घटिया क्वालिटी को लोगों ने आड़े हाथों में लिया। इंटरनेट पर ढेरों मेम्स वायरल हुए हैं लोगों की खराब प्रतिक्रिया के। Adipurush ट्रेलर में दिखाया गया है कि फिल्म की कहानी Ramayana पर बेस्ड है। भगवान राम का वनवास जाना, सीता से बिछड़ना, हनुमान जी का सीता की खोज करना और सबसे आखिर में लंकेश की झलक खौफनाक देखने को मिली है। अगर वीएफएक्स की बात करें तो काफ़ी बदलाव हुआ है। कई सीन्स ऐसे हैं कि आपको रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कुछ और चेंजेस किए गए हैं, जैसे सीता यानी Kriti Sanon की मांग में सिंदूर नजर आ रहा है। सबके कपड़े भी पहले से काफ़ी अलग हैं। ये बदलाव इसलिए हुए हैं क्योंकि इससे पहले जब टीजर फिल्म का टीजर आया था तब लोगों ने इसका वीएफएक्स घटिया क्वालिटी का लगा था। कई लोगों ने राम से लेकर सीता तक के कपड़ों पर भी आपत्ति जताई थी। अब सारे बदलाव करने के बाद फाइनली ट्रेलर जारी कर दिया गया है। Om Raut के डायरेक्शन में बनी Adipurush में Prabhas, Kriti Sanon, Saif Ali Khan, Sunny Singh और वत्सल सेठ ने अहम भूमिकाएं निभाई हैं। ये मूवी 16 जून 2023 को थिएटर्स में थ्री डी में वर्ल्ड वाइड रिलीज हो रही है। आप इसे हिंदी के अलावा Telugu, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषा में भी देख सकते हैं। Prabhas की इस फिल्म की अनाउंसमेंट साल 2020 के एक ऑफिशियल motion poster के जरिए हुई थी। इसका म्यूजिक Ajay–Atul ने तैयार किया है। फिल्म का बजट 700 करोड़ रुपए से ज़्यादा बताया जा रहा है, जो अब तक की सबसे महंगी Indian movie है। जब से मूवी बन रही थी तब से ही फैंस की बहुत सारी उम्मीदें जुड़ी हुई थी, लेकिन जब 2 अक्टूबर 2022 को Adipurush का टीजर आया तो सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया। इसके स्पेशल इफेक्ट को लेकर खूब आलोचना हुई। फिल्म पहले 11 अगस्त 2022 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा की वजह से इसे पोस्टपोन कर दिया गया था। इसके बाद विजुअल इफेक्ट पर फिर से काम करने के लिए इसकी रिलीज में इतनी देरी हो गई। Adipurush हाल ही में Prabhas की फिल्म Adipurush के टीजर के आने के बाद से शब्द बहुत चर्चा में है। कहीं Saif Ali Khan को रावण बनाए गए, कहीं हिंदू देवी देवताओं के पहनावे सहित कई बातों को लेकर फिल्म विवादों में फंसती नजर आ रही है। दर्शक Saif Ali Khan को रावण का रोल करते देख निराश हैं। दर्शक कहीं रावण की दाढ़ी, कहीं रावण के हेयर स्टाइल तो कहीं रावण के विमान पुष्पक पुष्पक को लेकर जमकर इसकी निंदा कर रहे हैं। लगभग 500 करोड़ लागत की इस फिल्म में भारी वीएफएक्स का इस्तेमाल किया गया है, जो कि लोगों को आकर्षित नहीं कर पा रहा है। इतने भारी वीएफएक्स के इस्तेमाल को देख दर्शक इसे कोई कार्टून फिल्म बता रहे हैं। अब जब Adipurush शब्द इतना चर्चा में है तो आइए जानते हैं कि Adipurush के बारे में कि ये क्या होता है Adipurush। Adipurush दो शब्दों आदि और पुरुष से मिलकर बना है। आदि पुरुष मूल पुरुष को कहा जाता है। सबसे पहला पुरुष किसी वंश या साम्राज्य की पहली कड़ी को आदि पुरुष कहा जाता है, जिससे किसी वंश की शुरुआत होती है। इसका दूसरा अर्थ परमेश्वर से भी होता है, क्योंकि संपूर्ण सृष्टि को बनाने वाला ईश्वर ही है, जो सभी जीव उसी की संतानें हैं। चूँकि श्री राम भगवान विष्णु जी के अवतार थे, अतः फिल्म का टाइटल Adipurush रखने का कारण यह भी हो सकता है। अभी तक Ramayana में हम जिस श्री राम को सुनते या देखते आए हैं, उनको मर्यादा पुरुषोत्तम दिखाया गया है, जिसका मतलब होता है अपनी मर्यादा में रहने वाला और पुरुषों में सबसे उत्तम पुरुष। श्री राम को एक आदर्श पुरुष के रूप में देखा जाता है। पुरुषों में सबसे उत्तम पुरुष श्री राम जी को ही कहा गया है, लेकिन फिल्म में राम जी के योद्धा पक्ष को दर्शाया गया है। फिल्म के निर्देशक Om Raut का कहना है कि पूरी Ramayana को फिल्म में तीन घंटे में दर्शाना असंभव था, इसलिए सीता हरण से लेकर रावण वध तक का कांड ही इससे इसमें चित्रित किया गया है। फिल्म अगले साल 12 जनवरी को रिलीज होने वाली थी।
राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था, अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा। राम भक्त हनुमान के सामने जानकी द्वारा कहा गया संवाद ही Adipurush की कहानी का सेंट्रल थीम है। बचपन से हम Ramayana और रामलीलाओं में राघव द्वारा अन्याय पर न्याय की जीत वाली इस महान गाथा को देखते, सुनते और पढ़ते आए हैं। तानाजी के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार पा चुके Om Raut ने निसंदेह आज की जनरेशन के लिए इस महाकाव्य को भव्य स्केल पर बड़े पर्दे पर साकार किया है। मगर वो यह समझने में चूक गए कि दशकों से हम जिस Ramayana को देखने सुनने के आदी हैं, उसकी एक बहुत ही मजबूत छवि हमारे दिलों में बसती है। ऐसे में उस छवि के साथ एक्सपेरिमेंट में सावधानी बरतना जरूरी है। कहानी की शुरुआत महर्षि वाल्मीकि की Ramayana की तर्ज पर ही होती है, जहां राम सिया राम गीत के माध्यम से बैकड्रॉप में राम और सीता का विवाह कैकेयी द्वारा राजा दशरथ से तीन वचन की मांग, राम सीता लक्ष्मण का वनवास, छोटे भाई भरत द्वारा बड़े भाई की पादुकाएं ले जाना जैसे प्रसंग दर्शाए गए हैं। राघव यानी Prabhas अपनी पत्नी जानकी यानी Kriti Sanon और शेष यानी Sunny Singh के साथ पिता के दिए गए वचनों का पालन करने के लिए वनवास काट रहे हैं। उधर लंका में रावण की बहन अपनी कटी हुई नाक लेकर भाई लंकापति रावण यानी Saif Ali Khan के पास जाकर विलाप करती है। वह भाई को प्रतिशोध के लिए ब्रह्मांड की सर्वाधिक सुंदरी जानकी को अपहृत कर लाने को उकसाती है। जंगल में जानकी को एक स्वर्ण मृग दिखाई देता है, जिसे पाने के लिए वह लालायित है। जानकी की इच्छा को पूरा करने के लिए राघव स्वर्ण मृग के पीछे दौड़ते हैं। इस बात से अनजान है कि वह महज रावण का एक छलावा है। शेष को अपने भाई राघव की मदद की गुहार सुनाई देती है। वह जानकी को लक्ष्मण रेखा पार न करने की हिदायत देकर राघव की सहायता के लिए निकल पड़ता है। और इधर रावण भिक्षा लेने के बहाने साधु का वेश धारण करके सीता को हर ले जाता है। बस उसके बाद राघव द्वारा सुग्रीव और हनुमान की मदद से लंकेश का संहार ही कहानी का क्लाइमैक्स है। इसके बीच में जटायु रावण का युद्ध, सबरी के बेर, बाली सुग्रीव का मल्ल युद्ध, रामसेतु का बनना, हनुमान द्वारा संजीवनी बूटी का लाना, इंद्रजीत और मेघनाद वध जैसे प्रसंगों को भी समेटा गया है। Adipurush के फर्स्ट लुक को काफ़ी आलोचनाओं का सामना करना पड़ा था और उसके बाद उसमें काफ़ी बदलाव किए गए, मगर मूल चीज़ें जस की तस रह गई। इसमें कोई दो राय नहीं है कि वीएफएक्स के मामले में फिल्म एक विजुअल ट्रीट साबित होती है, मगर सीजीआई की खामियां रह गई। टू डी में वीएफएक्स और सीजीआई का काम प्रभावशाली नहीं है, जबकि थ्री डी में दमदार है। सबसे बड़ी दिक्कत आती है स्क्रीन प्ले और डायलॉग्स में। मनोज मुंतशिर के लिखे डायलॉग में जहां राघव और रावण के चरित्र समृद्ध हिंदी जैसे जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी प्यारी है बोलते नजर आते हैं, वहीं दूसरी ओर बजरंग यानी देवदत्त और इंद्रजीत यानी वत्सल सेठ तेरी बाप की जलेबी बुआ का बगीचा समझा है क्या जैसे संवाद बोलकर उपहास का पात्र बन जाते हैं। निर्देशक Om Raut ने इसे मॉडर्न लुक देने के लिए रावण की लंका को ग्रेइश कौशल लुक दिया है, जो रावण की सोने की चमचमाती लंका के विपरीत हैरी पॉटर या गेम ऑफ थ्रोन्स के किले की तरह दिखते हैं। फिल्म का तीन घंटे का रन टाइम तब और खलने लगता है जब सेकंड हाफ में कहानी सिर्फ वीएफएक्स से सजे राम रावण के युद्ध में सिमट कर रह जाती है। हालांकि इंटरवल से पहले कहानी विजुअल इफेक्ट के साथ अच्छी लगती है। डायरेक्टर ने अहिल्या मेघनाद वध जैसे Ramayana के कई प्रसंगों को छोड़ दिया है, बाली और सुग्रीव के वानरों का विशुद्ध रूप दिया है, तो रावण के लुक, कॉस्ट्यूम्स और उसके शस्त्रों को कुछ ज़्यादा ही मॉडर्नाइज कर दिया गया है। रावण को एक पिशाच जैसे जीव की सवारी करते दिखाया गया है। उसके अस्त्र शस्त्र गेम ऑफ थ्रोन्स की याद दिलाते हैं। संचित अंकित बलहारा का बैकग्राउंड स्कोर दमदार है, मगर Ajay–Atul के संगीत में गाने उतने कमाल के नहीं बन पाए हैं। हाँ, जय सिया राम, राजा राम और तू है शीतल धारा सुनने में अच्छे लगते हैं। एक्टिंग के मामले में Prabhas ने राघव को संयमित और मर्यादा पुरुषोत्तम राम के रूप में निभाया है। रावण के रूप में Saif Ali Khan खूब जचते हैं, मगर डिजिटल टेक्निक से उनकी कदकाठ को कुछ ज़्यादा ही विशालकाय दिखाया गया है। जानकी के रूप में Kriti Sanon परफेक्ट रही हैं। खूबसूरत लगने के साथ साथ उन्होंने दमदार अभिनय किया है, मगर उन्हें उतना स्क्रीन स्पेस नहीं मिल पाया है। लक्ष्मण के रूप में Sunny Singh में वो तेजी नज़र नहीं आती, जिसके लिए लक्ष्मण पहचाने जाते हैं। बजरंग के रूप में देवदत्त ने अपनी चरित्र के साथ न्याय किया है।
इंद्रजीत की भूमिका में वत्सल सेठ को अच्छा खासा स्क्रीन स्पेस मिला है, जिसे उन्होंने खूबसूरती से निभाया है। मंदोदरी के किरदार में सोनल चौहान महज दो सीन में नजर आती हैं। कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग भी तेरे बाप की तो जलेगी भी तेरे बाप की। ये वो डायलॉग हैं जो हनुमान रावण पुत्र मेघनाथ से कहते हैं। वही एक जगह हनुमान लंका लगाने की बात कहते हैं। जब हनुमान अशोक वाटिका पहुंचते हैं तो धाकड़ासुर उनसे कहता है कि क्या यह तेरी बुआ का बगीचा है, तो अपनी जान से हाथ धोएगा। जवाब में हनुमान जी कहते हैं और मैं धकड़ा के धोऊंगा। अब हनुमान जी ऐसे डायलॉग बोलेंगे तो हाल में सीटियाँ उस वक्त ज़रूर बज जाएं, मगर धीरे धीरे आपको एहसास होगा कि आप जो उम्मीद लेकर आए थे वो उम्मीद पूरी नहीं होगी। फिल्म के डायलॉग मनोज मुंतशिर ने लिखे हैं और वो इस मेस के लिए जिम्मेदार हैं। फिल्म में दिखाया गया है कि राघव अपनी पत्नी जानकी और भाई शेष के साथ जंगल में वनवास काट रहे हैं। शूर्पणखा की नाक में शेष ने बाण चला दिया है। राम शूर्पणखा के आगे हाथ जोड़ते हैं और शूर्पणखा लंकेश को जानकी की खूबसूरती के बारे में बताती है। जानकी का अपहरण, सबरी के बेर, राघव बजरंग का मिलन, समुद्र सेतु से होते हुए फिल्म अपने आखिरी चरण युद्ध तक पहुंचती है। अब इन सीक्वेंस में बहुत सारी दिक्कतें हैं, लेकिन पहले कुछ अच्छाइयों की बात करते हैं। फर्स्ट हाफ में कई ऐसे सीन हैं जो गूंज बम्स देते हैं, जैसे राम और हनुमान का मिलन, राम सिया राम गाना और रावण का शिव जी के लिए गाया गया गाना। ये कुछ सीन आपके रोंगटे खड़े करने में कामयाब होते हैं, मगर फिल्म में इतनी दिक्कतें हैं कि आप चाह कर भी फिल्म से खुद को अटैच नहीं कर पाएंगे। पहली बात तो फिल्म में प्रचलित नाम ना इस्तेमाल करते उसके दूसरे नामों का इस्तेमाल किया गया है। लक्ष्मण को शेष कहने का क्या औचित्य था। वही राम सीता में जो बात है वो राघव और जानकी के साथ नहीं आती। मेघनाथ को इंद्रजीत, रावण को लंकेश कहकर ही हर जगह संबोधित किया गया है। जटायु एक गिद्ध था, मगर इस फिल्म में बाज दिखाया गया है। Prabhas को देखकर श्री राम की फीलिंग कम आती है, उन्हें देखकर बाहुबली की याद ज़्यादा आती है। फिल्म के राक्षस किसी गेम के विलन लगते हैं। रावण, मेघनाथ, विभीषण का लुक देखकर भी हैरानी होती है। शूर्पणखा जब मंदिरा पीते हुए मंदोदरी से बात करती हैं तब ऐसा लगता है कि काकलेट पार्टी की दो महिलाएं बात कर रही हैं। इतना ही नहीं, रावण की हाई फाई लंका में लिफ्ट भी है। फिल्म में ऐसे भी सीन हैं जो ना वाल्मीकि के Ramayana में हैं और ना तुलसीदास के रामचरितमानस में। लक्ष्मण जब मूर्छित होते हैं तो हम सभी को पता है कि वैद्य सुषेण को बुलाया जाता है, मगर इस फिल्म में संजीवनी के बारे में न सिर्फ विभीषण की पत्नी बताती है बल्कि इलाज भी वही करती है। Ramayana के एक एक सीन से लोगों की भावनाएं जुड़ी हैं जिन्हें आहत करने की ज़रूरत नहीं थी। युद्ध का सीक्वेंस बहुत बोरिंग है। लंबे लंबे सिर्फ वीएफएक्स के सीक्वेंस चल रहे हैं जहां कोई डायलॉग नहीं है। ऐसा लगता है कि किसी वीडियो गेम में हीरो और विलन की लड़ाई चल रही है। पूरी फिल्म किसी एनिमेशन फिल्म जैसी लगती है जिसमें वीएफएक्स की क्वालिटी भी खराब है। हनुमान जी का राम को पीठ पर बिठाकर उड़ान, रावण का वध, मेघनाथ और कुंभकर्ण का वध, ये सारे सीक्वेंस आपको सिर्फ और सिर्फ निराश करेंगे। अगर आप बच्चों को हिंदू महाकाव्य के बारे में जानकारी देना चाहते हैं तो उन्हें Adipurush दिखाने की ज़रूरत नहीं है। इसे आप एक फिल्म के तौर पर भले देख लें, मगर Ramayana वाली श्रद्धा के साथ ना देखें। इतने बड़े बजट में बनी ये फिल्म निराशाजनक है।
बहुत कठिन होता है कठिन समय में भी सहज रहना, सरल बने रहना उससे भी दुष्कर है। विशेषकर तब जब पिता राजा रहा हो, भाई हर बात मानने को तैयार रहता हो और पत्नी का सुख इसी में हो कि वह वहीं रहे जहाँ पति की छाया रहे। रामकथा मनुष्य को सहज होना सिखाती है। ये यह भी सिखाती है कि तमाम धन संपत्ति, सुख, ऐश्वर्य आदि पाकर भी सरल बने रहना हो तो इसकी कुंजी कहाँ है? कुंजी है समदृशी इच्छा कछु नाही, हरष शोक भय नहीं मन माही। लेकिन सिनेमा को अब सरलता की मुंडेर भी हासिल नहीं है। वह इसी मुंडेर पर बैठा कौवा बन चुका है, जिसे दादी बचपन में इस आस से दिन भर उड़ाया करती थी कि शायद उसका कांव कांव करना किसी आने वाले की सूचना ही हो। निर्देशक Om Raut की नई फिल्म Adipurush भी मुंडेर से आने वाली एक ऐसी ही आवाज़ है, जो राम, सीता, लक्ष्मण, हनुमान और रावण की कहानी नहीं है। ये कहानी उन्होंने राघव, जानकी, शेष, बजरंग और लंकेश की बुनी है। इंटरवल तक ही फिल्म सुंदरकांड पार कर जाती है और उसके बाद का लंका कांड अपने आप में किसी कांड से कम नहीं है। सिनेमाई छूट के सहारे पौराणिक कथाएँ कहने का इतिहास भारत में भले ही सिनेमा जितना ही पुराना है। पहली रामकथा जब पर्दे पर उतारी तो राम और सीता दोनों के किरदार एक ही कलाकार ने निभाए। राम की सौम्यता की झलक वहीं से निकली। Telugu में बनी रामकथा में राम मूंछों के साथ नजर आए और अब Telugu के तथाकथित सुपर हीरो सितारे Prabhas जब अपनी नई फिल्म के साथ सिनेमाघरों तक पहुँचे हैं तो वह मूंछों वाले राम ही बने हैं। राम को जिस दिन राजा बनना था उसका मुहूर्त नक्षत्रों की गणनाएँ करके ही निकाला गया। गुरु वशिष्ठ जैसे ज्ञानी ने मुहूर्त निकाला, लेकिन वही मुहूर्त राजा दशरथ के मरण और राम के वनवास का कारण बना। राम कथा ऐसी ही छोटी छोटी अनुभूतियों की कहानी है। ये अनुभूतियाँ कभी केवट प्रसंग में दिखती हैं, कभी सबरी के झूठे बेर में तो कभी राम और हनुमान के मिलन में। दुश्मन सेना में आकर मरणासन्न की चिकित्सा करने वाले सुषेण वैद्य का प्रसंग विस्तार में देखें तो बड़े सामाजिक प्रभाव वाला है, लेकिन जिस सामाजिक समरसता का पाठ राम ने पढ़ाया वह यहाँ उसके पराक्रमी प्रचार के प्रपंच में खो गए हैं। फिल्म Adipurush में राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बसते हैं, लेकिन मर्यादा मुझे प्राणों से भी प्यारी है। ये तो बस एक लाइन का प्रसंग है राम को मर्यादा पुरुषोत्तम सिद्ध करने का, जहाँ वह रावण से युद्ध करने के लिए अयोध्या की सेना नहीं चाहते हैं। लेकिन राम कथा के ऐसे ढेरों प्रसंग हैं जो त्रेता युग में पुरुषोत्तम को Adipurush बताए जाने का फिल्म बनाने वालों का दावा मजबूत करने में उनकी मदद कर सकते थे। छोटा भाई जब हमेशा भाभी माँ की सेवा और रक्षा में ही तत्पर रहता है तो ऐसे में बड़ा भाई अपनी पत्नी के साथ रोमानी होने का समय भी निकाल पाएगा, सोचना मुश्किल है। लेकिन फिल्म T-Series की है तो अरिजीत सिंह का गाना होना ही है और गाना होना है तो फिर कबीर सिंह हो या राघव, फिल्म बनाने वालों का क्या फर्क पड़ता है। संगीत और इसके गीतों के साथ ही इसके संवाद भी फिल्म Adipurush की बड़ी विफलता है। इस तरह की कथाओं के लेखन में जो सहजता और सरलता विचारों को चाहिए वह इसके संवादों में है नहीं। हालाँकि संवाद लिखने वाले मनोज मुंतशिर अब शुक्ला भी हो चुके हैं, लेकिन रामकथा की मानवता का ध्यान रखने में वह चूक गए हैं। फिल्म देखने के बाद ये भी समझ आता है कि फिल्म के टीजर को लेकर मचे हो हल्ले के बाद Om Raut ने इसमें कोई खास फेरबदल नहीं किया है। टीजर में दिखे सारे ग्राफिक्स, सारे स्पेशल इफेक्ट और सारे किरदार हूबहू यहाँ उपस्थित हैं। इस चक्कर में फिल्म भी ज़रूरत से ज़्यादा कहीं लंबी हो गई है। Prabhas, Kriti Sanon और Sunny Singh starrer film Adipurush की तुलना इसके पहले हिंदी में रिलीज हो चुकी राम कथाओं, खासकर रामानंद सागर के धारावाहिक Ramayana से जरूर होगी। और जब ये तुलना होगी तो सबसे पहली खामी जो इस फिल्म की लोगों को दिखेगी वह है फिल्म में जानकी बनी Kriti Sanon. उनके चेहरे पर जो भी कृत्रिम प्रयोग हो चुके हैं, उन्होंने उनके चेहरे की सौम्यता हर ली है। होंठ और नाक उनके तीखे बनाए गए हैं और मिथिला की राजकुमारी के जिस सौंदर्य को देख राम पुष्प वाटिका में मोहित हुए, उसकी छटा तक Kriti Sanon की सुंदरता में नजर नहीं आती। यही हाल Prabhas का है। हिंदी में शरद केलकर की आवाज़ पर रिजर्व लगाकर वह राम जैसा आभास तो गए, पर उनके शरीर सौंठों में ना राम जैसा ओज है और ना राम जैसा तेज और ना ही राम जैसा प्रताप। वह पूरी फिल्म में बाहुबली की तीसरी संस्करण ही ज़्यादा नजर आए हैं।
मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु दशरथ अजर बिहारी, राम सिया राम सिया राम जय जय राम। Ramayana की इस चौपाई के साथ अपने मंगल की कामना करते हुए फिल्म Adipurush के मेकर्स ने इसका बेहतरीन ट्रेलर रिलीज कर दिया है। फिल्म के टीजर और फर्स्ट लुक पोस्टर में जो गलतियां की गई थी उन सभी को सुधारते हुए भव्य सिनेमा की एक शानदार झलक दिखाई गई है। इसके साथ ही पहले कभी नहीं देखे गए वीएफएक्स और स्पेशल विजुअल इफेक्ट के जरिए भारतीय सभ्यता के इतिहास की सबसे महान गाथा Ramayana को सिनेमाई सादर श्रद्धांजलि दी गई है। हर किरदार को नए सिरे से बहुत बारीकी से गढ़ा गया है, जो कि धार्मिक भावनाओं के अनुकूल लगता है। फिल्म Adipurush के तीन मिनट उन्नीस सेकंड का ट्रेलर भगवान हनुमान की आवाज़ के साथ शुरू होता है। इस किरदार को मराठी अभिनेता Devdatta Nage ने किया है। हनुमान जी एक गुफा में बैठकर ध्यान करते हुए हमें भगवान राम से परिचित कराते हैं। एक इंसान से भगवान बनने की कहानी कहते हैं। वो बाहुबली प्रेम Prabhas के किरदार से परिचित कराते हुए कहते हैं, एक कहानी है मेरे प्रभु श्री राम की, उनकी जो मानव से भगवान बन गए, जिनका जीवन था मर्यादा का उत्सव, राम था राघव, जिनके धर्म ने तोड़ दिया अधर्म का अहंकार, गाथा उस रघुनंदन की। युग युगांतर से जीवित और जागृत यह कहानी है Ramayana की। इस दौरान श्री राम, सीता जी, लक्ष्मण के किरदारों की झलक दिखाई जाती है। फिल्म में अभिनेत्री Kriti Sanon ने सीता जी और अभिनेता Sunny Singh निज्जर ने लक्ष्मण का किरदार किया है। इसके बाद रावण का किरदार कर रहे अभिनेता Saif Ali Khan की आवाज़ गूंजती है। वो कहते हैं, भिक्षा भिक्षा देही भिक्षा। यह Ramayana का सबसे अहम सीन है, जब रावण सीता हरण यानी किडनैप करता है, इसके लिए मायावी हिरण का सहारा लेता है। यही घटना Ramayana में राम और रावण के बीच युद्ध का आधार है। यहाँ रावण बने Saif Ali Khan की झलक दिखाई जाती है। उनके किरदार में बहुत सुधार किया गया है, वरना टीजर में हॉलीवुड के किसी विलन की तरह उनको दिखाया गया था। लंबे बाल और दाढ़ी के साथ माथे पर लाल टीका लगाए साधु के वेश में वो सम्मोहित करते हैं। इसके बाद सीता हरण और रावण जटायु युद्ध की एक छोटी सी झलक दिखाई जाती है। अशोक वाटिका में निराश बैठी सीता जी की झलक भावुक करने वाली है। ट्रेलर के अगले फ्रेम में श्री राम और सीता जी के बीच के अद्भुत प्रेम को दिखाया गया है।
अभी तक Ramayana पर जितने भी सीरियल या फिल्में बनी हैं, उनमें प्रेम पक्ष पर कभी इतने विस्तार से प्रकाश नहीं डाला गया है। Om Raut ने इस पक्ष को शामिल करके साहस का काम किया है, क्योंकि श्री राम को तो लोग मर्यादा पुरुषोत्तम मानते हैं। सीता हरण के बाद प्रभु श्री राम परेशान हैं। उनको पता चल चुका है कि रावण ने ही ये दुस्साहस किया है। उनके साथ अपनी सेना भेजने और युद्ध करने के लिए कई राज्यों के राजा ऑफर करते हैं, लेकिन वे इसे मर्यादा के विरुद्ध मानते हैं। लक्ष्मण कहते हैं कि क्या उनको मर्यादा उनकी भाभी माँ के प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है। इस पर श्री राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है। इसके बाद भगवान श्री राम के नाम का जय घोष होता है। तेरे ही भरोसे हैं हम, तेरे ही सहारे, दुविधा की घड़ी में मन तुझको ही पुकारे। तेरे ही बल से है बल हमारा, तू ही करेगा मंगल हमारा। मंत्रों से बढ़कर तेरा नाम, जय श्री राम, जय श्री राम, राजा राम, जय श्री राम, राजा राम। सबरी और राम के मिलन के अद्भुत क्षण को भी ट्रेलर में शामिल किया गया है। Ramayana में इस मिलन के जरिए सामाजिक समानता का संदेश दिया गया था। फिल्म में भी श्री राम सबरी से कहते हैं, हम जन्म से नहीं कर्म से छोटे या बड़े होते हैं। फिल्म के ट्रेलर के अगले फ्रेम में युद्ध की तैयारियों के सीन दिखाए जाते हैं। पहले सीन में हनुमान जी की शक्ति से परिचय कराया जाता है। उनको संजीवनी के लिए पर्वत उठाए उड़ते हुए दिखाया जाता है। इसके बाद जंगल के जानवरों से बनी सेना दिखाई जाती है। इसमें बंदर और भालू शामिल हैं। अंगद को श्री राम के दूत के रूप में श्रीलंका जाते दिखाया जाता है। वो माता सीता से मिलते हैं, जहां वो कहती हैं, राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था, अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा। अंगद को लंका दहन करते हुए भी दिखाया गया है। गाड़ दो अहंकार की छाती में विजय भगवा ध्वज, श्री राम के इस उद्देश्य के साथ युद्ध का बिगुल बज जाता है। राम की सेना लंका पर चढ़ाई कर देती है। बुराई पर अच्छाई की जीत के लिए हुई इस लड़ाई को श्री राम और उनकी सेना ने लड़ा था। उसका जो भी संदेश था उसे फिल्म में पूरी तरह दिखाने की कोशिश की गई है। इसके लिए वीएफएक्स और स्पेशल विजुअल इफेक्ट्स का बेहतरीन इस्तेमाल किया गया है। Om Raut और उनकी टीम ने इस मामले में एक नई लकीर खींची है। ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा, भगवान राम की विभिन्न भावनाओं को चित्रित करने के लिए प्रयुक्त भाषा और शब्दों का चयन सावधानी से किया गया है। जब वह क्रोधित होते हैं, विनम्र होते हैं, प्यार करते हैं, तो हर संवाद उनके व्यक्तित्व का एक अलग पक्ष दिखाता है। इसमें क्षमा से लेकर प्रतिशोध तक की असंख्य भावनाएं छिपी होती हैं। इसमें कई विस्मयकारी दृश्य और क्षण हैं। फिल्म में Prabhas, शरद केलकर और मनोज मुंतशिर की तिकड़ी का कमाल साफ नजर आ रहा है। मनोज के लिखे शब्द, शरद की आवाज़ और Prabhas का ओरा इसे भव्य बना रहा है। बाहुबली के बाद दूसरी बार Sharad pan India superstar Prabhas के लिए अपनी आवाज़ दे रहे हैं। निश्चित तौर पर इसका फायदा मिलने वाला है। सबसे बड़ी बात, इस फिल्म के मेकर्स उन सभी गलतियों को सुधारा है जिसकी वजह से लोग नाराज थे। जितना संभव हो पाया है उन्होंने इसे वास्तविक दिखाने की कोशिश की है। यही वजह है कि कहा जा रहा है कि ट्रेलर अपनी गलतियां सुधार के मेकर्स ने अपने सारे पाप धो लिए हैं। इसकी भव्यता बड़े पर्दे अधिक दिखती है, खासकर थ्री डी में इसका इफेक्ट अलग ही नजर आने वाला है।
Prabhas की मच अवांटेड फिल्म Adipurush का ट्रेलर रिलीज हो गया है। इसमें भगवान श्री राम के रोल में दिखेंगे। Kriti Sanon सीता के रोल में नजर आएंगी। मूवी के लुक, पोस्टर और टीजर की पहले से काफ़ी चर्चा है। ट्रेलर को सोशल मीडिया पर अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। ये फिल्म 16 जून को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। राम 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 की गूंज के साथ वो पल आ ही गया जिसका मूवी लवर्स को बेसब्री से इंतजार था। बाहुबली एक्टर Prabhas की मच अवांटेड फिल्म Adipurush का ट्रेलर रिलीज हो गया है। रामकथा पर आधारित डायरेक्टर Om Raut की ये बिग बजट मूवी 16 जून को रिलीज होगी। इसमें Prabhas राम, Kriti Sanon सीता और Sunny Singh लक्ष्मण और Saif Ali Khan रावण के रोल में दिखेंगे। ट्रेलर को सोशल मीडिया पर शानदार रिस्पांस मिल रहा है। ट्रेलर को देखने के बाद फैंस जय श्री राम जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं। Prabhas फैंस ने अभी से फिल्म को सुपर डुपर हिट बता दिया है। उनके मुताबिक ये फिल्म इंडिया की सबसे बड़ी हिट बनेगी। Prabhas को फैंस ने मेगा स्टार बताया है। यूजर्स का कहना है फिल्म में Prabhas राम के कैरेक्टर को निभा नहीं रहे बल्कि जी रहे हैं। रामचरितमानस की चौपाई से शुरू होता है ट्रेलर, जहां हनुमान अपने राघव का गुणगान कर रहे हैं। वह अपने प्रभु श्री राम की कहानी बताते हैं। फिल्म में उस रघुनंदन की गाथा दिखाई जाएगी जो मानव से भगवान बन गए, जिनका जीवन मर्यादा का उत्साह था, जिसके धर्म ने अधर्म का अहंकार तोड़ा। ट्रेलर में सीता हरण की झलक दिखी है। राम सीता के प्रेम, उनके वनवास के अलावा राम का लंका जाकर सीता को वापस लाने की कहानी दिखाई जाएगी। राम रावण युद्ध के कुछ सीन दिखे हैं, क्योंकि टीजर रिलीज के बाद रावण बने सैफ के लुक पर हंगामा हुआ था, इसलिए मेकर्स ने ट्रेलर में उनके लुक को सीक्रेट रखने की कोशिश की है। Adipurush पैन इंडिया फिल्म है। ये हिंदी के अलावा कई भाषाओं में रिलीज हो रही है। मूवी में वत्सल सेठ भी अहम रोल में दिखेंगे। हनुमान जी का रोल Devdatta Nage कर रहे हैं। ये पहली बार है जब Prabhas और कृति की जोड़ी बनी है। पर्दे पर उनकी फ्रेश पेयरिंग देखने को मिलेगी। दोनों साथ में अच्छे दिख रहे हैं, तभी मीडिया में उनके लिंक अप्स की भी खबरें हैं। और हालांकि Prabhas Kriti दोनों ने अफेयर की खबरों को गलत बताया है। Adipurush का जब से motion poster सामने आया था तभी से फिल्म विवादों में थी। सबसे पहले फिल्म के पोस्टर पर हंगामा मचा, इसे कॉपी बताया गया। एनिमेशन स्टूडियो वानर सेना स्टूडियोज ने Adipurush की टीम पर उनके काम को चुराने का आरोप लगाया था। टीजर रिलीज होने के बाद मूवी में वीएफएक्स की घटिया क्वालिटी को लोगों ने आड़े हाथों में लिया। इंटरनेट पर ढेरों मेम्स वायरल हुए हैं। लोगों की खराब प्रतिक्रिया के Adipurush ट्रेलर में दिखाया गया है कि फिल्म की कहानी Ramayana पर बेस्ड है। भगवान राम का वनवास जाना, सीता से बिछड़ना, हनुमान जी का सीता की खोज करना और सबसे आखिर में लंकेश की झलक खौफनाक देखने को मिली है। अगर वीएफएक्स की बात करें तो काफ़ी बदलाव हुआ है। कई सीन्स ऐसे हैं कि आपको रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कुछ और चेंजेस किए गए हैं, जैसे सीता यानी Kriti Sanon की मांग में सिंदूर नजर आ रहा है। सबके कपड़े भी पहले से काफ़ी अलग हैं। ये बदलाव इसलिए हुए हैं क्योंकि इससे पहले जब टीजर फिल्म का टीजर आया था तब लोगों ने इसका वीएफएक्स घटिया क्वालिटी का लगा था। कई लोगों ने राम से लेकर सीता तक के कपड़ों पर भी आपत्ति जताई थी।
अब सारे बदलाव करने के बाद फाइनली ट्रेलर जारी कर दिया गया है। Om Raut के डायरेक्शन में बनी Adipurush में Prabhas, Kriti Sanon, Saif Ali Khan, Sunny Singh और वत्सल सेठ ने अहम भूमिकाएँ निभाई हैं। ये मूवी 16 जून 2023 को थिएटर्स में थ्री डी में वर्ल्ड वाइड रिलीज हो रही है। आप इसे हिंदी के अलावा Telugu, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषा में भी देख सकते हैं। Prabhas की इस फिल्म की अनाउंसमेंट साल 2020 के एक ऑफिशियल motion poster के जरिए हुई थी। इसका म्यूजिक Ajay–Atul ने तैयार किया है। फिल्म का बजट 700 करोड़ रुपए से ज़्यादा बताया जा रहा है, जो अब तक की सबसे महंगी Indian Movie है। जब से मूवी बन रही थी तब से ही फैंस की बहुत सारी उम्मीदें जुड़ी हुई थी, लेकिन जब 2 अक्टूबर 2022 को Adipurush का टीजर आया तो सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया। इसके स्पेशल इफेक्ट को लेकर खूब आलोचना हुई। फिल्म पहले 11 अगस्त 2022 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा की वजह से इसे पोस्टपोन कर दिया गया था। इसके बाद विजुअल इफेक्ट पर फिर से काम करने के लिए इसकी रिलीज में इतनी देरी हो गई। Adipurush हाल ही में Prabhas की फिल्म Adipurush के टीजर के आने के बाद से शब्द बहुत चर्चा में है। कहीं Saif Ali Khan को रावण बनाए गए, कहीं हिंदू देवी देवताओं के पहनावे सहित कई बातों को लेकर फिल्म विवादों में फंसती नजर आ रही है। दर्शक Saif Ali Khan को रावण का रोल करते देख निराश हैं। दर्शक कहीं रावण की दाढ़ी, कहीं रावण के हेयर स्टाइल तो कहीं रावण के विमान पुष्पक पुष्पक को लेकर जमकर इसकी निंदा कर रहे हैं। लगभग 500 करोड़ लागत की इस फिल्म में भारी वीएफएक्स का इस्तेमाल किया गया है, जो कि लोगों को आकर्षित नहीं कर पा रहा है। इतने भारी वीएफएक्स के इस्तेमाल को देख दर्शक इसे कोई कार्टून फिल्म बता रहे हैं। अब जब Adipurush शब्द इतना चर्चा में है तो आइए जानते हैं कि Adipurush के बारे में कि ये क्या होता है Adipurush। Adipurush दो शब्दों आदि और पुरुष से मिलकर बना है। Adipurush मूल पुरुष को कहा जाता है। सबसे पहला पुरुष किसी वंश या साम्राज्य की पहली कड़ी को Adipurush कहा जाता है, जिससे किसी वंश की शुरुआत होती है। इसका दूसरा अर्थ परमेश्वर से भी होता है, क्योंकि संपूर्ण सृष्टि को बनाने वाला ईश्वर ही है, जो सभी जीव उसी की संतानें हैं। चूँकि श्री राम भगवान विष्णु जी के अवतार थे, अतः फिल्म का टाइटल Adipurush रखने का कारण यह भी हो सकता है। अभी तक Ramayana में हम जिस श्री राम को सुनते या देखते आए हैं, उनको मर्यादा पुरुषोत्तम दिखाया गया है, जिसका मतलब होता है अपनी मर्यादा में रहने वाला और पुरुषों में सबसे उत्तम पुरुष। श्री राम को एक आदर्श पुरुष के रूप में देखा जाता है। पुरुषों में सबसे उत्तम पुरुष श्री राम जी को ही कहा गया है, लेकिन फिल्म में राम जी के योद्धा पक्ष को दर्शाया गया है। फिल्म के निर्देशक Om Raut का कहना है कि पूरी Ramayana को फिल्म में तीन घंटे में दर्शाना असंभव था, इसलिए सीता हरण से लेकर रावण वध तक का कांड ही इससे इसमें चित्रित किया गया है। फिल्म अगले साल 12 जनवरी को रिलीज होने वाली थी।
राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था, अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा। राम भक्त हनुमान के सामने जानकी द्वारा कहा गया संवाद ही Adipurush की कहानी का सेंट्रल थीम है। बचपन से हम Ramayana और रामलीलाओं में राघव द्वारा अन्याय पर न्याय की जीत वाली इस महान गाथा को देखते, सुनते और पढ़ते आए हैं। तानाजी के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार पा चुके Om Raut ने निसंदेह आज की जनरेशन के लिए इस महाकाव्य को भव्य स्केल पर बड़े पर्दे पर साकार किया है। मगर वो यह समझने में चूक गए कि दशकों से हम जिस Ramayana को देखने सुनने के आदी हैं, उसकी एक बहुत ही मजबूत छवि हमारे दिलों में बसती है। ऐसे में उस छवि के साथ एक्सपेरिमेंट में सावधानी बरतना जरूरी है। कहानी की शुरुआत महर्षि वाल्मीकि की Ramayana की तर्ज पर ही होती है, जहां राम सिया राम गीत के माध्यम से बैकड्रॉप में राम और सीता का विवाह कैकेयी द्वारा राजा दशरथ से तीन वचन की मांग, राम सीता लक्ष्मण का वनवास, छोटे भाई भरत द्वारा बड़े भाई की पादुकाएं ले जाना जैसे प्रसंग दर्शाए गए हैं। राघव यानी Prabhas अपनी पत्नी जानकी यानी Kriti Sanon और शेष यानी Sunny Singh के साथ पिता के दिए गए वचनों का पालन करने के लिए वनवास काट रहे हैं। उधर लंका में रावण की बहन अपनी कटी हुई नाक लेकर भाई लंकापति रावण यानी Saif Ali Khan के पास जाकर विलाप करती है। वह भाई को प्रतिशोध के लिए ब्रह्मांड की सर्वाधिक सुंदरी जानकी को अपहृत कर लाने को उकसाती है। जंगल में जानकी को एक स्वर्ण मृग दिखाई देता है, जिसे पाने के लिए वह लालायित है। जानकी की इच्छा को पूरा करने के लिए राघव स्वर्ण मृग के पीछे दौड़ते हैं। इस बात से अनजान है कि वह महज रावण का एक छलावा है। शेष को अपने भाई राघव की मदद की गुहार सुनाई देती है। वह जानकी को लक्ष्मण रेखा पार न करने की हिदायत देकर राघव की सहायता के लिए निकल पड़ता है। और इधर रावण भिक्षा लेने के बहाने साधु का वेश धारण करके सीता को हर ले जाता है। बस उसके बाद राघव द्वारा सुग्रीव और हनुमान की मदद से लंकेश का संहार ही कहानी का क्लाइमैक्स है। इसके बीच में जटायु रावण का युद्ध, सबरी के बेर, बाली सुग्रीव का मल्ल युद्ध, रामसेतु का बनना, हनुमान द्वारा संजीवनी बूटी का लाना, इंद्रजीत और मेघानंद वध जैसे प्रसंगों को भी समेटा गया है। Adipurush के फर्स्ट लुक को काफ़ी आलोचनाओं का सामना करना पड़ा था और उसके बाद उसमें काफ़ी बदलाव किए गए, मगर मूल चीज़ें जस की तस रह गई। इसमें कोई दो राय नहीं है कि वीएफएक्स के मामले में फिल्म एक विजुअल ट्रीट साबित होती है, मगर सीजीआई की खामियां रह गई। टू डी में वीएफएक्स और सीजीआई का काम प्रभावशाली नहीं है, जबकि थ्री डी में दमदार है। सबसे बड़ी दिक्कत आती है स्क्रीन प्ले और डायलॉग्स में। मनोज मुंतशिर के लिखे डायलॉग में जहां राघव और रावण के चरित्र समृद्ध हिंदी जैसे जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी प्यारी है बोलते नजर आते हैं, वहीं दूसरी ओर बजरंग यानी देवदत्त और इंद्रजीत यानी वत्सल सेठ तेरी बाप की जलेबी बुआ का बगीचा समझा है क्या जैसे संवाद बोलकर उपहास का पात्र बन जाते हैं। निर्देशक Om Raut ने इसे मॉडर्न लुक देने के लिए रावण की लंका को ग्रेइश कौशल लुक दिया है, जो रावण की सोने की चमचमाती लंका के विपरीत हैरी पॉटर या गेम ऑफ थ्रोन्स के किले की तरह दिखते हैं। फिल्म का तीन घंटे का रन टाइम तब और खलने लगता है जब सेकंड हाफ में कहानी सिर्फ वीएफएक्स से सजे राम रावण के युद्ध में सिमट कर रह जाती है। हालांकि इंटरवल से पहले कहानी विजुअल इफेक्ट के साथ अच्छी लगती है। डायरेक्टर ने अहिल्या मेघनाद वध जैसे Ramayana के कई प्रसंगों को छोड़ दिया है। बाली और सुग्रीव के वानरों का विशुद्ध रूप दिया है, तो रावण के लुक, कॉस्ट्यूम्स और उसके शस्त्रों को कुछ ज़्यादा ही मॉडर्नाइज कर दिया गया है। रावण को एक पिशाच जैसे जीव की सवारी करते दिखाया गया है। उसके अस्त्र शस्त्र गेम ऑफ थ्रोन्स की याद दिलाते हैं। संचित अंकित बलहारा का बैकग्राउंड स्कोर दमदार है, मगर Ajay–Atul के संगीत में गाने उतने कमाल के नहीं बन पाए हैं। हाँ, जय सिया राम, राजा राम और तू है शीतल धारा सुनने में अच्छे लगते हैं। एक्टिंग के मामले में Prabhas ने राघव को संयमित और मर्यादा पुरुषोत्तम राम के रूप में निभाया है। रावण के रूप में Saif Ali Khan खूब जचते हैं, मगर डिजिटल टेक्निक से उनकी कदकाठ को कुछ ज़्यादा ही विशालकाय दिखाया गया है। जानकी के रूप में Kriti Sanon परफेक्ट रही हैं। खूबसूरत लगने के साथ साथ उन्होंने दमदार अभिनय किया है, मगर उन्हें उतना स्क्रीन स्पेस नहीं मिल पाया है। लक्ष्मण के रूप में Sunny Singh में वो तेजी नजर नहीं आती, जिसके लिए लक्ष्मण पहचाने जाते हैं। बजरंग के रूप में Devdatta ने अपनी चरित्र के साथ न्याय किया है। इंद्रजीत की भूमिका में वत्सल सेठ को अच्छा खासा स्क्रीन स्पेस मिला है, जिसे उन्होंने खूबसूरती से निभाया है। मंदोदरी के किरदार में सोनल चौहान महज दो सीन में नजर आती हैं। कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग भी तेरे बाप की, तो जलेगी भी तेरे बाप की। ये वो डायलॉग हैं जो हनुमान रावण पुत्र मेघनाथ से कहते हैं। वही एक जगह हनुमान लंका लगाने की बात कहते हैं। जब हनुमान अशोक वाटिका पहुंचते हैं तो धाकड़ासुर उनसे कहता है कि क्या यह तेरी बुआ का बगीचा है, तू अपनी जान से हाथ धोएगा। जवाब में हनुमान जी कहते हैं और मैं धकड़ा के धोऊंगा। अब हनुमान जी ऐसे डायलॉग बोलेंगे तो हाल में सीटियाँ उस वक्त ज़रूर बज जाएं, मगर धीरे धीरे आपको एहसास होगा कि आप जो उम्मीद लेकर आए थे वो उम्मीद पूरी नहीं होगी। फिल्म के डायलॉग मनोज मुंतशिर ने लिखे हैं और वो इस मेस के लिए जिम्मेदार हैं। फिल्म में दिखाया गया है कि राघव अपनी पत्नी जानकी और भाई शेष के साथ जंगल में वनवास काट रहे हैं। शूर्पणखा की नाक में शेष ने बाण चला दिया है। राम शूर्पणखा के आगे हाथ जोड़ते हैं और शूर्पणखा लंकेश को जानकी की खूबसूरती के बारे में बताती है। जानकी का अपहरण, सबरी के बेर, राघव बजरंग का मिलन, समुद्र सेतु से होते हुए फिल्म अपने आखिरी चरण युद्ध तक पहुंचती है। अब इन सीक्वेंस में बहुत सारी दिक्कतें हैं, लेकिन पहले कुछ अच्छाइयों की बात करते हैं। फर्स्ट हाफ में कई ऐसे सीन हैं जो गूंज बम्स देते हैं, जैसे राम और हनुमान का मिलन, राम सिया राम गाना और रावण का शिव जी के लिए गाया गया गाना। ये कुछ सीन आपके रोंगटे खड़े करने में कामयाब होते हैं, मगर फिल्म में इतनी दिक्कतें हैं कि आप चाह कर भी फिल्म से खुद को अटैच नहीं कर पाएंगे। पहली बात तो फिल्म में प्रचलित नाम ना इस्तेमाल करते उसके दूसरे नामों का इस्तेमाल किया गया है। लक्ष्मण को शेष कहने का क्या औचित्य था। वही राम सीता में जो बात है वो राघव और जानकी के साथ नहीं आती। मेघनाथ को इंद्रजीत, रावण को लंकेश कहकर ही हर जगह संबोधित किया गया है। जटायु एक गिद्ध था, मगर इस फिल्म में बाज दिखाया गया है। Prabhas को देखकर श्री राम की फीलिंग कम आती है, उन्हें देखकर बाहुबली की याद ज़्यादा आती है। फिल्म के राक्षस किसी गेम के विलन लगते हैं। रावण, मेघनाथ, विभीषण का लुक देखकर भी हैरानी होती है। शूर्पणखा जब मंदिरा पीते हुए मंदोदरी से बात करती हैं तब ऐसा लगता है कि काकलेट पार्टी की दो महिलाएं बात कर रही हैं। इतना ही नहीं, रावण की हाई फाई लंका में लिफ्ट भी है। फिल्म में ऐसे भी सीन हैं जो ना वाल्मीकि के Ramayana में हैं और ना तुलसीदास के रामचरितमानस में। लक्ष्मण जब मूर्छित होते हैं तो हम सभी को पता है कि वैद्य सुषेण को बुलाया जाता है, मगर इस फिल्म में संजीवनी के बारे में न सिर्फ विभीषण की पत्नी बताती है बल्कि इलाज भी वही करती है। Ramayana के एक एक सीन से लोगों की भावनाएं जुड़ी हैं जिन्हें आहत करने की ज़रूरत नहीं थी। युद्ध का सीक्वेंस बहुत बोरिंग है। लंबे लंबे सिर्फ वीएफएक्स के सीक्वेंस चल रहे हैं जहां कोई डायलॉग नहीं है। ऐसा लगता है कि किसी वीडियो गेम में हीरो और विलन की लड़ाई चल रही है। पूरी फिल्म किसी एनिमेशन फिल्म जैसी लगती है जिसमें वीएफएक्स की क्वालिटी भी खराब है। हनुमान जी का राम को पीठ पर बिठाकर उड़ान, रावण का वध, मेघनाथ और कुंभकर्ण का वध, ये सारे सीक्वेंस आपको सिर्फ और सिर्फ निराश करेंगे। अगर आप बच्चों को हिंदू महाकाव्य के बारे में जानकारी देना चाहते हैं तो उन्हें Adipurush दिखाने की ज़रूरत नहीं है। इसे आप एक फिल्म के तौर पर भले देख लें, मगर Ramayana वाली श्रद्धा के साथ ना देखें। इतने बड़े बजट में बनी ये फिल्म निराशाजनक है। बहुत कठिन होता है कठिन समय में भी सहज रहना, सरल बने रहना उससे भी दुष्कर है। विशेषकर तब जब पिता राजा रहा हो, भाई हर बात मानने को तैयार रहता हो और पत्नी का सुख इसी में हो कि वह वहीं रहे जहां पति की छाया रहे। रामकथा मनुष्य को सहज होना सिखाती है। ये यह भी सिखाती है कि तमाम धन संपत्ति, सुख, ऐश्वर्य आदि पाकर भी सरल बने रहना हो तो इसकी कुंजी कहाँ है। कुंजी है समदृशी इच्छा कछु नाही, हरष शोक भय नहीं मन माही। लेकिन सिनेमा को अब सरलता की मुंडेर भी हासिल नहीं है। वह इसी मुंडेर पर बैठा कौवा बन चुका है जिसे दादी बचपन में इस आस से दिन भर उड़ाया करती थी कि शायद उसका कांव कांव करना किसी आने वाले की सूचना ही हो। निर्देशक Om Raut की नई फिल्म Adipurush भी मुंडेर से आने वाली एक ऐसी ही आवाज़ है जो राम, सीता, लक्ष्मण, हनुमान और रावण की कहानी नहीं है। ये कहानी उन्होंने राघव, जानकी, शेष, बजरंग और लंकेश की बुनी है। इंटरवल तक ही फिल्म सुंदरकांड पार कर जाती है और उसके बाद का लंका कांड अपने आप में किसी कांड से कम नहीं है। सिनेमाई छूट के सहारे पौराणिक कथाएं कहने का इतिहास भारत में भले ही सिनेमा जितना ही पुराना है। पहली रामकथा जब पर्दे पर उतारी तो राम और सीता दोनों के किरदार एक ही कलाकार ने निभाए। राम की सौम्यता की झलक वहीं से निकली। Telugu में बनी रामकथा में राम मूंछों के साथ नजर आए और अब Telugu के तथाकथित सुपर हीरो सितारे Prabhas जब अपनी नई फिल्म के साथ सिनेमाघरों तक पहुंचे हैं तो वह मूंछों वाले राम ही बने हैं। राम को जिस दिन राजा बनना था उसका मुहूर्त नक्षत्रों की गणनाएं करके ही निकाला गया। गुरु वशिष्ठ जैसे ज्ञानी ने मुहूर्त निकाला, लेकिन वही मुहूर्त राजा दशरथ के मरण और राम के वनवास का कारण बना।
राम कथा ऐसी ही छोटी छोटी अनुभूतियों की कहानी है। ये अनुभूतियाँ कभी केवट प्रसंग में दिखती हैं, कभी सबरी के झूठे बैर में, तो कभी राम और हनुमान के मिलन में। दुश्मन सेना में आकर मरणासन्न की चिकित्सा करने वाले सुषेण वैद्य का प्रसंग विस्तार में देखें तो बड़े सामाजिक प्रभाव वाला है, लेकिन जिस सामाजिक समरसता का पाठ राम ने पढ़ाया वह यहाँ उसके पराक्रमी प्रचार के प्रपंच में खो गए हैं। फिल्म Adipurush में राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बसते हैं, लेकिन मर्यादा मुझे प्राणों से भी प्यारी है। ये तो बस एक लाइन का प्रसंग है। राम को मर्यादा पुरुषोत्तम सिद्ध करने का, जहां वह रावण से युद्ध करने के लिए अयोध्या की सेना नहीं चाहते हैं, लेकिन राम कथा के ऐसे ढेरों प्रसंग हैं जो त्रेता युग में पुरुषोत्तम को Adipurush बताए जाने का फिल्म बनाने वालों का दावा मजबूत करने में उनकी मदद कर सकते थे। छोटा भाई जब हमेशा भाभी माँ की सेवा और रक्षा में ही तत्पर रहता है तो ऐसे में बड़ा भाई अपनी पत्नी के साथ रोमानी होने का समय भी निकाल पाएगा, सोचना मुश्किल है। लेकिन फिल्म T-Series की है तो अरिजीत सिंह का गाना होना ही है, और गाना होना है तो फिर कबीर सिंह हो या राघव, फिल्म बनाने वालों का क्या फर्क पड़ता है। संगीत और इसके गीतों के साथ ही इसके संवाद भी फिल्म Adipurush की बड़ी विफलता है। इस तरह की कथाओं के लेखन में जो सहजता और सरलता विचारों को चाहिए वह इसके संवादों में है नहीं। हालांकि संवाद लिखने वाले मनोज मुंतशिर अब शुक्ला भी हो चुके हैं, लेकिन रामकथा की मानवता का ध्यान रखने में वह चूक गए हैं। फिल्म देखने के बाद ये भी समझ आता है कि फिल्म के टीजर को लेकर मचे हो हल्ले के बाद Om Raut ने इसमें कोई खास फेरबदल नहीं किया है। टीजर में दिखे सारे ग्राफिक्स, सारे स्पेशल इफेक्ट और सारे किरदार हूबहू यहाँ उपस्थित हैं। इस चक्कर में फिल्म भी ज़रूरत से ज़्यादा कहीं लंबी हो गई है। Prabhas, Kriti Sanon और Sunny Singh starrer film Adipurush की तुलना इसके पहले हिंदी में रिलीज हो चुकी राम कथाओं, खासकर रामानंद सागर के धारावाहिक Ramayana से जरूर होगी। और जब ये तुलना होगी तो सबसे पहली खामी जो इस फिल्म की लोगों को दिखेगी वह है फिल्म में जानकी बनी Kriti Sanon. उनके चेहरे पर जो भी कृत्रिम प्रयोग हो चुके हैं, उन्होंने उनके चेहरे की सौम्यता हर ली है। होंठ और नाक उनके तीखे बनाए गए हैं और मिथिला की राजकुमारी के जिस सौंदर्य को देख राम पुष्प वाटिका में मोहित हुए, उसकी छटा तक Kriti Sanon की सुंदरता में नजर नहीं आती। यही हाल Prabhas का है। हिंदी में शरद केलकर की आवाज़ पर रिजर्व लगाकर वह राम जैसा आभास तो गए, पर उनके शरीर सौंठों में ना राम जैसा ओज है और ना राम जैसा तेज और ना ही राम जैसा प्रताप। वह पूरी फिल्म में बाहुबली की तीसरी संस्करण ही ज़्यादा नजर आए हैं।
मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु दशरथ अजर बिहारी, राम सिया राम सिया राम जय जय राम। Ramayana की इस चौपाई के साथ अपने मंगल की कामना करते हुए फिल्म Adipurush के मेकर्स ने इसका बेहतरीन ट्रेलर रिलीज कर दिया है। फिल्म के टीजर और फर्स्ट लुक पोस्टर में जो गलतियां की गई थी उन सभी को सुधारते हुए भव्य सिनेमा की एक शानदार झलक दिखाई गई है। इसके साथ ही पहले कभी नहीं देखे गए वीएफएक्स और स्पेशल विजुअल इफेक्ट के जरिए भारतीय सभ्यता के इतिहास की सबसे महान गाथा Ramayana को सिनेमाई सादर श्रद्धांजलि दी गई है।
हर किरदार को नए सिरे से बहुत बारीकी से गढ़ा गया है, जो कि धार्मिक भावनाओं के अनुकूल लगता है। फिल्म Adipurush के तीन मिनट उन्नीस सेकंड का ट्रेलर भगवान हनुमान की आवाज़ के साथ शुरू होता है। इस किरदार को मराठी अभिनेता Devdatta Nage ने किया है। हनुमान जी एक गुफा में बैठकर ध्यान करते हुए हमें भगवान राम से परिचित कराते हैं। एक इंसान से भगवान बनने की कहानी कहते हैं। वो बाहुबली प्रेम Prabhas के किरदार से परिचित कराते हुए कहते हैं, एक कहानी है मेरे प्रभु श्री राम की, उनकी जो मानव से भगवान बन गए, जिनका जीवन था मर्यादा का उत्सव, राम था राघव, जिनके धर्म ने तोड़ दिया अधर्म का अहंकार, गाथा उस रघुनंदन की। युग युगांतर से जीवित और जागृत यह कहानी है Ramayana की। इस दौरान श्री राम, सीता जी, लक्ष्मण के किरदारों की झलक दिखाई जाती है। फिल्म में अभिनेत्री Kriti Sanon ने सीता जी और अभिनेता Sunny Singh निज्जर ने लक्ष्मण का किरदार किया है। इसके बाद रावण का किरदार कर रहे अभिनेता Saif Ali Khan की आवाज़ गूंजती है। वो कहते हैं, भिक्षा भिक्षा देही भिक्षा। यह Ramayana का सबसे अहम सीन है, जब रावण सीता हरण यानी किडनैप करता है, इसके लिए मायावी हिरण का सहारा लेता है। यही घटना Ramayana में राम और रावण के बीच युद्ध का आधार है। यहाँ रावण बने Saif Ali Khan की झलक दिखाई जाती है। उनके किरदार में बहुत सुधार किया गया है, वरना टीजर में हॉलीवुड के किसी विलन की तरह उनको दिखाया गया था। लंबे बाल और दाढ़ी के साथ माथे पर लाल टीका लगाए साधु के वेश में वो सम्मोहित करते हैं। इसके बाद सीता हरण और रावण जटायु युद्ध की एक छोटी सी झलक दिखाई जाती है। अशोक वाटिका में निराश बैठी सीता जी की झलक भावुक करने वाली है। ट्रेलर के अगले फ्रेम में श्री राम और सीता जी के बीच के अद्भुत प्रेम को दिखाया गया है। अभी तक Ramayana पर जितने भी सीरियल या फिल्में बनी हैं, उनमें प्रेम पक्ष पर कभी इतने विस्तार से प्रकाश नहीं डाला गया है। Om Raut ने इस पक्ष को शामिल करके साहस का काम किया है, क्योंकि श्री राम को तो लोग मर्यादा पुरुषोत्तम मानते हैं। सीता हरण के बाद प्रभु श्री राम परेशान हैं। उनको पता चल चुका है कि रावण ने ही ये दुस्साहस किया है। उनके साथ अपनी सेना भेजने और युद्ध करने के लिए कई राज्यों के राजा ऑफर करते हैं, लेकिन वे इसे मर्यादा के विरुद्ध मानते हैं। लक्ष्मण कहते हैं कि क्या उनको मर्यादा उनकी भाभी माँ के प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है। इस पर श्री राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है। इसके बाद भगवान श्री राम के नाम का जय घोष होता है। तेरे ही भरोसे हैं हम, तेरे ही सहारे, दुविधा की घड़ी में मन तुझको ही पुकारे। तेरे ही बल से है बल हमारा, तू ही करेगा मंगल हमारा। मंत्रों से बढ़कर तेरा नाम, जय श्री राम जय श्री राम राजा राम, जय श्री राम राजा राम। सबरी और राम के मिलन के अद्भुत क्षण को भी ट्रेलर में शामिल किया गया है। Ramayana में इस मिलन के जरिए सामाजिक समानता का संदेश दिया गया था। फिल्म में भी श्री राम सबरी से कहते हैं, हम जन्म से नहीं कर्म से छोटे या बड़े होते हैं। फिल्म के ट्रेलर के अगले फ्रेम में युद्ध की तैयारियों के सीन दिखाए जाते हैं। पहले सीन में हनुमान जी की शक्ति से परिचय कराया जाता है। उनको संजीवनी के लिए पर्वत उठाए उड़ते हुए दिखाया जाता है। इसके बाद जंगल के जानवरों से बनी सेना दिखाई जाती है। इसमें बंदर और भालू शामिल हैं। अंगद को श्री राम के दूत के रूप में श्रीलंका जाते दिखाया जाता है। वो माता सीता से मिलते हैं, जहां वो कहती हैं, राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था, अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा। अंगद को लंका दहन करते हुए भी दिखाया गया है। गाड़ दो अहंकार की छाती में विजय भगवा ध्वज, श्री राम के इस उद्देश्य के साथ युद्ध का बिगुल बज जाता है। राम की सेना लंका पर चढ़ाई कर देती है। बुराई पर अच्छाई की जीत के लिए हुई इस लड़ाई को श्री राम और उनकी सेना ने लड़ा था। उसका जो भी संदेश था उसे फिल्म में पूरी तरह दिखाने की कोशिश की गई है। इसके लिए वीएफएक्स और स्पेशल विजुअल इफेक्ट्स का बेहतरीन इस्तेमाल किया गया है। Om Raut और उनकी टीम ने इस मामले में एक नई लकीर खींची है। ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा, भगवान राम की विभिन्न भावनाओं को चित्रित करने के लिए प्रयुक्त भाषा और शब्दों का चयन सावधानी से किया गया है। जब वह क्रोधित होते हैं, विनम्र होते हैं, प्यार करते हैं, तो हर संवाद उनके व्यक्तित्व का एक अलग पक्ष दिखाता है। इसमें क्षमा से लेकर प्रतिशोध तक की असंख्य भावनाएं छिपी होती हैं। इसमें कई विस्मयकारी दृश्य और क्षण हैं। फिल्म में Prabhas, शरद केलकर और मनोज मुंतशिर की तिकड़ी का कमाल साफ नजर आ रहा है। मनोज के लिखे शब्द, शरद की आवाज़ और Prabhas का ओरा इसे भव्य बना रहा है। बाहुबली के बाद दूसरी बार Sharad pan India superstar Prabhas के लिए अपनी आवाज़ दे रहे हैं। निश्चित तौर पर इसका फायदा मिलने वाला है। सबसे बड़ी बात, इस फिल्म के मेकर्स उन सभी गलतियों को सुधारा है जिसकी वजह से लोग नाराज थे। जितना संभव हो पाया है उन्होंने इसे वास्तविक दिखाने की कोशिश की है। यही वजह है कि कहा जा रहा है कि ट्रेलर अपनी गलतियां सुधार के मेकर्स ने अपने सारे पाप धो लिए हैं। इसकी भव्यता बड़े पर्दे अधिक दिखती है, खासकर थ्री में इसका इफेक्ट अलग ही नजर आने वाला है। Prabhas की मच अवांटेड फिल्म Adipurush का ट्रेलर रिलीज हो गया है। इसमें भगवान श्री राम के रोल में दिखेंगे। Kriti Sanon सीता के रोल में नजर आएंगी। मूवी के लुक, पोस्टर और टीजर की पहले से काफ़ी चर्चा है। ट्रेलर को सोशल मीडिया पर अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। ये फिल्म 16 जून को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। राम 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 की गूंज के साथ वो पल आ ही गया जिसका मूवी लवर्स को बेसब्री से इंतजार था। बाहुबली एक्टर Prabhas की मच अवांटेड फिल्म Adipurush का ट्रेलर रिलीज हो गया है। रामकथा पर आधारित डायरेक्टर Om Raut की ये बिग बजट मूवी 16 जून को रिलीज होगी। इसमें Prabhas राम, Kriti Sanon सीता और Sunny Singh लक्ष्मण और Saif Ali Khan रावण के रोल में दिखेंगे। ट्रेलर को सोशल मीडिया पर शानदार रिस्पांस मिल रहा है। ट्रेलर को देखने के बाद फैंस जय श्री राम जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं। Prabhas फैंस ने अभी से फिल्म को सुपर डुपर हिट बता दिया है। उनके मुताबिक ये फिल्म इंडिया की सबसे बड़ी हिट बनेगी। Prabhas को फैंस ने मेगा स्टार बताया है। यूजर्स का कहना है, फिल्म में Prabhas राम के कैरेक्टर को निभा नहीं रहे बल्कि जी रहे हैं। रामचरितमानस की चौपाई से शुरू होता है ट्रेलर, जहां हनुमान अपने राघव का गुणगान कर रहे हैं। वह अपने प्रभु श्री राम की कहानी बताते हैं। फिल्म में उस रघुनंदन की गाथा दिखाई जाएगी जो मानव से भगवान बन गए, जिनका जीवन मर्यादा का उत्साह था, जिसके धर्म ने अधर्म का अहंकार तोड़ा। ट्रेलर में सीता हरण की झलक दिखी है।
राम सीता के प्रेम, उनके वनवास के अलावा राम का लंका जाकर सीता को वापस लाने की कहानी दिखाई जाएगी। राम रावण युद्ध के कुछ सीन दिखे हैं, क्योंकि टीजर रिलीज के बाद रावण बने सैफ के लुक पर हंगामा हुआ था, इसलिए मेकर्स ने ट्रेलर में उनके लुक को सीक्रेट रखने की कोशिश की है। Adipurush पैन इंडिया फिल्म है, ये हिंदी के अलावा कई भाषाओं में रिलीज हो रही है। मूवी में वत्सल सेठ भी अहम रोल में दिखेंगे। हनुमान जी का रोल Devdatta Nage कर रहे हैं। ये पहली बार है जब Prabhas और कृति की जोड़ी बनी है। पर्दे पर उनकी फ्रेश पेयरिंग देखने को मिलेगी। दोनों साथ में अच्छे दिख रहे हैं, तभी मीडिया में उनके लिंक अप्स की भी खबरें हैं। और हालांकि Prabhas कृति दोनों ने अफेयर की खबरों को गलत बताया है। Adipurush का जब से motion poster सामने आया था तभी से फिल्म विवादों में थी। सबसे पहले फिल्म के पोस्टर पर हंगामा मचा, इसे कॉपी बताया गया। एनिमेशन स्टूडियो वानर सेना स्टूडियोज ने Adipurush की टीम पर उनके काम को चुराने का आरोप लगाया था। टीजर रिलीज होने के बाद मूवी में वीएफएक्स की घटिया क्वालिटी को लोगों ने आड़े हाथों में लिया। इंटरनेट पर ढेरों मेम्स वायरल हुए हैं लोगों की खराब प्रतिक्रिया के। Adipurush ट्रेलर में दिखाया गया है कि फिल्म की कहानी Ramayana पर बेस्ड है। भगवान राम का वनवास जाना, सीता से बिछड़ना, हनुमान जी का सीता की खोज करना और सबसे आखिर में लंकेश की झलक खौफनाक देखने को मिली है। अगर वीएफएक्स की बात करें तो काफ़ी बदलाव हुआ है। कई सीन्स ऐसे हैं कि आपको रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कुछ और चेंजेस किए गए हैं, जैसे सीता यानी Kriti Sanon की मांग में सिंदूर नजर आ रहा है। सबके कपड़े भी पहले से काफ़ी अलग हैं। ये बदलाव इसलिए हुए हैं क्योंकि इससे पहले जब टीजर फिल्म का टीजर आया था तब लोगों ने इसका वीएफएक्स घटिया क्वालिटी का लगा था। कई लोगों ने राम से लेकर सीता तक के कपड़ों पर भी आपत्ति जताई थी। अब सारे बदलाव करने के बाद फाइनली ट्रेलर जारी कर दिया गया है। Om Raut के डायरेक्शन में बनी Adipurush में Prabhas, Kriti Sanon, Saif Ali Khan, Sunny Singh और वत्सल सेठ ने अहम भूमिकाएं निभाई हैं। ये मूवी 16 जून 2023 को थिएटर्स में थ्री डी में वर्ल्ड वाइड रिलीज हो रही है। आप इसे हिंदी के अलावा Telugu, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषा में भी देख सकते हैं। Prabhas की इस फिल्म की अनाउंसमेंट साल 2020 के एक ऑफिशियल motion poster के जरिए हुई थी। इसका म्यूजिक Ajay–Atul ने तैयार किया है। फिल्म का बजट 700 करोड़ रुपए से ज़्यादा बताया जा रहा है, जो अब तक की सबसे महंगी Indian movie है। जब से मूवी बन रही थी तब से ही फैंस की बहुत सारी उम्मीदें जुड़ी हुई थी, लेकिन जब 2 अक्टूबर 2022 को Adipurush का टीजर आया तो सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया। इसके स्पेशल इफेक्ट को लेकर खूब आलोचना हुई। फिल्म पहले 11 अगस्त 2022 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा की वजह से इसे पोस्टपोन कर दिया गया था। इसके बाद विजुअल इफेक्ट पर फिर से काम करने के लिए इसकी रिलीज में इतनी देरी हो गई। Adipurush हाल ही में Prabhas की फिल्म Adipurush के टीजर के आने के बाद से शब्द बहुत चर्चा में है। कहीं Saif Ali Khan को रावण बनाए गए, कहीं हिंदू देवी देवताओं के पहनावे सहित कई बातों को लेकर फिल्म विवादों में फंसती नजर आ रही है। दर्शक Saif Ali Khan को रावण का रोल करते देख निराश हैं।
दर्शक कहीं रावण की दाढ़ी, कहीं रावण के हेयर स्टाइल तो कहीं रावण के विमान पुष्पक पुष्पक को लेकर जमकर इसकी निंदा कर रहे हैं। लगभग 500 करोड़ लागत की इस फिल्म में भारी वीएफएक्स का इस्तेमाल किया गया है, जो कि लोगों को आकर्षित नहीं कर पा रहा है। इतने भारी वीएफएक्स के इस्तेमाल को देख दर्शक इसे कोई कार्टून फिल्म बता रहे हैं। अब जब Adipurush शब्द इतना चर्चा में है तो आइए जानते हैं कि Adipurush के बारे में कि ये क्या होता है Adipurush. Adipurush दो शब्दों आदि और पुरुष से मिलकर बना है। आदि पुरुष मूल पुरुष को कहा जाता है। सबसे पहला पुरुष किसी वंश या साम्राज्य की पहली कड़ी को आदि पुरुष कहा जाता है, जिससे किसी वंश की शुरुआत होती है। इसका दूसरा अर्थ परमेश्वर से भी होता है, क्योंकि संपूर्ण सृष्टि को बनाने वाला ईश्वर ही है, जो सभी जीव उसी की संतानें हैं। चूँकि श्री राम भगवान विष्णु जी के अवतार थे, अतः फिल्म का टाइटल Adipurush रखने का कारण यह भी हो सकता है। अभी तक Ramayana में हम जिस श्री राम को सुनते या देखते आए हैं, उनको मर्यादा पुरुषोत्तम दिखाया गया है, जिसका मतलब होता है अपनी मर्यादा में रहने वाला और पुरुषों में सबसे उत्तम पुरुष। श्री राम को एक आदर्श पुरुष के रूप में देखा जाता है। पुरुषों में सबसे उत्तम पुरुष श्री राम जी को ही कहा गया है, लेकिन फिल्म में राम जी के योद्धा पक्ष को दर्शाया गया है। फिल्म के निर्देशक Om Raut का कहना है कि पूरी Ramayana को फिल्म में तीन घंटे में दर्शाना असंभव था, इसलिए सीता हरण से लेकर रावण वध तक का कांड ही इससे इसमें चित्रित किया गया है। फिल्म अगले साल 12 जनवरी को रिलीज होने वाली थी।
राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था, अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा। राम भक्त हनुमान के सामने जानकी द्वारा कहा गया संवाद ही Adipurush की कहानी का सेंट्रल थीम है। बचपन से हम Ramayana और रामलीलाओं में राघव द्वारा अन्याय पर न्याय की जीत वाली इस महान गाथा को देखते, सुनते और पढ़ते आए हैं। तानाजी के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार पा चुके Om Raut ने निसंदेह आज की जनरेशन के लिए इस महाकाव्य को भव्य स्केल पर बड़े पर्दे पर साकार किया है। मगर वो यह समझने में चूक गए कि दशकों से हम जिस Ramayana को देखने सुनने के आदी हैं, उसकी एक बहुत ही मजबूत छवि हमारे दिलों में बसती है। ऐसे में उस छवि के साथ एक्सपेरिमेंट में सावधानी बरतना जरूरी है। कहानी की शुरुआत महर्षि वाल्मीकि की Ramayana की तर्ज पर ही होती है, जहां राम सिया राम गीत के माध्यम से बैकड्रॉप में राम और सीता का विवाह कैकेयी द्वारा राजा दशरथ से तीन वचन की मांग, राम सीता लक्ष्मण का वनवास, छोटे भाई भरत द्वारा बड़े भाई की पादुकाएं ले जाना जैसे प्रसंग दर्शाए गए हैं। राघव यानी Prabhas अपनी पत्नी जानकी यानी Kriti Sanon और शेष यानी Sunny Singh के साथ पिता के दिए गए वचनों का पालन करने के लिए वनवास काट रहे हैं। उधर लंका में रावण की बहन अपनी कटी हुई नाक लेकर भाई लंकापति रावण यानी Saif Ali Khan के पास जाकर विलाप करती है। वह भाई को प्रतिशोध के लिए ब्रह्मांड की सर्वाधिक सुंदरी जानकी को अपहृत कर लाने को उकसाती है। जंगल में जानकी को एक स्वर्ण मृग दिखाई देता है, जिसे पाने के लिए वह लालायित है। जानकी की इच्छा को पूरा करने के लिए राघव स्वर्ण मृग के पीछे दौड़ते हैं।
इस बात से अनजान है कि वह महज रावण का एक छलावा है। शेष को अपने भाई राघव की मदद की गुहार सुनाई देती है। वह जानकी को लक्ष्मण रेखा पार न करने की हिदायत देकर राघव की सहायता के लिए निकल पड़ता है और इधर रावण भिक्षा लेने के बहाने साधु का वेश धारण करके सीता को हर ले जाता है। बस उसके बाद राघव द्वारा सुग्रीव और हनुमान की मदद से लंकेश का संहार ही कहानी का क्लाइमैक्स है। इसके बीच में जटायु रावण का युद्ध, सबरी के बेर, बाली सुग्रीव का मल्ल युद्ध, रामसेतु का बनना, हनुमान द्वारा संजीवनी बूटी का लाना, इंद्रजीत और मेघानंद वध जैसे प्रसंगों को भी समेटा गया है। Adipurush के फर्स्ट लुक को काफ़ी आलोचनाओं का सामना करना पड़ा था और उसके बाद उसमें काफ़ी बदलाव किए गए, मगर मूल चीज़ें जस की तस रह गई। इसमें कोई दो राय नहीं है कि वीएफएक्स के मामले में फिल्म एक विजुअल ट्रीट साबित होती है, मगर सीजीआई की खामियां रह गई। टू डी में वीएफएक्स और सीजीआई का काम प्रभावशाली नहीं है, जबकि थ्री डी में दमदार है। सबसे बड़ी दिक्कत आती है स्क्रीन प्ले और डायलॉग्स में। मनोज मुंतशिर के लिखे डायलॉग में जहां राघव और रावण के चरित्र समृद्ध हिंदी जैसे जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी प्यारी है बोलते नजर आते हैं, वहीं दूसरी ओर बजरंग यानी देवदत्त और इंद्रजीत यानी वत्सल सेठ तेरी बाप की जलेबी बुआ का बगीचा समझा है क्या जैसे संवाद बोलकर उपहास का पात्र बन जाते हैं। निर्देशक Om Raut ने इसे मॉडर्न लुक देने के लिए रावण की लंका को ग्रेइश कौशल लुक दिया है, जो रावण की सोने की चमचमाती लंका के विपरीत हैरी पॉटर या गेम ऑफ थ्रोन्स के किले की तरह दिखते हैं। फिल्म का तीन घंटे का रन टाइम तब और खलने लगता है जब सेकंड हाफ में कहानी सिर्फ वीएफएक्स से सजे राम रावण के युद्ध में सिमट कर रह जाती है। हालांकि इंटरवल से पहले कहानी विजुअल इफेक्ट के साथ अच्छी लगती है। डायरेक्टर ने अहिल्या मेघनाद वध जैसे Ramayana के कई प्रसंगों को छोड़ दिया है, बाली और सुग्रीव के वानरों का विशुद्ध रूप दिया है, तो रावण के लुक, कॉस्ट्यूम्स और उसके शस्त्रों को कुछ ज़्यादा ही मॉडर्नाइज कर दिया गया है। रावण को एक पिशाच जैसे जीव की सवारी करते दिखाया गया है। उसके अस्त्र शस्त्र गेम ऑफ थ्रोन्स की याद दिलाते हैं। संचित अंकित बलहारा का बैकग्राउंड स्कोर दमदार है, मगर Ajay–Atul के संगीत में गाने उतने कमाल के नहीं बन पाए हैं। हाँ, जय सिया राम, राजा राम और तू है शीतल धारा सुनने में अच्छे लगते हैं। एक्टिंग के मामले में Prabhas ने राघव को संयमित और मर्यादा पुरुषोत्तम राम के रूप में निभाया है। रावण के रूप में Saif Ali Khan खूब जचते हैं, मगर डिजिटल टेक्निक से उनकी कदकाठ को कुछ ज़्यादा ही विशालकाय दिखाया गया है। जानकी के रूप में Kriti Sanon परफेक्ट रही हैं। खूबसूरत लगने के साथ साथ उन्होंने दमदार अभिनय किया है, मगर उन्हें उतना स्क्रीन स्पेस नहीं मिल पाया है। लक्ष्मण के रूप में Sunny Singh में वो तेजी नज़र नहीं आती, जिसके लिए लक्ष्मण पहचाने जाते हैं। बजरंग के रूप में देवदत्त ने अपनी चरित्र के साथ न्याय किया है। इंद्रजीत की भूमिका में वत्सल सेठ को अच्छा खासा स्क्रीन स्पेस मिला है, जिसे उन्होंने खूबसूरती से निभाया है। मंदोदरी के किरदार में सोनल चौहान महज दो सीन में नजर आती हैं। कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग भी तेरे बाप की, तो जलेगी भी तेरे बाप की। ये वो डायलॉग हैं जो हनुमान रावण पुत्र मेघनाथ से कहते हैं। वही एक जगह हनुमान लंका लगाने की बात कहते हैं। जब हनुमान अशोक वाटिका पहुंचते हैं तो धाकड़ासुर उनसे कहता है कि क्या यह तेरी बुआ का बगीचा है, तू अपनी जान से हाथ धोएगा। जवाब में हनुमान जी कहते हैं और मैं धकड़ा के धोऊंगा।
अब हनुमान जी ऐसे डायलॉग बोलेंगे तो हाल में सीटियाँ उस वक्त ज़रूर बज जाएँ, मगर धीरे धीरे आपको एहसास होगा कि आप जो उम्मीद लेकर आए थे वो उम्मीद पूरी नहीं होगी। फिल्म के डायलॉग मनोज मुंतशिर ने लिखे हैं और वो इस मेस के लिए जिम्मेदार हैं। फिल्म में दिखाया गया है कि राघव अपनी पत्नी जानकी और भाई शेष के साथ जंगल में वनवास काट रहे हैं। शूर्पणखा की नाक में शेष ने बाण चला दिया है। राम शूर्पणखा के आगे हाथ जोड़ते हैं और शूर्पणखा लंकेश को जानकी की खूबसूरती के बारे में बताती है। जानकी का अपहरण, सबरी के बेर, राघव बजरंग का मिलन, समुद्र सेतु से होते हुए फिल्म अपने आखिरी चरण युद्ध तक पहुंचती है। अब इन सीक्वेंस में बहुत सारी दिक्कतें हैं, लेकिन पहले कुछ अच्छाइयों की बात करते हैं। फर्स्ट हाफ में कई ऐसे सीन हैं जो गूंज बम्स देते हैं, जैसे राम और हनुमान का मिलन, राम सिया राम गाना और रावण का शिव जी के लिए गाया गया गाना। ये कुछ सीन आपके रोंगटे खड़े करने में कामयाब होते हैं, मगर फिल्म में इतनी दिक्कतें हैं कि आप चाह कर भी फिल्म से खुद को अटैच नहीं कर पाएंगे। पहली बात तो फिल्म में प्रचलित नाम ना इस्तेमाल करते उसके दूसरे नामों का इस्तेमाल किया गया है। लक्ष्मण को शेष कहने का क्या औचित्य था। वही राम सीता में जो बात है वो राघव और जानकी के साथ नहीं आती। मेघनाथ को इंद्रजीत, रावण को लंकेश कहकर ही हर जगह संबोधित किया गया है। जटायु एक गिद्ध था, मगर इस फिल्म में बाज दिखाया गया है। Prabhas को देखकर श्री राम की फीलिंग कम आती है, उन्हें देखकर बाहुबली की याद ज़्यादा आती है। फिल्म के राक्षस किसी गेम के विलन लगते हैं। रावण, मेघनाथ, विभीषण का लुक देखकर भी हैरानी होती है। शूर्पणखा जब मंदिरा पीते हुए मंदोदरी से बात करती हैं तब ऐसा लगता है कि काकलेट पार्टी की दो महिलाएं बात कर रही हैं। इतना ही नहीं, रावण की हाई फाई लंका में लिफ्ट भी है। फिल्म में ऐसे भी सीन हैं जो ना वाल्मीकि के Ramayana में हैं और ना तुलसीदास के रामचरितमानस में। लक्ष्मण जब मूर्छित होते हैं तो हम सभी को पता है कि वैद्य सुषेण को बुलाया जाता है, मगर इस फिल्म में संजीवनी के बारे में न सिर्फ विभीषण की पत्नी बताती है बल्कि इलाज भी वही करती है। Ramayana के एक एक सीन से लोगों की भावनाएं जुड़ी हैं जिन्हें आहत करने की ज़रूरत नहीं थी। युद्ध का सीक्वेंस बहुत बोरिंग है। लंबे लंबे सिर्फ वीएफएक्स के सीक्वेंस चल रहे हैं जहां कोई डायलॉग नहीं है। ऐसा लगता है कि किसी वीडियो गेम में हीरो और विलन की लड़ाई चल रही है। पूरी फिल्म किसी एनिमेशन फिल्म जैसी लगती है जिसमें वीएफएक्स की क्वालिटी भी खराब है। हनुमान जी का राम को पीठ पर बिठाकर उड़ान, रावण का वध, मेघनाथ और कुंभकर्ण का वध, ये सारे सीक्वेंस आपको सिर्फ और सिर्फ निराश करेंगे। अगर आप बच्चों को हिंदू महाकाव्य के बारे में जानकारी देना चाहते हैं तो उन्हें Adipurush दिखाने की ज़रूरत नहीं है। इसे आप एक फिल्म के तौर पर भले देख लें, मगर Ramayana वाली श्रद्धा के साथ ना देखें। इतने बड़े बजट में बनी ये फिल्म निराशाजनक है। बहुत कठिन होता है कठिन समय में भी सहज रहना, सरल बने रहना उससे भी दुष्कर है। विशेषकर तब जब पिता राजा रहा हो, भाई हर बात मानने को तैयार रहता हो और पत्नी का सुख इसी में हो कि वह वहीं रहे जहां पति की छाया रहे। रामकथा मनुष्य को सहज होना सिखाती है। ये यह भी सिखाती है कि तमाम धन संपत्ति, सुख ऐश्वर्य आदि पाकर भी सरल बने रहना हो तो इसकी कुंजी कहाँ है? कुंजी है समदृशी इच्छा कछु नाही, हरष शोक भय नहीं मन माही। लेकिन सिनेमा को अब सरलता की मुंडेर भी हासिल नहीं है। वह इसी मुंडेर पर बैठा कौवा बन चुका है, जिसे दादी बचपन में इस आस से दिन भर उड़ाया करती थी कि शायद उसका कांव कांव करना किसी आने वाले की सूचना ही हो। निर्देशक Om Raut की नई फिल्म Adipurush भी मुंडेर से आने वाली एक ऐसी ही आवाज़ है, जो राम, सीता, लक्ष्मण, हनुमान और रावण की कहानी नहीं है। ये कहानी उन्होंने राघव, जानकी, शेष, बजरंग और लंकेश की बुनी है। इंटरवल तक ही फिल्म सुंदरकांड पार कर जाती है और उसके बाद का लंका कांड अपने आप में किसी कांड से कम नहीं है। सिनेमाई छूट के सहारे पौराणिक कथाएं कहने का इतिहास भारत में भले ही सिनेमा जितना ही पुराना है। पहली रामकथा जब पर्दे पर उतारी तो राम और सीता दोनों के किरदार एक ही कलाकार ने निभाए। राम की सौम्यता की झलक वहीं से निकली। Telugu में बनी रामकथा में राम मूंछों के साथ नजर आए और अब Telugu के तथाकथित सुपर हीरो सितारे Prabhas जब अपनी नई फिल्म के साथ सिनेमाघरों तक पहुंचे हैं तो वह मूंछों वाले राम ही बने हैं। राम को जिस दिन राजा बनना था उसका मुहूर्त नक्षत्रों की गणनाएं करके ही निकाला गया। गुरु वशिष्ठ जैसे ज्ञानी ने मुहूर्त निकाला, लेकिन वही मुहूर्त राजा दशरथ के मरण और राम के वनवास का कारण बना। राम कथा ऐसी ही छोटी छोटी अनुभूतियों की कहानी है। ये अनुभूतियाँ कभी केवट प्रसंग में दिखती हैं, कभी सबरी के झूठे बेर में, तो कभी राम और हनुमान के मिलन में। दुश्मन सेना में आकर मरणासन्न की चिकित्सा करने वाले सुषेण वैद्य का प्रसंग विस्तार में देखें तो बड़े सामाजिक प्रभाव वाला है, लेकिन जिस सामाजिक समरसता का पाठ राम ने पढ़ाया वह यहाँ उसके पराक्रमी प्रचार के प्रपंच में खो गए हैं। फिल्म Adipurush में राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बसते हैं, लेकिन मर्यादा मुझे प्राणों से भी प्यारी है। ये तो बस एक लाइन का प्रसंग है। राम को मर्यादा पुरुषोत्तम सिद्ध करने का, जहां वह रावण से युद्ध करने के लिए अयोध्या की सेना नहीं चाहते हैं, लेकिन राम कथा के ऐसे ढेरों प्रसंग हैं जो त्रेता युग में पुरुषोत्तम को Adipurush बताए जाने का फिल्म बनाने वालों का दावा मजबूत करने में उनकी मदद कर सकते थे। छोटा भाई जब हमेशा भाभी माँ की सेवा और रक्षा में ही तत्पर रहता है तो ऐसे में बड़ा भाई अपनी पत्नी के साथ रोमानी होने का समय भी निकाल पाएगा, सोचना मुश्किल है। लेकिन फिल्म T-Series की है तो अरिजीत सिंह का गाना होना ही है, और गाना होना है तो फिर कबीर सिंह हो या राघव, फिल्म बनाने वालों का क्या फर्क पड़ता है। संगीत और इसके गीतों के साथ ही इसके संवाद भी फिल्म Adipurush की बड़ी विफलता है। इस तरह की कथाओं के लेखन में जो सहजता और सरलता विचारों को चाहिए वह इसके संवादों में है नहीं। हालांकि संवाद लिखने वाले मनोज मुंतशिर अब शुक्ला भी हो चुके हैं, लेकिन रामकथा की मानवता का ध्यान रखने में वह चूक गए हैं। फिल्म देखने के बाद ये भी समझ आता है कि फिल्म के टीजर को लेकर मचे हो हल्ले के बाद Om Raut ने इसमें कोई खास फेरबदल नहीं किया है। टीजर में दिखे सारे ग्राफिक्स, सारे स्पेशल इफेक्ट और सारे किरदार हूबहू यहाँ उपस्थित हैं। इस चक्कर में फिल्म भी ज़रूरत से ज़्यादा कहीं लंबी हो गई है। Prabhas, Kriti Sanon और Sunny Singh starrer film Adipurush की तुलना इसके पहले Hindi में रिलीज हो चुकी राम कथाओं, खासकर रामानंद सागर के धारावाहिक Ramayana से जरूर होगी।
और जब ये तुलना होगी तो सबसे पहली खामी जो इस फिल्म की लोगों को दिखेगी वह है फिल्म में जानकी बनी Kriti Sanon. उनके चेहरे पर जो भी कृत्रिम प्रयोग हो चुके हैं, उन्होंने उनके चेहरे की सौम्यता हर ली है। होंठ और नाक उनके तीखे बनाए गए हैं और मिथिला की राजकुमारी के जिस सौंदर्य को देख राम पुष्प वाटिका में मोहित हुए, उसकी छटा तक Kriti Sanon की सुंदरता में नजर नहीं आती। यही हाल Prabhas का है। हिंदी में शरद केलकर की आवाज़ पर रिजर्व लगाकर वह राम जैसा आभास तो गए, पर उनके शरीर सौंठों में ना राम जैसा ओज है और ना राम जैसा तेज और ना ही राम जैसा प्रताप। वह पूरी फिल्म में बाहुबली की तीसरी संस्करण ही ज़्यादा नजर आए हैं।
मंगल भवन अमंगल हारी, द्रबहु दशरथ अजर बिहारी, राम सिया राम सिया राम जय जय राम। Ramayana की इस चौपाई के साथ अपने मंगल की कामना करते हुए फिल्म Adipurush के मेकर्स ने इसका बेहतरीन ट्रेलर रिलीज कर दिया है। फिल्म के टीजर और फर्स्ट लुक पोस्टर में जो गलतियां की गई थी उन सभी को सुधारते हुए भव्य सिनेमा की एक शानदार झलक दिखाई गई है। इसके साथ ही पहले कभी नहीं देखे गए वीएफएक्स और स्पेशल विजुअल इफेक्ट के जरिए भारतीय सभ्यता के इतिहास की सबसे महान गाथा Ramayana को सिनेमाई सादर श्रद्धांजलि दी गई है। हर किरदार को नए सिरे से बहुत बारीकी से गढ़ा गया है, जो कि धार्मिक भावनाओं के अनुकूल लगता है। फिल्म Adipurush के तीन मिनट उन्नीस सेकंड का ट्रेलर भगवान हनुमान की आवाज़ के साथ शुरू होता है। इस किरदार को मराठी अभिनेता Devdatta Nage ने किया है। हनुमान जी एक गुफा में बैठकर ध्यान करते हुए हमें भगवान राम से परिचित कराते हैं। एक इंसान से भगवान बनने की कहानी कहते हैं। वो बाहुबली प्रेम Prabhas के किरदार से परिचित कराते हुए कहते हैं, एक कहानी है मेरे प्रभु श्री राम की, उनकी जो मानव से भगवान बन गए, जिनका जीवन था मर्यादा का उत्सव, राम था राघव, जिनके धर्म ने तोड़ दिया अधर्म का अहंकार, गाथा उस रघुनंदन की। युग युगांतर से जीवित और जागृत यह कहानी है Ramayana की। इस दौरान श्री राम, सीता जी, लक्ष्मण के किरदारों की झलक दिखाई जाती है। फिल्म में अभिनेत्री Kriti Sanon ने सीता जी और अभिनेता Sunny Singh निज्जर ने लक्ष्मण का किरदार किया है। इसके बाद रावण का किरदार कर रहे अभिनेता Saif Ali Khan की आवाज़ गूंजती है। वो कहते हैं, भिक्षा भिक्षा देही भिक्षा। यह Ramayana का सबसे अहम सीन है, जब रावण सीता हरण यानी किडनैप करता है, इसके लिए मायावी हिरण का सहारा लेता है। यही घटना Ramayana में राम और रावण के बीच युद्ध का आधार है। यहाँ रावण बने Saif Ali Khan की झलक दिखाई जाती है। उनके किरदार में बहुत सुधार किया गया है, वरना टीजर में हॉलीवुड के किसी विलन की तरह उनको दिखाया गया था। लंबे बाल और दाढ़ी के साथ माथे पर लाल टीका लगाए साधु के वेश में वो सम्मोहित करते हैं। इसके बाद सीता हरण और रावण जटायु युद्ध की एक छोटी सी झलक दिखाई जाती है। अशोक वाटिका में निराश बैठी सीता जी की झलक भावुक करने वाली है। ट्रेलर के अगले फ्रेम में श्री राम और सीता जी के बीच के अद्भुत प्रेम को दिखाया गया है। अभी तक Ramayana पर जितने भी सीरियल या फिल्में बनी हैं, उनमें प्रेम पक्ष पर कभी इतने विस्तार से प्रकाश नहीं डाला गया है। Om Raut ने इस पक्ष को शामिल करके साहस का काम किया है, क्योंकि श्री राम को तो लोग मर्यादा पुरुषोत्तम मानते हैं। सीता हरण के बाद प्रभु श्री राम परेशान हैं। उनको पता चल चुका है कि रावण ने ही ये दुस्साहस किया है। उनके साथ अपनी सेना भेजने और युद्ध करने के लिए कई राज्यों के राजा ऑफर करते हैं, लेकिन वे इसे मर्यादा के विरुद्ध मानते हैं। लक्ष्मण कहते हैं कि क्या उनको मर्यादा उनकी भाभी माँ के प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है। इस पर श्री राम कहते हैं कि जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी ज़्यादा प्रिय है। इसके बाद भगवान श्री राम के नाम का जय घोष होता है। तेरे ही भरोसे हैं हम, तेरे ही सहारे, दुविधा की घड़ी में मन तुझको ही पुकारे, तेरे ही बल से है बल हमारा, तू ही करेगा मंगल हमारा, मंत्रों से बढ़कर तेरा नाम, जय श्री राम जय श्री राम राजा राम, जय श्री राम राजा राम। सबरी और राम के मिलन के अद्भुत क्षण को भी ट्रेलर में शामिल किया गया है। Ramayana में इस मिलन के जरिए सामाजिक समानता का संदेश दिया गया था। फिल्म में भी श्री राम सबरी से कहते हैं, हम जन्म से नहीं कर्म से छोटे या बड़े होते हैं। फिल्म के ट्रेलर के अगले फ्रेम में युद्ध की तैयारियों के सीन दिखाए जाते हैं। पहले सीन में हनुमान जी की शक्ति से परिचय कराया जाता है। उनको संजीवनी के लिए पर्वत उठाए उड़ते हुए दिखाया जाता है। इसके बाद जंगल के जानवरों से बनी सेना दिखाई जाती है। इसमें बंदर और भालू शामिल हैं। अंगद को श्री राम के दूत के रूप में श्रीलंका जाते दिखाया जाता है। वो माता सीता से मिलते हैं, जहां वो कहती हैं, राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था, अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा। अंगद को लंका दहन करते हुए भी दिखाया गया है। गाड़ दो अहंकार की छाती में विजय भगवा ध्वज, श्री राम के इस उद्देश्य के साथ युद्ध का बिगुल बज जाता है। राम की सेना लंका पर चढ़ाई कर देती है। बुराई पर अच्छाई की जीत के लिए हुई इस लड़ाई को श्री राम और उनकी सेना ने लड़ा था। उसका जो भी संदेश था उसे फिल्म में पूरी तरह दिखाने की कोशिश की गई है। इसके लिए वीएफएक्स और स्पेशल विजुअल इफेक्ट्स का बेहतरीन इस्तेमाल किया गया है। Om Raut और उनकी टीम ने इस मामले में एक नई लकीर खींची है। ये कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा, भगवान राम की विभिन्न भावनाओं को चित्रित करने के लिए प्रयुक्त भाषा और शब्दों का चयन सावधानी से किया गया है। जब वह क्रोधित होते हैं, विनम्र होते हैं, प्यार करते हैं, तो हर संवाद उनके व्यक्तित्व का एक अलग पक्ष दिखाता है। इसमें क्षमा से लेकर प्रतिशोध तक की असंख्य भावनाएं छिपी होती हैं। इसमें कई विस्मयकारी दृश्य और क्षण हैं। फिल्म में Prabhas, शरद केलकर और मनोज मुंतशिर की तिकड़ी का कमाल साफ नजर आ रहा है। मनोज के लिखे शब्द, शरद की आवाज़ और Prabhas का ओरा इसे भव्य बना रहा है। बाहुबली के बाद दूसरी बार Sharad pan India superstar Prabhas के लिए अपनी आवाज़ दे रहे हैं। निश्चित तौर पर इसका फायदा मिलने वाला है। सबसे बड़ी बात, इस फिल्म के मेकर्स उन सभी गलतियों को सुधारा है जिसकी वजह से लोग नाराज थे। जितना संभव हो पाया है उन्होंने इसे वास्तविक दिखाने की कोशिश की है। यही वजह है कि कहा जा रहा है कि ट्रेलर अपनी गलतियां सुधार के मेकर्स ने अपने सारे पाप धो लिए हैं। इसकी भव्यता बड़े पर्दे अधिक दिखती है, खासकर थ्री डी में इसका इफेक्ट अलग ही नज़र आने वाला है।
Prabhas की मच अवांटेड फिल्म Adipurush का ट्रेलर रिलीज हो गया है। इसमें भगवान श्री राम के रोल में दिखेंगे। Kriti Sanon सीता के रोल में नजर आएंगी। मूवी के लुक, पोस्टर और टीजर की पहले से काफ़ी चर्चा है। ट्रेलर को सोशल मीडिया पर अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। ये फिल्म 16 जून को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। राम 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 की गूंज के साथ वो पल आ ही गया जिसका मूवी लवर्स को बेसब्री से इंतजार था। बाहुबली एक्टर Prabhas की मच अवांटेड फिल्म Adipurush का ट्रेलर रिलीज हो गया है। रामकथा पर आधारित डायरेक्टर Om Raut की ये बिग बजट मूवी 16 जून को रिलीज होगी। इसमें Prabhas राम, Kriti Sanon सीता और Sunny Singh लक्ष्मण और Saif Ali Khan रावण के रोल में दिखेंगे। ट्रेलर को सोशल मीडिया पर शानदार रिस्पांस मिल रहा है। ट्रेलर को देखने के बाद फैंस जय श्री राम जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं। Prabhas फैंस ने अभी से फिल्म को सुपर डुपर हिट बता दिया है। उनके मुताबिक ये फिल्म इंडिया की सबसे बड़ी हिट बनेगी। Prabhas को फैंस ने मेगा स्टार बताया है। यूजर्स का कहना है फिल्म में Prabhas राम के कैरेक्टर को निभा नहीं रहे बल्कि जी रहे हैं। रामचरितमानस की चौपाई से शुरू होता है ट्रेलर, जहां हनुमान अपने राघव का गुणगान कर रहे हैं। वह अपने प्रभु श्री राम की कहानी बताते हैं। फिल्म में उस रघुनंदन की गाथा दिखाई जाएगी जो मानव से भगवान बन गए, जिनका जीवन मर्यादा का उत्साह था, जिसके धर्म ने अधर्म का अहंकार तोड़ा। ट्रेलर में सीता हरण की झलक दिखी है। राम सीता के प्रेम, उनके वनवास के अलावा राम का लंका जाकर सीता को वापस लाने की कहानी दिखाई जाएगी। राम रावण युद्ध के कुछ सीन दिखे हैं, क्योंकि टीजर रिलीज के बाद रावण बने सैफ के लुक पर हंगामा हुआ था, इसलिए मेकर्स ने ट्रेलर में उनके लुक को सीक्रेट रखने की कोशिश की है। Adipurush पैन इंडिया फिल्म है। ये हिंदी के अलावा कई भाषाओं में रिलीज हो रही है। मूवी में वत्सल सेठ भी अहम रोल में दिखेंगे। हनुमान जी का रोल Devdatta Nage कर रहे हैं। ये पहली बार है जब Prabhas और कृति की जोड़ी बनी है। पर्दे पर उनकी फ्रेश पेयरिंग देखने को मिलेगी। दोनों साथ में अच्छे दिख रहे हैं, तभी मीडिया में उनके लिंक अप्स की भी खबरें हैं। और हालांकि Prabhas Kriti दोनों ने अफेयर की खबरों को गलत बताया है। Adipurush का जब से motion poster सामने आया था तभी से फिल्म विवादों में थी। सबसे पहले फिल्म के पोस्टर पर हंगामा मचा, इसे कॉपी बताया गया। एनिमेशन स्टूडियो वानर सेना स्टूडियोज ने Adipurush की टीम पर उनके काम को चुराने का आरोप लगाया था। टीजर रिलीज होने के बाद मूवी में वीएफएक्स की घटिया क्वालिटी को लोगों ने आड़े हाथों में लिया। इंटरनेट पर ढेरों मेम्स वायरल हुए। लोगों की खराब प्रतिक्रिया के Adipurush ट्रेलर में दिखाया गया है कि फिल्म की कहानी Ramayana पर बेस्ड है। भगवान राम का वनवास जाना, सीता से बिछड़ना, हनुमान जी का सीता की खोज करना और सबसे आखिर में लंकेश की झलक खौफनाक देखने को मिली है। अगर वीएफएक्स की बात करें तो काफ़ी बदलाव हुआ है। कई सीन्स ऐसे हैं कि आपको रोंगटे खड़े हो जाएंगे। कुछ और चेंजेस किए गए हैं, जैसे सीता यानी Kriti Sanon की मांग में सिंदूर नजर आ रहा है। सबके कपड़े भी पहले से काफ़ी अलग हैं। ये बदलाव इसलिए हुए हैं क्योंकि इससे पहले जब टीजर फिल्म का टीजर आया था तब लोगों ने इसका वीएफएक्स घटिया क्वालिटी का लगा था। कई लोगों ने राम से लेकर सीता तक के कपड़ों पर भी आपत्ति जताई थी। अब सारे बदलाव करने के बाद फाइनली ट्रेलर जारी कर दिया गया है।
Om Raut के डायरेक्शन में बनी Adipurush में Prabhas, Kriti Sanon, Saif Ali Khan, Sunny Singh और वत्सल सेठ ने अहम भूमिकाएँ निभाई हैं। ये मूवी 16 जून 2023 को थिएटर्स में थ्री डी में वर्ल्ड वाइड रिलीज हो रही है। आप इसे हिंदी के अलावा Telugu, तमिल, कन्नड़ और मलयालम भाषा में भी देख सकते हैं। Prabhas की इस फिल्म की अनाउंसमेंट साल 2020 के एक ऑफिशियल motion poster के जरिए हुई थी। इसका म्यूजिक Ajay–Atul ने तैयार किया है। फिल्म का बजट 700 करोड़ रुपए से ज़्यादा बताया जा रहा है, जो अब तक की सबसे महंगी Indian Movie है। जब से मूवी बन रही थी तब से ही फैंस की बहुत सारी उम्मीदें जुड़ी हुई थी, लेकिन जब 2 अक्टूबर 2022 को Adipurush का टीजर आया तो सारी उम्मीदों पर पानी फिर गया। इसके स्पेशल इफेक्ट को लेकर खूब आलोचना हुई। फिल्म पहले 11 अगस्त 2022 को रिलीज होने वाली थी, लेकिन आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा की वजह से इसे पोस्टपोन कर दिया गया था। इसके बाद विजुअल इफेक्ट पर फिर से काम करने के लिए इसकी रिलीज में इतनी देरी हो गई। Adipurush हाल ही में Prabhas की फिल्म Adipurush के टीजर के आने के बाद से शब्द बहुत चर्चा में है। कहीं Saif Ali Khan को रावण बनाए गए, कहीं हिंदू देवी देवताओं के पहनावे सहित कई बातों को लेकर फिल्म विवादों में फंसती नजर आ रही है। दर्शक Saif Ali Khan को रावण का रोल करते देख निराश हैं। दर्शक कहीं रावण की दाढ़ी, कहीं रावण के हेयर स्टाइल तो कहीं रावण के विमान पुष्पक पुष्पक को लेकर जमकर इसकी निंदा कर रहे हैं। लगभग 500 करोड़ लागत की इस फिल्म में भारी वीएफएक्स का इस्तेमाल किया गया है, जो कि लोगों को आकर्षित नहीं कर पा रहा है। इतने भारी वीएफएक्स के इस्तेमाल को देख दर्शक इसे कोई कार्टून फिल्म बता रहे हैं। अब जब Adipurush शब्द इतना चर्चा में है तो आइए जानते हैं कि Adipurush के बारे में कि ये क्या होता है Adipurush। Adipurush दो शब्दों आदि और पुरुष से मिलकर बना है। Adipurush मूल पुरुष को कहा जाता है। सबसे पहला पुरुष किसी वंश या साम्राज्य की पहली कड़ी को Adipurush कहा जाता है, जिससे किसी वंश की शुरुआत होती है। इसका दूसरा अर्थ परमेश्वर से भी होता है, क्योंकि संपूर्ण सृष्टि को बनाने वाला ईश्वर ही है, जो सभी जीव उसी की संतानें हैं। चूँकि श्री राम भगवान विष्णु जी के अवतार थे, अतः फिल्म का टाइटल Adipurush रखने का कारण यह भी हो सकता है। अभी तक Ramayana में हम जिस श्री राम को सुनते या देखते आए हैं, उनको मर्यादा पुरुषोत्तम दिखाया गया है, जिसका मतलब होता है अपनी मर्यादा में रहने वाला और पुरुषों में सबसे उत्तम पुरुष। श्री राम को एक आदर्श पुरुष के रूप में देखा जाता है। पुरुषों में सबसे उत्तम पुरुष श्री राम जी को ही कहा गया है, लेकिन फिल्म में राम जी के योद्धा पक्ष को दर्शाया गया है। फिल्म के निर्देशक Om Raut का कहना है कि पूरी Ramayana को फिल्म में तीन घंटे में दर्शाना असंभव था, इसलिए सीता हरण से लेकर रावण वध तक का कांड ही इससे इसमें चित्रित किया गया है। फिल्म अगले साल 12 जनवरी को रिलीज होने वाली थी।
राघव ने मुझे पाने के लिए शिव धनुष तोड़ा था, अब उन्हें रावण का घमंड तोड़ना होगा। राम भक्त हनुमान के सामने जानकी द्वारा कहा गया संवाद ही Adipurush की कहानी का सेंट्रल थीम है। बचपन से हम Ramayana और रामलीलाओं में राघव द्वारा अन्याय पर न्याय की जीत वाली इस महान गाथा को देखते, सुनते और पढ़ते आए हैं। तानाजी के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार पा चुके Om Raut ने निसंदेह आज की जनरेशन के लिए इस महाकाव्य को भव्य स्केल पर बड़े पर्दे पर साकार किया है। मगर वो यह समझने में चूक गए कि दशकों से हम जिस Ramayana को देखने सुनने के आदी हैं, उसकी एक बहुत ही मजबूत छवि हमारे दिलों में बसती है। ऐसे में उस छवि के साथ एक्सपेरिमेंट में सावधानी बरतना जरूरी है। कहानी की शुरुआत महर्षि वाल्मीकि की Ramayana की तर्ज पर ही होती है, जहां राम सिया राम गीत के माध्यम से बैकड्रॉप में राम और सीता का विवाह कैकेयी द्वारा राजा दशरथ से तीन वचन की मांग, राम सीता लक्ष्मण का वनवास, छोटे भाई भरत द्वारा बड़े भाई की पादुकाएं ले जाना जैसे प्रसंग दर्शाए गए हैं। राघव यानी Prabhas अपनी पत्नी जानकी यानी Kriti Sanon और शेष यानी Sunny Singh के साथ पिता के दिए गए वचनों का पालन करने के लिए वनवास काट रहे हैं। उधर लंका में रावण की बहन अपनी कटी हुई नाक लेकर भाई लंकापति रावण यानी Saif Ali Khan के पास जाकर विलाप करती है। वह भाई को प्रतिशोध के लिए ब्रह्मांड की सर्वाधिक सुंदरी जानकी को अपहृत कर लाने को उकसाती है। जंगल में जानकी को एक स्वर्ण मृग दिखाई देता है, जिसे पाने के लिए वह लालायित है। जानकी की इच्छा को पूरा करने के लिए राघव स्वर्ण मृग के पीछे दौड़ते हैं। इस बात से अनजान है कि वह महज रावण का एक छलावा है। शेष को अपने भाई राघव की मदद की गुहार सुनाई देती है। वह जानकी को लक्ष्मण रेखा पार न करने की हिदायत देकर राघव की सहायता के लिए निकल पड़ता है। और इधर रावण भिक्षा लेने के बहाने साधु का वेश धारण करके सीता को हर ले जाता है। बस उसके बाद राघव द्वारा सुग्रीव और हनुमान की मदद से लंकेश का संहार ही कहानी का क्लाइमैक्स है। इसके बीच में जटायु रावण का युद्ध, सबरी के बेर, बाली सुग्रीव का मल्ल युद्ध, रामसेतु का बनना, हनुमान द्वारा संजीवनी बूटी का लाना, इंद्रजीत और मेघानंद वध जैसे प्रसंगों को भी समेटा गया है। Adipurush के फर्स्ट लुक को काफ़ी आलोचनाओं का सामना करना पड़ा था और उसके बाद उसमें काफ़ी बदलाव किए गए, मगर मूल चीज़ें जस की तस रह गई। इसमें कोई दो राय नहीं है कि वीएफएक्स के मामले में फिल्म एक विजुअल ट्रीट साबित होती है, मगर सीजीआई की खामियां रह गई। टू डी में वीएफएक्स और सीजीआई का काम प्रभावशाली नहीं है, जबकि थ्री डी में दमदार है। सबसे बड़ी दिक्कत आती है स्क्रीन प्ले और डायलॉग्स में। मनोज मुंतशिर के लिखे डायलॉग में जहां राघव और रावण के चरित्र समृद्ध हिंदी जैसे जानकी में मेरे प्राण बसते हैं और मर्यादा मुझे अपने प्राणों से भी प्यारी है बोलते नजर आते हैं, वहीं दूसरी ओर बजरंग यानी देवदत्त और इंद्रजीत यानी वत्सल सेठ तेरी बाप की जलेबी बुआ का बगीचा समझा है क्या जैसे संवाद बोलकर उपहास का पात्र बन जाते हैं। निर्देशक Om Raut ने इसे मॉडर्न लुक देने के लिए रावण की लंका को ग्रेइश कौशल लुक दिया है, जो रावण की सोने की चमचमाती लंका के विपरीत हैरी पॉटर या गेम ऑफ थ्रोन्स के किले की तरह दिखते हैं। फिल्म का तीन घंटे का रन टाइम तब और खलने लगता है जब सेकंड हाफ में कहानी सिर्फ वीएफएक्स से सजे राम रावण के युद्ध में सिमट कर रह जाती है। हालांकि इंटरवल से पहले कहानी विजुअल इफेक्ट के साथ अच्छी लगती है। डायरेक्टर ने अहिल्या मेघनाद वध जैसे Ramayana के कई प्रसंगों को छोड़ दिया है। बाली और सुग्रीव के वानरों का विशुद्ध रूप दिया है, तो रावण के लुक, कॉस्ट्यूम्स और उसके शस्त्रों को कुछ ज़्यादा ही मॉडर्नाइज कर दिया गया है। रावण को एक पिशाच जैसे जीव की सवारी करते दिखाया गया है। उसके अस्त्र शस्त्र गेम ऑफ थ्रोन्स की याद दिलाते हैं। संचित अंकित बलहारा का बैकग्राउंड स्कोर दमदार है, मगर Ajay–Atul के संगीत में गाने उतने कमाल के नहीं बन पाए हैं। हाँ, जय सिया राम, राजा राम और तू है शीतल धारा सुनने में अच्छे लगते हैं। एक्टिंग के मामले में Prabhas ने राघव को संयमित और मर्यादा पुरुषोत्तम राम के रूप में निभाया है। रावण के रूप में Saif Ali Khan खूब जचते हैं, मगर डिजिटल टेक्निक से उनकी कदकाठ को कुछ ज़्यादा ही विशालकाय दिखाया गया है। जानकी के रूप में Kriti Sanon परफेक्ट रही हैं। खूबसूरत लगने के साथ साथ उन्होंने दमदार अभिनय किया है, मगर उन्हें उतना स्क्रीन स्पेस नहीं मिल पाया है। लक्ष्मण के रूप में Sunny Singh में वो तेजी नजर नहीं आती।